Hello everybody, this is Tigraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम class 10th history का चैप्टर है rise of nationalism in Europe, इस चैप्टर को पूरा रिवाइज करने वाले हैं। रिवाइज क्यों करने वाले हैं? क्योंकि इस चैप्टर को हम इन डिटेल तो पढ़ चुके हैं। आपने जैसे देखा है कि हर टॉपिक को, हर सब टॉपिक को हम डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के फॉर्म में पढ़ चुके हैं पहले, लेकिन अभी क्या है, बोर्ड्स के पर्सपेक्टिव से वह चीज थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग हो जाती है, तो सारे चैप्टर को, ठीक है, मतलब जो पूरा चैप्टर है हमारा rise of nationalism in Europe, इस पूरे चैप्टर को एक वीडियो लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे ताकि आपको एक बार स्नैप रिकैप मिल जाए पूरे चैप्टर का। स्नैप रिकैप के साथ साथ में ये समझ में अच्छा किस टॉपिक में से क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक ही वीडियो लेक्चर में हम टॉपिक्स को आगे पीछे रिलेट कर लेंगे, जोड़ लेंगे, कहीं हमारी चीजें छूटे ना, तो वो सारा सब कुछ हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? देखिए, तो सबसे पहले अगर स्टार्ट करते हैं चैप्टर, तो चैप्टर में पहले आपको एक इमेज के साथ में स्टार्ट किया जाता है, ठीक है। इमेज पेंटेड बाय या फिर painting painted by Frederick Sorrieu. तो फेडरिक सोरियो ने जो पेंटिंग बनाई थी, तो बढ़िया पेंटिंग बनाई, तालियां बजा दो उनके लिए। लेकिन ये पेंटिंग है किस बारे में? देखो, तो ये पेंटिंग का मैसेज आपको बताना है। तो मैसेज क्या है, ठीक है, democratic and republic countries of the world. जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो क्या हो रहा है कि अलग अलग नेशंस जो हैं, जैसे जर्मनी आ गया, फ्रांस आगे निकल गया, तो अलग अलग नेशंस क्या कर रहे हैं, एक मार्च कर रहे हैं, ठीक है, एक रैली निकाल रहे हैं, ठीक, 26 जनवरी वाली रैली नहीं है ये, तो एक जो मार्च कर रहे हैं, तो मार्च टुवर्ड्स इंडिपेंडेंस, आजादी के टुवर्ड्स, ठीक है, डेमोक्रेटिक सोसाइटी के टुवर्ड्स क्या कर रहे हैं, they are marching towards democratic society. वो अपने देश को आजाद करवाने के लिए क्या कर रहे हैं, इस तरह से एक मार्च में शामिल हुए हैं, ठीक है। अब देखो क्या है, तो उसमें मैसेज और भी दिए गए हैं, क्या कि ये जो इनका आइडिया है कि पूरे सोसाइटी को, पूरे वर्ल्ड को क्या डेमोक्रेटिक और सोशलिस्ट, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक, ठीक है, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक कंट्री बनाया जाए पूरे वर्ल्ड में जितनी भी कंट्रियां हैं, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए एक प्रयास किया जा रहा है और उस प्रयास को क्या हो रहा है, ब्लेसिंग्स मिल रही है। देखो आसमान में सारे देवता जो हैं, जैसे तो जितने भी गॉड्स हैं, तो सारे गॉड्स क्या कर रहे हैं, ब्लेसिंग्स दे रहे हैं इस मार्च को, इस प्रोसेशन को। फिर उसके बाद में आप देखोगे तो ये इमेज क्या दर्शाती है, इमेज दर्शाती है क्या कि जो डेस्पोटिज्म या फिर कह सकते हैं जो मोनार्की चले आई थी, जो ओल्ड सिस्टम था, वो ओल्ड सिस्टम खत्म हो गया है। खत्म कैसे हो गया, कहां से दिख रहा है आपको? तो ये पेंटिंग के फोरग्राउंड में अगर आप देखते हो, बैकग्राउंड मतलब पीछे हो जाता है, फोरग्राउंड मतलब ये आगे अगर देखोगे आप, तो पेंटिंग के आगे में आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे remains of royal and absolute symbol, ठीक है, जो एब्सोल्यूट होते थे, जैसे राजा महाराजा होते थे, तो उनका क्या हो गया, उनका खात्मा हो गया। उनका खात्मा कहां से दिख रहा है आपको? तो ये देखो, ये क्राउन टूटा हुआ दिख रहा है, ठीक है, ये क्राउन आगे कचरे के ढेर में पड़े, मतलब अब जो मोनार्कियल सिस्टम चला रहा था वो खत्म हो गया है। तो ये मैसेज है इस इमेज का। अब इस इमेज के मैसेज के साथ में एक और चीज क्लियर की जाती, क्या, इमरजेंस ऑफ नेशन स्टेट्स। ये क्या चीज है, व्हाट, ठीक है, एक सवाल आया व्हाट, एक सवाल आया हाउ और इशू रिलेटेड टू it. तो ये तीन सवाल आए होंगे आपके मन में कि इस पेंटिंग के थ्रू वो नेशन स्टेट्स को इमर्ज करने के लिए अर्ज कर रहे हैं। मतलब वो क्या कर रहे हैं कि एक मैसेज ये प्रोवाइड कर रही है पेंटिंग कि हाँ nation states can be formed. तो जब पेंटिंग बनाई गई है तब नेशन स्टेट्स के कंसेप्ट थे नहीं, नेशन स्टेट्स होते क्या है, तो कुछ नहीं, नेशन स्टेट को आप समझिए मॉडर्न स्टेट की तरह। जैसे आज हम देखते हैं, आज क्या देखते हैं हम कि आज अगर कोई देश है तो वो देश की तरह उसकी एक फिक्स्ड जियोग्राफिकल टेरिटरी होती है कि यहाँ ये इतनी पॉलिटिकल बाउंड्री है, ठीक है, ये हमारी बॉर्डर है, इसके उधर पाकिस्तान है, इसके उधर इंडिया है, ठीक, इतना हमारा टेरिटरी है, ये स्टेट्स हैं, ये यूनियन टेरिटरी, ये सारी चीजें। तो आज हम जो देखते हैं तो एक नेशन स्टेट के फॉर्मेट में देखते हैं, एक मॉडर्न स्टेट के फॉर्मेट में देखते हैं। लेकिन पहले वैसा कुछ नहीं होता था। पहले क्या होता था, पहले सब कुछ जो भी होता था तो रीजनल एम्पायर्स होती थी। रात में राजा सोया है, अगले दिन किसी ने युद्ध कर दिया, ठीक है, पूरी एम्पायर अपने कब्जे में ले ली, तो जो एक बड़ी सी एम्पायर राजा की हुआ करती थी वो छोटी सिमट के रह गई है। तो पहले फ्लक्चुएटिंग बॉर्डर्स रहती थी, कोई भी जो जनता थी तो कभी वो इस राजा के अंडर में, कभी उस राजा के अंडर में, तो वो बैडमिंटन कोर्ट में जिस तरह से शटलकॉक घूमती रहती है वैसे जनता भी घूमती रहती थी। तो लेकिन अब क्या हो रहा था, अब धीरे धीरे नेशन स्टेट्स के आइडियाज इमर्ज हो रहे थे। मतलब कि लोगों के अंदर एक भावना जाग रही थी कि नहीं यार, कि हम सारे लोग फ्रांस के सिटीजन है, इतनी टेरिटरी फ्रांस की टेरिटरी है और ये हमारा देश है फ्रांस है, ऐसा। तो ये नेशन स्टेट्स के आइडियाज इमर्ज हो रहे थे। आया समझ में नेशन स्टेट क्या है, हाउ? तो हाउ का कारण यही है कि जैसे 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 फ्रांस में रेवोल्यूशन होता है, फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद में वो आइडिया जो है तो यूरोप में फैलता है, यूरोप में फैलता है तो दूसरे नेशंस भी अब बात करने लगते हैं कि यार जैसे फ्रांस में हुआ वैसे हम भी करेंगे। तो इस तरह से क्या है, इस तरह से दूसरे आइडियाज भी, दूसरे कंट्रीज जो है उन्हें भी डेमोक्रेटिक आइडियाज, रिपब्लिक आइडियाज क्या होने लगे, समझ में आने लगे, ठीक है। अब इससे जुड़े हुए इश्यूज क्या हैं, इससे जुड़े हुए इश्यूज ये हैं कि धीरे धीरे वर्ल्ड वाइड जो है तो ये डेमोक्रेटिक रिपब्लिक आइडियाज फ्लरिश होने लगे यूरोप में, यूरोप से फिर पूरे दूसरे वर्ल्ड में। तो हर कंट्री जो थी, तो हर कंट्री क्या है अब आजादी चाह रही थी, वो एक नेशन स्टेट बनाना चाह रही थी अपने आप को। तो कह सकते हैं proliferation of nation state, nation states क्या होने लगे, मल्टीप्लाई होने लगे, एक से दो, दो से आठ, चार, 20, 25, 50, इस तरह से, ठीक है, वो सारी चीजें हो रही थी। अब अगर हम देखते हैं टॉपिक्स को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट कहां से करते हैं हम, फ्रांस से, ठीक है। French revolution in the idea of nation. तो ये टॉपिक किस बारे में बताता है, देखो चैप्टर में हम आगे और पढ़ेंगे। ये देखो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये बनेगा, यहाँ पे फ्रेडरिक सोरियो की इमेज क्या मैसेज देती है, नेशन स्टेट क्या होते हैं, ये क्वेश्चंस बनेंगे। तो इन क्वेश्चंस को आपको समझा दिए मैंने, आंसर लिखते आना चाहिए, ठीक है। आगे अगर देखें तो फर्स्ट एक्सप्रेशन ऑफ नेशनलिज्म, हाँ अब यहां पे देखो दो तीन क्वेश्चन ये बन सकते हैं कि how the sense of collective identity was forged in France. France में सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी को कैसे फोर्ज किया गया, कैसे सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी को इंड्यूस किया गया था फ्रांस में, तो उसके आंसर, उस क्वेश्चन का आंसर यहां मिल जाएगा हमें। उसके बाद में फ्रांस को ही क्यों इतनी इंपॉर्टेंस दी गई है वो भी, तो देखो आपने 9th class में पढ़ा था, क्या पढ़ा था 9th class में? 9th class में आप लोगों ने पढ़ा था कि रेवोल्यूशन जो है वर्ल्ड में कह लीजिए, यूरोप में कह लीजिए, जहां कहना कह लीजिए। रेवोल्यूशन की जो टेंडेंसी है, रेवोल्यूशन की जो फोर्सेज है, आगे ड्यूक मेटरनिक का स्टेटमेंट भी मिलेगा आपको, क्या कि when France sneezes rest of the Europe catches cold, ठीक है, मतलब फ्रांस को छींक आती है और पूरे यूरोप में सर्दी फैल जाती है। मतलब जो भी स्टार्ट हो रही है चीजें तो वो कहां से हो रही है, फ्रांस से हो रही है। उस सेंस में हम देखेंगे कि फ्रांस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, फ्रांस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये एरो यहां जाएगा, क्लियर है, ठीक है। फ्रांस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किस चीज में, फ्रांस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है नेशन स्टेट की फॉर्मेशन में, या फिर कह सकते हैं राइज ऑफ नेशनलिज्म। तो ये नेशनलिज्म की जो फीलिंग है ना, वो फ्रांस से ही क्या, उसका बीज जो है वो फ्रांस में बोया गया था। तो देखो क्या क्या है, फर्स्ट एक्सप्रेशन ऑफ नेशनलिज्म, तो पावर टू the people. दिखती बात है कि जो नेशनलिज्म का एक्सप्रेशन था फ्रांस में, तो वो नेशनलिज्म कुछ नहीं थी, सिंपल सी चीज थी कि नेशनलिस्ट टेंडेंसीज के बाद में जब क्या होगा, जब देश सशक्त होगा, मजबूत होगा, तो पावर किसके पास जाएगी, पावर वहां की जनता के पास जाएगी, ठीक है। वहां की जनता के पास पावर तो चलेगी, लेकिन वो जनता को आप यूनाइट कैसे करोगे? दिखती बात है कि आप बोल रहे हो हम देश बनाएंगे, भारत बनाएंगे, तो आप भारत तो बना दोगे, टेरिटरी बना दी आपने, बोल दिया कि इतना एरिया जो है भारत है, लेकिन यहाँ के लोग जब तक अपने आप को भारतीय नहीं मानेंगे, ठीक है, वो भारत किस काम का। तो वही चीज होती है कि आपने फ्रांस में नेशनलिज्म के थ्रू फ्रांस को आजाद करवा दिया, मोनार्की को हटा दिया, लेकिन फ्रांस को एज ए फ्रांस वहां के लोग जब अपने आप को फ्रेंच सिटीजन कैसे कंसीडर करेंगे? तो creating a sense of collective identity was a major challenge. अब कलेक्टिव आइडेंटिटी को कैसे लाया गया, तो ये सारे पॉइंट्स है। देखो, idea of la patria and la citoyenne, ये आइडियाज लाए गए। Idea of la patria la citoyenne मतलब दी फादरलैंड और सिटीजन्स, मतलब ऐसा नहीं कोई राजा कोई महाराजा, ये सारी चीजें सब क्या है, सब हमारे देश के प्रति, जैसे हम भारत माता बोलते हैं ना, तो वैसे ही ला पैट्रिया फादरलैंड, ठीक है, फ्रांस उनका देश हो गया। उसके बाद में ला सिटियोन के आइडियाज, मतलब कि सारे लोग सिटीजन है, कोई बड़ा कोई छोटा नहीं है। ट्राई कलर फ्रेंच फ्लैग लाया गया, ट्राई कलर फ्रेंच फ्लैग लाया गया, ठीक है, ब्लू व्हाइट और रेड। फिर election of state general, national assembly बनाई गई है, तो नेशनल असेंबली जैसे आपने 9th class में पढ़ा था, स्टेट जनरल की मीटिंग में हटाया जाती है जो पहले जो वोटिंग सिस्टम चलता था, फिर नेशनल असेंबली बनाते हैं, वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम करती है। न्यू हेम्स एंड ओथ्स, तो ये नए नए हिम्स कंपोज किए गए, ओथ्स जो थी तो उन्हें क्या किया गया, पब्लिश किया गया, ताकि क्या हो, ताकि लोग अपने आप को जैसे जनगणमन है, तो इंडिया के एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूं ताकि आप रिलेट कर पाओ। तो ये न्यू हिम्स एंड ओथ्स से क्या हो गया कि लोगों के अंदर इंड्यूस की गई नेशनलिज्म की फीलिंग को, कि सारे लोग मिलकर एक साथ जब एक ओथ लेंगे तो उनको क्या लगेगा, एक उनको अंदर से ऐसा लगेगा कि नहीं यार हम एक ही देश के लोग हैं। Centralised administrative system, centralised administrative system को क्या किया गया, लाया गया, ताकि हर मतलब कंट्री में अलग अलग पार्ट जो है तो सबको एक साथ क्या किया जा सके, एडमिनिस्टर किया जा सके, सबको एक साथ एक जैसे तरीके से क्या किया जा सके, रेगुलेट किया जा सके।
Internal custom duties and dues were abolished, ठीक है। यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए, एक जैसा समानता लाने के लिए जो इंटरनल कस्टम ड्यूटीज लगती थी, जैसे देश है अंदर अंदर जो बोलते थे कि इस प्रोविंस से इस प्रोविंस तक जाने में तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा, तो सारी कस्टम ड्यूटीज हटा दी, सारे ड्यूज, मैनोरियल ड्यूज जो थे, जो लोगों के ऊपर उधार था, सब माफ कर दिया कि चलो फिर से एक नई शुरुआत करते हैं। Uniform system of weight and measurement, इस चीज को लाया गया, ठीक है। French became the common national language, तो जो अलग अलग रीजनल लैंग्वेजेस थी उन्हें डिस्करेज करके फ्रेंच लैंग्वेज को क्या किया गया, प्रमोट किया गया, ठीक है। ये इतनी चीजें हो गई। अब इतनी चीजों में आपको एक चीज ये ध्यान रखना है, इतनी चीजों में एक चीज क्या ध्यान रखना है, इतनी चीजों में एक चीज ये ध्यान रखना है कि देखो 5 नंबर में ये क्वेश्चन आता है, challenges sorry sense of collective identity कैसे फोर्ज की गई है, तो आपको ये सारे पॉइंट्स लिखना है। सिर्फ ऐसा नहीं कि इनमें से कोई से 5 लिख दो, पॉइंट सारे लिखो, इनको 5 बना दो। जैसे क्या है तो सेंट्रलाइज्ड और ये दोनों पॉइंट एक साथ मिल सकते हैं। Centralised administrative system was established under which internal custom duties and dues were abolished, ऐसे, ठीक है, ये हो गया। फिर उसके बाद में अब देखो क्या है, ये यहां तक तो हमें समझ में आ गया। अब इस चीज का इंपैक्ट के ऊपर क्या, यूरोप के ऊपर क्या इंपैक्ट रहा, यूरोप के ऊपर क्या इंपैक्ट रहा समझना। तो जब फ्रांस में पूरी उथल पुथल हो रही थी तो यूरोप के ऊपर भी तय है कि इंपैक्ट होना इस चीज का। क्या इंपैक्ट हुआ यूरोप के ऊपर? यूरोप के ऊपर यह इंपैक्ट हुआ कि जो नेपोलियन का, जैसे हम देखते हैं क्या कि पहली बात तो फ्रांस में ही बहुत अनइवननेस थी। कैसे कि नेशनल असेंबली के बाद जैकोबिन पावर ले लेते हैं अपने हाथ में। जैकोबिन क्लब जो रहता है मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर के अंडर में, तो वो थोड़ा सा रेडिकल था, ठीक है। मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर के बाद में फिर क्या थोड़े समय तक चलती है चीजें, फिर पावर किसके पास चली जाएगी, फिर पावर मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर को हराने के बाद में डायरेक्टरी के पास पावर, फिर वो डायरेक्टरी को हरा के नेपोलियन अपने हाथ में पावर ले लेते हैं। तो पावर यूरोप फ्रांस में ही क्या होती है कि कभी किसी के हाथ में तो चेंज ऑफ हैंड्स देखने को मिल रहा था, वहां पे शिफ्ट ऑफ पावर देखने को मिल रही थी। लेकिन उसका यूरोप पे ये इंपैक्ट रहा कि जो दूसरे देश थे यूरोप में, तो वो भी थोड़ी सी उनको क्या है कि यार ये कर सकते तो हम क्यों नहीं कर सकते, हमारे यहाँ भी हम राजा को हटा के क्या कर सकते हैं, एक डेमोक्रेटिक एक रिपब्लिक सोसाइटी को स्टैब्लिश कर सकते हैं। तो ऐसी टेंडेंसीज आने लगी। अब देखो, अब पावर नेपोलियन के पास आ जाती है, ठीक है, 1804 में। अब 1804 में जब नेपोलियन के पास पावर आ जाती है तो role of Napoleon, success and failure दोनों चीज समझेंगे, और उसके पहले नेपोलिक कोड ऑफ 1804 समझेंगे। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये बन सकता है नेपोलिक कोड ऑफ 1804 क्या है, तो नेपोलिक कोड ऑफ 1804 को सिविल कोड ऑफ 1804 भी कहा जाता है। और इस चेंज के बाद में नेपोलियन ने क्या किया था, इस चेंज के बाद में नेपोलियन ने कुछ मतलब इस लॉ के अंडर नेपोलियन ने कुछ ऐसे चेंज लाए जो क्या थे, जो बहुत मॉडर्नाइजिंग थे, जैसे uniform system of weight and measurement ले आए, ठीक है। उसके बाद में जो प्रिविलेजेस बर्थ के बेसिस पे दिए जाते थे उन्हें क्या कर दिया गया, अबॉलिश कर दिया गया। फिर और क्या किया गया, फिर राइट टू प्रॉपर्टी दे दिया गया ताकि लोग प्रॉपर्टी रख सकें, ठीक है। और फिर उसके साथ साथ में क्या है, तो बहुत सारी अलग अलग चीजें, जैसे क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए रेगुलेशन लिया है, ठीक है। तो ये सारे कुछ जो कह सकते हैं मॉडर्नाइजिंग चेंज थे, तो वो थे सिविल कोड ऑफ 1804 में वो सारे चेंजेस लाए गए थे, जिसे नेपोलियन कोड ऑफ 1804 भी कहा जाता है। चीज यहाँ पे ये ध्यान रखना है, नेपोलियन का क्या रोल था। तो नेपोलियन का रोल यही था कि नेपोलियन ने क्या किया, देश को एक तरह से एक नई लाइन दे दी, ठीक है, नए लॉज वगैरह, नए रूल्स रेगुलेशन ले आए। और शुरुआत में क्या है कि शुरुआत में सारे लोगों ने उन्हें क्या किया, welcome किया, लेकिन बाद में कुछ सिटीज जैसे मेन्स वगैरह जो है, तो यहाँ पे इन लोगों ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, जिन लोगों ने शुरुआती दौर में नेपोलियन को बुलाया था कि आओ हमारे यहाँ भी ये मॉडर्न प्रिंसिपल्स लेके आओ, वही लोग बाद में अपोज करने लगते हैं नेपोलियन को। क्यों अपोज करने लगते हैं, उसके पीछे कारण है। वो अपोज इसलिए करने लगते हैं क्योंकि नेपोलियन आया, नेपोलियन ने मॉडर्न प्रिंसिपल्स लेके आया, लेकिन लोगों की जो पॉलिटिकल फ्रीडम थी वो तो छिन गई थी ना। सिंपल सी चीज है, नेपोलियन फ्रांस को रिप्रेजेंट कर रहा है और फ्रांस का कोई एक मिलिट्री डिक्टेटर है, वो आपकी कंट्री पे आके कब्जा करता है। माना वो मॉडर्न चेंजेस लेके आता है, uniform system of weight and measurement, ठीक है, माना वो ऐसी चीजें लेके आता है कि क्या है, इक्वेलिटी लेके आया है, ठीक है, लेकिन आपका देश अब आपका नहीं रहा है, आपका देश एक फ्रांस के मिलिट्री डिक्टेटर के अंदर में आ गया है, आया ना समझ में। तो लोगों ने पॉलिटिकल फ्रीडम तो खो दी थी। तो शुरुआत में initially those who welcome Napoleon, later on they only started opposing him because they realized that political freedom and modern principles cannot go hand in hand, ठीक है, दोनों चीजें एक साथ नहीं जा सकती थी, दोनों चीजों में हमें क्या दिख रहा था, अलग ही उन्हें अंतर समझ में आ रहा था। तो बाद में उन्हीं लोगों ने अपोज करने स्टार्ट कर दिया और 1815 बैटल ऑफ वाटरलू में नेपोलियन की हार हो जाती है, ठीक है, ये हो गया। अब नेक्स्ट क्या है, तो अब आगे देखते हैं। अगर इसी चीज को देखो तो कहानी को आपस में जोड़ते चलना। अभी हमने क्या देखा कि फ्रांस के पर्सपेक्टिव से हमने चीजें देखी कि फ्रांस में क्या क्या हुआ, rise of nationalism in Europe. तो मैंने बताया कि फ्रांस क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट है, फ्रांस में सारी चीजें हो रही थी, फ्रांस में सब कुछ हो रहा था, तो यूरोप में क्या हो रहा होगा। तो अब हमने फ्रांस के पर्सपेक्टिव से देख लिया कि फ्रांस में ये सब कुछ हुआ, फ्रांस में इस तरह से लोगों के अंदर नेशनलिस्ट फोर्सेस जागने लगी। ध्यान रखना इस चीज को अभी यहां रोक रहे हैं, अभी यूरोप पे आएंगे फिर वापस फ्रांस पे चलेंगे। तो लोगों को ऐसा लग रहा था कि हाँ फ्रांस के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग जाग चुकी है, अब वही नेशनलिज्म की फीलिंग यूरोप में फैलना स्टार्ट होगी। तो the making of nationalism in Europe. लेकिन चैलेंज क्या था? चैलेंज ये था regional states, regional variations, languages, empire, culture. अगर हम देखें तो क्या था कि पूरा का पूरा यूरोप रीजनलाइज्ड था, बहुत भयंकर तरह से रीजनलाइज्ड था। कैसे रीजनलाइज्ड था? तो अलग अलग रीजनल स्टेट्स थे, कहीं हैब्सबर्ग एम्पायर रूल कर रहा है, ठीक है, तो कहीं जैसे अगर देखा जाए तो कहीं पे क्या है, प्रूशियन एम्पायर है, तो अलग अलग रीजनल रूलर्स हैं, ठीक है। आज जो हम मॉडर्न स्टेट्स देखते हैं कि हाँ ये जर्मनी है, ये इटली है, ऐसा कुछ नहीं था। अलग अलग क्या है, अलग अलग रूलर्स रूल कर रहे थे, रीजनल वेरिएशंस थे, किसी के अलग कस्टम्स हैं, किसी के अलग ट्रेड बैरियर्स हैं, ये सारी चीजें। लैंग्वेजेस भी बहुत सारी तरह तरह की लैंग्वेज बोली जा रही है, ठीक है। उसके बाद में क्या है, एम्पायर जो थे, तो एम्पायर, कल्चर, सारी चीजें अलग अलग। तो यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं, डाइवर्सिटी।
डाइवर्सिटी और इमेंस डाइवर्सिटी, ठीक है। इमेंस डाइवर्सिटी इस सेंस में कि उस डाइवर्सिटी के चलते क्या होता था, उस डाइवर्सिटी के चलते लोगों को यूनाइट करना या फिर लोगों के अंदर नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स को इन्फ्यूज करना एक चैलेंज था। आने समझ में? जैसे एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, क्या कि अभी आप यूरोप में चले जाओ, आज तो फिर भी आप सिचुएशन बदल गई है, लेकिन जैसे अफ्रीका में चले जाएं और हम क्या बोले कि जितने अफ्रीका में छोटे छोटे नेशन जितने भी सबको मिला के एक देश बनाएंगे, तो वो चैलेंजिंग है। क्यों? क्योंकि हर नेशन की एक अलग अपनी लैंग्वेज होगी, हर नेशन में क्या होगा, एक अलग कल्चर होगा, वहां के लोगों का अलग माइंडसेट होगा, अलग रिचुअल्स होंगे, अलग प्रैक्टिसेस होंगी, तो उसके चलते इतने सारी चीजों को इनकॉर्पोरेट करना क्या एक चैलेंज होता है, ठीक है। तो वहां पे क्या है कि making of nationalism in Europe की अगर बात करें तो ये एक चैलेंज था, ठीक है। और उसके बाद में then how did the idea of nationalism and nation states emerged. अब आप बोल रहे हो जब इतना वेरिएशंस थे, इतने चैलेंजेस थे, तो इतने चैलेंजेस होने के बावजूद हम देखते हैं आज वो नेशन स्टेट बन गए, आज नेशनलिज्म की फीलिंग है, तो वो हुआ कैसे? इतना सब कुछ, इतने चेंजेस होने के बाद में, इतनी डाइवर्सिटी होने के बावजूद आज वो नेशन स्टेट की तरह कैसे आ गए हमारे सामने? सवाल ये है, ठीक है। सवाल का जवाब देखते हैं। तो सवाल का जवाब हम एक कहानी से समझेंगे कि जो यूरोपियन सोसाइटी थी, तो यूरोपियन सोसाइटी में उस समय पे दो ग्रुप्स थे, एरिस्टोक्रेसी, ठीक है, और the new middle class. अब एरिस्टोक्रेसी क्या है, न्यू मिडिल क्लास क्या है, ये बता देते हैं थोड़ा सा। एरिस्टोक्रेसी जो ग्रुप्स थे, ठीक है, तो एरिस्टोक्रेट जिसे कहा जाएगा, तो वो कह सकते हैं जो रूलिंग क्लास के लोग थे, ठीक है, रूलिंग क्लास के लोग थे और हर देश में पाए जाते थे, हर एम्पायर में, हर कह सकते हैं किंगडम में पाए जाते थे, ठीक है। तो जो कह सकते हैं रूलिंग क्लास के लोग थे, जिनके रिलेशन होते थे किसके साथ में, किंग क्वीन के साथ में होते थे। और उसके बाद में अधिकतर क्या होता था, तो इन लोगों का सोसाइटल स्टेटस एक जैसा था, पैसे वैसे वाले होते थे, ठीक है। उसके बाद में अधिकतर they were connected with the marital ties, ठीक है, तो रिश्ते होते थे, जैसे स्पेन और क्या कह सकते हैं, स्पेन और ऑस्ट्रिया जो है, तो आपस में शादी संबंध होगा। जैसे आपने 9th class में पढ़ा था, ध्यान करो कि ऑस्ट्रियन प्रिंसेस से फ्रांस के राजा लुइस XVI की शादी होती है, ठीक है। तो शादियां या फिर कह सकते हैं कि और इसी तरह के फैमिली रिलेशन से वो आपस में जुड़े हुए रहते थे। तो ये बात अलग है कि वो अलग अलग रीजनल किंगडम्स के अलग अलग रूलर्स हैं एरिस्टोक्रेट्स, ठीक है, कोई फ्रांस का रूलर है तो कोई ऑस्ट्रिया का रूलर, लेकिन वो आपस में सब कनेक्टेड रहते थे मैरिटल टाइज, शादी संबंध, इन सारी चीजों के थ्रू, ठीक है। तो ये हो गई एरिस्टोक्रेसी। दूसरी जो क्लास थी न्यू मिडिल क्लास, ये कहां से आई है? तो न्यू मिडिल क्लास क्या होता है, एक बार ऊपर से आसमान में छेद होता है वहां से गिर जाते हैं लोग। नहीं, न्यू मिडिल क्लास भी जमीन पे ही थी, लेकिन वो आई कैसे? तो न्यू मिडिल क्लास में क्या होता है, न्यू मिडिल क्लास में सिंपल सी चीज होती है कि न्यू मिडिल क्लास में जो लोग ओवरसीज ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं। ओवरसीज ट्रेड मतलब क्या है कि जैसे हमने देखा धीरे धीरे इंडस्ट्रीज वगैरह बढ़ रही थी, ट्रेड बढ़ रहा था, तो ट्रेड के थ्रू इनके पास पैसा आया। अब पैसा आया तो ये क्या करेंगे, जैसे हमने देखा एरिस्टोक्रेट पहले पढ़ते लिखते थे, तो उन्होंने सोचा यार हम रूलिंग क्लास के तो नहीं है लेकिन हमारे पास भी पैसा है, तो इन्होंने पढ़ना लिखना चालू कर दिया। तो ये जो न्यू मिडिल क्लास इमर्ज होकर आई थी ना, इन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया, एजुकेशन। एजुकेशन की लाइन में घुस गए। एजुकेशन की लाइन में जब ये एंटर करते हैं तो उस लाइन में जाने के बाद में इन्होंने क्या किया, रीजन करना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने बोला कि सारे प्रिविलेजेस एरिस्टोक्रेट्स को क्यों मिले, ठीक है, बाय बर्थ किसी को प्रिविलेज थोड़ी होना चाहिए, कैपेबिलिटी होना चाहिए। तो अब क्या होने लगा कि जो पहले अनचैलेंज्ड कैटेगरी थी एरिस्टोक्रेट्स की, उसको अब चैलेंज करने लगा कौन, न्यू मिडिल क्लास, जो कि कह सकते हैं कि ट्रेड या फिर इकोनॉमिकली एक न्यू सेक्शन इमर्ज होकर आया था यूरोपियन सोसाइटी में। अब इन दोनों के बीच में कंफ्लिक्ट होने लगे, आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट होने लगे। आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट कैसे, ये बोलते थे इक्वलिटी की बात करते थे, ठीक है, नए नए आइडियाज को सुनते थे, पढ़ते थे, तो ये इक्वलिटी के सपोर्टर हो गए और ये इक्वलिटी चाहते नहीं थे। ये बोलते थे नहीं हम तो एरिस्टोक्रेट है, ठीक है, हमारे सामने कैसे चैलेंज कर सकते हो। तो इनके बीच में कंफ्लिक्ट होते थे, आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट। पॉलिटिकल, ये बोलते थे पावर हमारे पास रहे, ये बोलते थे नहीं डेमोक्रेटिक सिस्टम होना चाहिए भाई, ठीक है। तो इस तरह से पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट होने लगे, सोशल कंफ्लिक्ट होने लगे। ये सोसाइटी में इक्वालिटी वगैरह इन सारी चीजों को प्रमोट करते थे और वो सोसाइटी में क्या बोलते थे, नहीं नहीं हम तो एक अलग ही क्लास हैं। तो इस तरह से क्या है कि फ्रेंच सोसाइटी में नेशनलिज्म की फोर्सेस कैसे स्ट्रांग हुई है वो बता रहा हूं मैं आपको। तो नेशनलिज्म की फोर्स को स्ट्रांग करने के लिए जो ग्राउंड था तो वो वहां का सोसाइटल स्ट्रक्चर था। Aristocrats, new middle class. Aristocrats का यह मानना था कि पावर जो है तो हमारे पास रहना चाहिए। न्यू मिडिल क्लास का सिंपल सा कहना था कि पावर डेमोक्रेटिक तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर दो। कंफ्लिक्ट हुए, conflict ideological, social, political grounds पे थे, and that conflict led to the idea of liberal nationalism. और उसी कंफ्लिक्ट के कारण लिबरल नेशनलिज्म के जो आइडिया था वो फ्लरिश होना स्टार्ट होता है। अब ये लिबरल नेशनलिज्म का आइडिया क्या है, ये कैसे फ्लरिश होना स्टार्ट होता है? लिबरल नेशनलिज्म का आइडिया सिंपल सा है, सटीक सा है, उसे हम समझते हैं। अब देखो क्या है, देखो जोड़ते चलना कि ये जो न्यू मिडिल क्लास इमर्ज होकर आती है तो इनके आइडियोलॉजिकल ग्राउंड्स जो थे, तो आइडियोलॉजिकल ग्राउंड्स इनके डिफरेंट थे और उन्हीं आइडियोलॉजिकल ग्राउंड्स के बेसिस पे क्या है एक नए आइडिया को जन्म देती, जो है आइडिया ऑफ लिबरल नेशनलिज्म। तो लिबरल नेशनलिज्म का आइडिया क्या है, what did liberal nationalism stand for, ठीक है, लिबरल नेशनलिज्म क्या होता है? तो लिबरल नेशनलिज्म का अगर आप इस आइडिया को समझोगे तो इसका ओरिजिन लैटिन रूट वर्ड, ठीक है, लिबर वर्ड से बनता है। लिबर वर्ड का मतलब होता है मीनिंग फ्री। तो लिबरलिज्म कुछ नहीं है, लिबरलिज्म का मतलब यह है फ्री या फिर freedom, freedom for individual and equality for all. तो ये होता है लिबरलिज्म का बेसिक आइडिया, लैटिन वर्ड से जो डिराइव होता है, ठीक है। तो freedom for individual and equality for all, इस चीज की बात करते हैं कि समानता हो और आजादी हो, ठीक है। अब इसके लेकिन दो मीनिंग है लिबरलिज्म के अगर देखें तो, एक पॉलिटिकल, ठीक है, और दूसरा एक पॉलिटिकल होने के साथ साथ में दूसरा इकोनॉमिक लिबरलिज्म। तो पॉलिटिकल लिबरलिज्म क्या है? पॉलिटिकल लिबरलिज्म देखो, पॉलिटिकल प्लस लिबरलिज्म, तो पॉलिटिकल मतलब पॉलिटिक्स की बात आ रही है, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स कैसे इलेक्ट होंगे, ये सारी चीजें। लिबरलिज्म मतलब वही फ्रीडम होना चाहिए, हर इंसान को क्या होना चाहिए, इक्वालिटी होना चाहिए, हर इंसान को आजादी होना चाहिए। तो पॉलिटिकल लिबरलिज्म का जो आइडिया था, जो मिडिल क्लास जिस आइडिया का फ्लैग बियरर थी, ठीक है, मिडिल क्लास जिस आइडिया को आगे तक पहुंचाने की कोशिश कर रही थी, उस आइडिया के थ्रू कंसेप्ट ऑफ गवर्नमेंट पे फोकस किया गया, concept of government by consent, ठीक है, समझना फिर से, concept of government by consent. Concept of government by consent मतलब कि गवर्नमेंट जो भी बनेगी, पहले क्या होता था, एरिस्टोक्रेट्स थे, एरिस्टोक्रेट्स अपने हिसाब से बना लेंगे, उनकी जो इच्छा ही, मेरे बेटा राजा बनेगा, ले बेटा राजा बन जा, ठीक है। लेकिन अब नहीं, अब क्या होगा, अब concept of government by consent होगी, मतलब जनता जो चाहेगी उस हिसाब से राजा बनेगा, जनता जो चाहेगी उस हिसाब से राजा बनेगा। तो ये कंसेप्ट ऑफ क्या है, पॉलिटिकल लिबरलिज्म है। ये पॉलिटिकल लिबरलिज्म का आइडिया सिंपल सी चीजें बोल रहा था। तो इसमें right to equality, right to vote, इन सारी चीजों पे क्या किया गया, फोकस किया गया। शुरुआत में विमेन वगैरह को वोटिंग राइट देने के लिए उतना रेडी नहीं थे, जो कह सकते हैं जो लिबरलिस्ट थे या फिर जो लिबरल्स थे, ठीक है, तो वो पॉलिटिकल लिबरलिज्म में वुमेन को राइट देने के लिए उतना आतुर नहीं थे। इसीलिए हमने देखते हैं क्या कि 9th class में भी आपने पढ़ा है कि वुमेन को जो पॉलिटिकल राइट्स मिले तो बहुत लेट मिले हैं, ठीक है, लेट मिलना स्टार्ट हुए हैं। फिर उसके बाद में अगली चीज अगर देखें तो लिबरलिज्म में दूसरा मीनिंग क्या था लिबरलिज्म का, दूसरा मीनिंग ये था इकोनॉमिक लिबरलिज्म, ठीक है। अब इकोनॉमिक लिबरलिज्म क्या है, तो ये दो शब्द से बना है, economic plus liberalism. Economic liberalism क्या बोलता है, freedom of market and state imposed restrictions. यहां पे क्या किया गया, चीजों को ऐसे रिलेट किया गया। देखो समझना, हमने क्या देखा कि पूरा कहानी फिर से जोड़ते हैं हम कि फ्रांस से क्या होता है, फ्रांस से धीरे धीरे नेशनलिज्म की फीलिंग फैलने लगती है, ठीक है, नेशनलिज्म की फीलिंग फैलने लगती है। अब उसका यूरोप पे क्या इंपैक्ट हुआ, तो हम देखते हैं यूरोप में नेशनलिज्म की फीलिंग को स्ट्रॉन्ग करना एक चैलेंज था, बहुत डाइवर्सिटी। लेकिन अब देखते हैं कि वो जड़ें कहाँ हैं, तो जड़ें ये हैं कि वो जो सोसाइटल स्ट्रक्चर था, एरिस्टोक्रेट्स के पास में पावर थी। पावर क्यों थी? क्योंकि वो इकोनॉमिकली पावरफुल थे, पैसा बोलता है, ठीक है, उनके पास पैसा था तो उनका पैसा बोल रहा था और इसीलिए उनकी क्या कह सकते हैं कि उनकी बात रखी जाती थी हर जगह। लेकिन जब न्यू मिडिल क्लास ट्रेड के चलते थोड़ा फ्लरिश होने लगी, इनके पास भी पैसा आने लगा, तो आपका पैसा बोलता है तो हमारा पैसा चुप नहीं रहेगा, मिडिल क्लास वाले ने बोला, ठीक है। तो जो न्यू मिडिल क्लास इमर्ज हुई थी, अब दोनों के पास पैसा था, तो फिर वो बात किस चीज की करने लगी, फिर वो बात करने लगे इकोनॉमिक लिबरलिज्म की, कि इकोनॉमिक लिबरलिज्म होना चाहिए, हर इंसान को, एवरीबॉडी should be free, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल को फोकस किया गया कि economically people should be empowered, economically people should be empowered मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, ठीक है, जो अलग अलग एम्पायर्स थे, तो राजा क्या करते थे, ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस लगा देते थे कि नहीं नहीं यहां से इतने गुड्स नहीं जाएंगे, इतने गुड्स जाएंगे, ये सारी चीजें। तो जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते थे उन रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव करने की बात करना स्टार्ट कर दी, ठीक है। तो अधिकतर क्या बात की जाने लगी कि इकोनॉमिक लिबरलिज्म होना चाहिए, जहां पे freedom of market and state impose restrictions जो है उन्हें क्या किया जाए, रिमूव किया जाए, मतलब मार्केट को फ्री करा जाए, डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे काम हो, जिसको जितना खरीदना है, जिसको जितना बेचना है, किसी को रात भर काम करना है, किसी को दिन भर काम करना है, उसको पूरी आजादी होना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसकी इकोनॉमिक फ्रीडम से जुड़ा हुआ चीज है, ठीक है। और दूसरा स्टेट इंपोज्ड रिस्ट्रिक्शन जो होते हैं, जो स्टेट क्या करता है आपके ऊपर जबरन ही क्या कर रहा है, टैक्स लगा रहा है, टैरिफ्स लगा रहा है, वो नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि because these things are hindering the economic liberalism या फिर economic independence, economic freedom of an individual. तो उन चीजों को ध्यान में रखते हुए, डिमांड की जाने लगी क्या कि इकोनॉमिक लिबरलिज्म होना चाहिए। I hope आपको ये समझ में आया what does liberal nationalism stand for. तो लिबरल नेशनलिज्म का पहले तुम्हें लिटरल मीनिंग समझाना है। And in our chapter we have seen two type of liberalism, political and economic liberalism. Political consent, concept of government by consent. दूसरा क्या है, इकोनॉमिक लिबरलिज्म, जहां पे फ्रीडम होना चाहिए, ठीक है, freedom of market and state imposed restrictions. अब देखो इसकी जरूरत क्या थी, जरूरत क्या थी, क्या कदम उठाए गए, स्टेप्स टेकन और ज़ॉलवरिन क्या था, ये तीनों चीजें समझते हैं। जरूरत ये थी देखो कि पहले क्या होता था, पहले जैसे कि एग्जांपल अलग अलग प्रोविंस होती थी, अलग अलग किंगडम, अलग अलग किंगडम है। अब किसी को यहां से गुड्स लेके निकलना है, अब किसी को यहां से गुड्स लेके निकलना है तो वो पूरा गुड्स लेके घूमते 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 जाएगा यहां। अब उसको क्या करना पड़ेगा, 4-5 जगह टैक्स देना पड़ेगा। 4-5 जगह जब टैक्स देना पड़ेगा तो उसके गुड्स की कीमत 5 रुपए थी और उसने 5 रुपए का टैक्स दे दिया तो कीमत ऐसे ही बढ़ गई 10 रुपए, प्रॉफिट नहीं होता था, ठीक है। और यहाँ इसी चीज से ट्रेडर्स परेशान थे, तो ट्रेडर्स ने बोला कि ये जो अननेसेसरी स्टेट इंपोज्ड रिस्ट्रिक्शंस है उन्हें रिमूव किया जाए, ठीक है। और फिर उसके बाद में जैसे अब क्या यूनिफॉर्म, अब देखो नेशन स्टेट तो है नहीं, जब नेशन स्टेट नहीं है तो क्या हो रहा है कि हर एरिया का अपना अलग system of weight and measurement है, ठीक है। यहाँ पे 1 मीटर का मतलब इतना होता है तो यहाँ पे 1 मीटर का मतलब इतना होता है। अब उसी के चलते क्या होता था, ट्रेडर्स को बहुत दिक्कतें फेस करना पड़ती थी ट्रेड करने में। अब ऐसा तो नहीं है कि आप सिर्फ आपके एम्पायर में ही ट्रेड करोगे, दिखती बात है आपको ज्यादा पैसा कमाना है बाहर जाना पड़ेगा, ठीक है, दूसरे एरियाज में ट्रेड करने जाना पड़ेगा। तो वो सारे चैलेंजेस थे। अब उन सारे चैलेंजेस से जूझने के लिए क्या किया गया, उन सारे चैलेंजेस से जूझने के लिए ये किया गया कि कुछ स्टेप्स ली गई हैं, और जो स्टेप्स ली गई हैं तो वो स्टेप्स टेकन में जैसे अगर हम देखें तो ज़ॉलवरिन का एक एग्जाम्पल दिया जाता है। ज़ॉलवरिन का एग्जाम्पल क्या है, तो ज़ॉलवरिन एक कस्टम यूनियन का एग्जाम्पल है, ठीक है। जो प्रूशिया, जो प्रेजेंट डे जर्मनी है ना, तो उस समय भी जर्मनी नहीं था, उस समय प्रूशियन एम्पायर था। तो प्रूशियन एम्पायर ने क्या किया, प्रूशियन एम्पायर के रूलर ने बोला कि अपन क्या करते हैं, अपन एक कस्टम यूनियन बनाते हैं जिसमें जो अलग अलग प्रकार की, देखो करेंसी भी एक इशू होता था, आप इस एम्पायर में कोई और करेंसी है, इस एम्पायर में कोई और करेंसी है, इस एम्पायर में कोई और करेंसी है, तो आप जब यहां से निकलोगे तो आपको 1 2 3 3 एम्पायर में करेंसी अपनी कन्वर्ट करवाना पड़ेगी। तो मतलब बहुत एक कम्बरसम एक्सरसाइज हो जाती थी ये, ठीक है। तो ज़ॉलवरिन ने एक इनिशिएटिव लिया गया in light of economic liberalism. तो उसमें ये सिंपल सी चीज ये की गई है कि जो तरह तरह की करेंसी होती थी, तरह तरह के जो ट्रेड यूनियन ट्रेड बैरियर्स लगाए जाते थे, उनको कम किया गया। तो 30 प्रकार की करेंसी थी, तो under Zollverein the करेंसी जो यूज की जाती थी तो they were reduced from 30 to 2, ठीक है, 30 प्रकार के जो करेंसी यूज की जाती थी तो 30 से 2 कर दिया गया उसे। ट्रेड बैरियर्स जो लगाए जाते थे उन्हें कम कर दिया गया। क्यों? क्योंकि ये जो आइडिया था इकोनॉमिक लिबरलिज्म का, ये आइडिया क्या होते जा रहा था, ये आइडिया स्ट्रांग होते जा रहा था और इस आइडिया के सपोर्ट में ये सारी चीजें की जा रही थी। आया ना समझ में? तो कहानी को ऐसे जोड़ते हुए चलना है हमें, ठीक है। अब देखो क्या है, अभी मैंने आपको ऐसे रिकैप करवाता हूं। हमने देखा फ्रांस, ठीक है, फ्रांस से पूरे यूरोप में बात फैली, पूरे यूरोप में जब बात फैली तो वहां पे एक चैलेंज था, लेकिन वो चैलेंज को ओवरकम करने में क्या है, जो न्यू मिडिल क्लास थी, न्यू मिडिल क्लास जो इमर्ज हो रही थी, तो उनके वो क्लास अपने साथ में नए आइडियाज लेके आ रही थी ना, तो क्लास जब अपने साथ में नए आइडियाज लेके आ रही थी तो उन आइडियाज पे काम करते हुए क्या होता है, उन आइडियाज पे काम करते हुए धीरे धीरे हम देखते हैं कि लोगों के अंदर पॉलिटिकल लिबरलिज्म का आइडिया भी एक तरह से ये यूनिटी की बात कर रहा है, फ्रीडम की बात कर रहा है, और यही चीज हम देखेंगे कि नेशनलिज्म को आगे जन्म देगी, ठीक है। और यही चीज हम देखेंगे इकोनॉमिक लिबरलिज्म भी क्या कर रहा है, इक्वालिटी की बात कर रहा है, फ्रीडम की बात कर रहा है, और यही नेशनलिज्म को देगी। लेकिन कंजर्वेटिव्स क्या कर रहे होंगे, कंजर्वेटिव्स कौन, ठीक है, कंजर्वेटिव समझाता हूं। तो जो राजा महाराजा या फिर जो कह सकते हैं जो एरिस्टोक्रेट हमने पढ़ा, तो एरिस्टोक्रेट क्लास के जो लोग थे ना वो कंजर्वेटिव्स, तो कंजर्वेटिव्स चुप थोड़ी ना बैठे होंगे। और एक और चीज जो हमने बताया, नेपोलियन पावर में आते हैं कब, नेपोलियन पावर में आते हैं 1804 में। तो नेपोलियन की डेथ भी हो जाती है, हरा भी दिया जाता है नेपोलियन को 1815 में। तो 1815 के बाद में क्या चीज होती है, तो न्यू कंजर्वेटिव रिजीम, आगे देखते हैं, चलो उसे, न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815, ये क्या चीज है? देखिए नेपोलियन, अब हम वापस रिकैप करते हैं। अभी हमने क्या देखा, अभी हमने ये देख लिया कि आइडियोलॉजीज इमर्ज हो रही थी और यही आइडियोलॉजीज क्या है, नेशनलिज्म के फोर्स को और स्ट्रॉन्ग करेगी, ठीक है। अब जरा कहानी को वापस रिकैप में ले जाओ। हमने देखा नेपोलियन, फ्रांस वाली कहानी पे नेपोलियन पावर ले लेते हैं, नेपोलियन अपना नेपोलिक कोड ले आते हैं, या फिर सिविल कोड ऑफ 18, जो सिविल कोड था वो सारी चीजें आ गई है, ठीक, 1804। अब उसके बाद में क्या होता है, नेपोलियन रूल करते हैं 1804 से 1815 तक। 1815 में नेपोलियन की हार होती है बैटल ऑफ वाटरलू में। हराने वाले कौन? हराने वाले सारे कंजर्वेटिव्स थे, मतलब जो कभी राजा महाराजा हुआ करते थे उन्हीं लोगों ने नेपोलियन को हरा दिया, ठीक है। तो चार पावर्स थी, जैसे ब्रिटेन थी, प्रूशिया थी, रशिया था, ऑस्ट्रिया था। तो ये सारी चारों पावर्स मिलके क्या करती है, ये चारों पावर्स मिलके हराती है किसको, ये चारों पावर्स मिलके हराती है नेपोलियन बोनापार्ट को। अब नेपोलियन बोनापार्ट के हारने के बाद में चीजें बदलेगी। नेपोलियन बोनापार्ट के हारने के बाद में चीजें कैसे बदलेगी? नेपोलियन बोनापार्ट के हारने के बाद में चीजें ऐसे बदल जाएगी कि जिन्होंने हराया कंजर्वेटिव्स ने, तो कंजर्वेटिव्स अपनी पावर फिर से स्ट्रांग करेंगे, ठीक है। तो हम कह सकते हैं एक बार फिर से रीइमर्जेंस देखने को मिलता है कंजर्वेटिव्स का।
आपने क्लास 9th में पढ़ा था, ये क्या पढ़ा था? Liberals, radicals, conservatives. तो हमने आपको बताया था तब जो पुरानी सोच, रूढ़िवादी सोच जो होती थी, जो कह सकते हैं क्या कि जो ओल्ड सिस्टम में बिलीव रखते थे कि हाँ पुराने सिस्टम, राजा महाराजा रूल करें, ये सारी चीजें, कोई डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी सब भ्रम है, इस तरह की जो बात करते थे, ठीक है। तो वो कंजर्वेटिव्स ने नेपोलियन को हरा दिया। अब देखो फ्रांस बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट रहा है हमेशा से। फ्रांस में जब एक बार वापस से ओल्ड मोनार्की को रिस्टोर किया गया, अभी देखेंगे तो पूरे यूरोप में उसकी लहर दौड़ जाएगी अब मोनार्की को रिस्टोर करने की, ठीक है। तो क्या होता है new conservatism, how and why, तो ठीक है, क्या था पहले न्यू कंजर्वेटिज्म, तो वो राजा महाराजा वापस रूल पे आएंगे अब नेपोलियन को हराने के बाद में। और क्यों आए? क्योंकि उन्होंने हराया था, वो पावर उनके पास में। एक चीज यहां पे ये समझने वाली है कि देखो एक जो टाइम पीरियड रहा रिवोल्यूशन वाला फ्रांस में, ठीक है, तो उसने कहीं ना कहीं लेकिन एक आइडिया ये दे दिया कि हाँ यार कुछ चेंजेस बहुत अच्छे होते हैं, जैसे मिलिट्री को मॉडर्नाइज कर देना। तो जो नेपोलियन ने किया उस चीज को ये भी अडॉप्ट कर लेंगे कंजर्वेटिव्स, चाहे अब वो पावर राजा के पास रखे, लेकिन मिलिट्री मॉडर्नाइज होगी किस लाइन पे, जिस लाइन पे जब रेवोल्यूशन के बाद में आई थी। तो ये वैसी बात हो गई कि अच्छी चीज आप लेने के लिए हमेशा आतुर रहोगे, ठीक है। तो जब न्यू कंजर्वेटिव रिजीम जो 1815 के बाद में स्टैब्लिश किया, तो उसमें जो जो अच्छे चेंजेस रेवोल्यूशन के टाइम पे आए थे ना, तो अच्छे चेंजेस को जैसे uniform system of weight and measurement, तो उन्होंने बोला ये तो अच्छी चीज थी। तो ये कंजर्वेटिव्स ने क्या किया, पावर तो वापस से पुराने स्टाइल में ले आए वो, ठीक है, राजाओं के पास में, लेकिन तरीका जो था, तो जो रेवोल्यूशन से अच्छी चीजें आई थी उन सारी चीजों को उन्होंने कंटिन्यू रखा, उन्होंने हटाया नहीं है, ठीक है। अब इसका इंपैक्ट क्या रहा, तो इंपैक्ट वही रहा कि अब सोसाइटी फिर से जो लिबरलिस्ट फोर्सेस थी, जो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि लिबरल आइडियाज इमर्ज हो रहे थे, उन लिबरल आइडियाज को अब भाव नहीं दिया जाएगा, उन लिबरल आइडियाज को अब सप्रेस करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। लोग बोलेंगे कि डेमोक्रेसी की जो हम आशा लगा के बैठे थे वो डेमोक्रेसी की आशा खत्म हो गई है, ठीक है। ये इंपैक्ट था। अभी इसको आगे यहां तक रोको कहानी, ये समझते हैं। अब जब ये न्यू कंजर्वेटिव रिजीम जब हराते हैं नेपोलियन बोनापार्ट को 1815 में, तो फिर मीटिंग होती है किसकी, जो लोग जीते हैं, ब्रिटेन, रशिया, प्रुशिया और ऑस्ट्रिया, ये चार देशों की मीटिंग होती है, ठीक है। और जो ऑस्ट्रियन चांसलर थे तो वो मीटिंग को होस्ट करते हैं, उनका नाम था ड्यूक मेटरनिक। ये आदमी बहुत बोलता है, ठीक है। तो अलग अलग स्टेटमेंट्स हैं, तो अलग अलग स्टेटमेंट्स अभी हम पढ़ेंगे, who said this statement करके आ जाता है, तो वो ड्यूक मेटरनिक के दो तीन स्टेटमेंट है जिन्हें हम आगे पढ़ेंगे चैप्टर में, ठीक है। और उसी के साथ साथ में ये भी 1 मार्क्स में क्वेश्चन बन जाता है कि who was the Austrian chancellor, तो ड्यूक मेटरनिक। ध्यान रखना ये न्यू कंजर्वेटिव रिजीम आ गया। एक क्वेश्चन नेपोलियन बोनापार्ट पे आ सकता है, एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि जो मीटिंग हुई थी वियना में, ठीक है, तो वियना ऑस्ट्रिया का एक जगह है, ठीक है, तो ऑस्ट्रिया जो देश है वहां पे एक वियना है, तो वियना में जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में एक ट्रीटी साइन होती है, एक संधि पे लोग राजी होते हैं। वो संधि कौन सी थी? वो थी ट्रीटी ऑफ वियना 1815। अभी जो ट्रीटी ऑफ वियना थी इसमें हुआ क्या था, देखो मैंने बताया कि कंजर्वेटिव रिजीम पावर में आता है। कंजर्वेटिव रिजीम मतलब जो ओल्ड सिस्टम था वो उसको रिस्टोर करेंगे। तो उन्होंने सबसे पहले क्या बोला, undoing the changes that had came about in Europe. तो उन्होंने बोला कि जो ये रेवोल्यूशन टाइम पीरियड में नेपोलियन के अंडर में, या फिर जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था, जैकोबिन क्लब जब बना था, तो उसमें जितने भी बदलाव आए हैं, ठीक है। Undoing the changes that had come about in Europe, तो यूरोप में जितने भी बदलाव आए उनको सबको अंडू कर दो, सबको फिर से क्या कर दो, पुराना सिस्टम ले आओ। रिस्टोरेशन ऑफ बॉर्बन डायनेस्टी, तो जो फ्रांस में जो बॉर्बन डायनेस्टी रूल कर रही थी लुइस 16 की, उसको वापस से रिस्टोर कर दिया, बोल दिया कि यहाँ पे फिर राजा आएगा, ठीक है। नेपोलियन को तो हरा दिया क्योंकि France lost its territory annexed under Napoleon. तो अब जो नेपोलियन ने टेरिटरी जीती थी तो उन्होंने फ्रांस के राजा को तो बिठा दिया, बोलते राजा रूल करेगा, लेकिन बोलते कि नेपोलियन ने जितनी टेरिटरी जीती थी वो वापस दे दो सब, ठीक है। तो फ्रांस की टेरिटरीज को कम कर दिया। Setting up of states on the boundaries of France, तो फ्रांस की बाउंड्री पे जैसे बेल्जियम इधर, ठीक है, अलग अलग जगह क्या कर दिया, ऑस्ट्रिया वगैरह, उन्होंने स्टेट्स बना दिए ताकि फ्रांस अपने आप को एक्सपेंड ना करे बाद में। और या फिर ऐसा कह सकते हैं कि फ्रांस ने जो जो जीता था तो वो जीते हुए हिस्से को हटा के उन्होंने अलग अलग स्टेट्स बना दिए, ताकि क्या हो कि यहां पे भी राजाओं को बिठाया जा सके और कंजर्वेटिव रूलर्स को स्टैब्लिश किया जा सके, ठीक है। Monarchies overthrown by Napoleon were restored, और जहां जहां मोनार्की को, मतलब मेन इंटेंशन ये था कि जहां जहां नेपोलियन ने क्या किया है, मोनार्कीज को ओवरथ्रो किया था नेपोलियन ने, क्योंकि जाते गए नेपोलियन अंदर यूरोप के दूसरी कंट्रीज में हराते गए सबको और अपने आप को स्टैब्लिश करते चले गया। तो जहां जहां मोनार्कीज को ओवरथ्रो किया था नेपोलियन ने, सारी मोनार्कीज को वापस रिस्टोर कर दिया, सारे कंजर्वेटिव्स को वापस रिस्टोर कर दिया। अब देखो ये तो हो गया, कंजर्वेटिव रिजीम आ गया वापस से, लेकिन एक बार आपने अगर मान लो, जैसे एक एग्जांपल दे रहा हूं, आपने एक बार आजादी का स्वाद चख लिया, अगर आपने एक बार ये सीख लिया कि यार फ्रीडम ये चीज होती है, तो आप कोई सप्रेशन में रहने वाले हो क्या? नहीं। जिसको फ्रीडम नहीं पता है वो कभी डिमांड नहीं करेगा फ्रीडम के लिए, लेकिन जिसने फ्रीडम का टेस्ट चख चुका है, जिसे पता है कि फ्रीडम क्या होती है, तो वो चुप थोड़ी ना बैठेगा। वही चीज यहां पे भी हुई है। क्या हुई यहां पे कि न्यू कंजर्वेटिव रिजीम आ तो गया, उन्होंने नेपोलियन को तुक्के से हरा दिया और पावर तो ले ली उन्होंने, लेकिन उसका इंपैक्ट ये रहा कि प्रॉब्लम्स थी बहुत ज्यादा, लोग खुश नहीं थे कंजर्वेटिव जब वापस पावर में आए उन्होंने, क्योंकि उन्हें एक आइडिया था कि यार डेमोक्रेसी क्या होती है, लिबर्टी क्या होती है, हम देख चुके हैं। नेपोलियन के टाइम पर उन्हें इंडिपेंडेंस मिली थी एक तरह से, तो उन्होंने बोला कि नहीं नहीं हम तो वही चीज लाएंगे। तो इसीलिए क्या होता है कि अलग अलग लोग जो थे, जैसे अभी हमने देखा कि ये जो इकोनॉमिक लिबरलिज्म, पॉलिटिकल लिबरलिज्म के साथ में जो लिबरल नेशनलिस्ट थे, ठीक है, या फिर जो लिबरलिस्ट थे जिनकी सोच लिबरलिज्म से इन्फ्लुएंस थी वो लोग, नेशनलिस्ट जो थे जो देश की जिनके अंदर भावना जागने लगी थी वो लोग, ठीक है, रिवोल्यूशनरीज जो थे, तो ये सारे लोग मिलके बोल रहे थे कि नहीं नहीं हम तो वापस से वही सिस्टम रिस्टोर करेंगे, कंजर्वेटिव्स को उठा के फेंकेंगे यहां से। तो अब देखो क्या है, तो ये रिवोल्यूशनरीज बता देता हूं। तो revolutionaries are those who believes in the sudden change in the society. तो नेशनलिस्ट और लिबरल्स जो थे ये लोग मिलकर रेवोल्यूशनरीज का सपोर्ट करने लगे कि रेवोल्यूशनरी लड़ भिड़ के कैसे भी पावर तो दिलाने की बात करते हैं, ये बात करते हैं कि हाँ पावर सिटीजन्स के पास होना चाहिए, तो इनको सपोर्ट मिलने लगा किसको, रेवोल्यूशनरीज को। रेवोल्यूशनरीज में एक प्रोमिनेंट नाम है Giuseppe Mazzini, he was from Italy, ठीक है। आगे अभी जब हम यूनिफिकेशन ऑफ इटली पढ़ेंगे इस चैप्टर में तब फिर से नाम आएगा, इनका ध्यान रखना है। तो गुजीपी मजीनी जो थे, गुजीपी मजीनी ने भी यही करना स्टार्ट किया, उन्होंने चैलेंज करना स्टार्ट किया कंजर्वेटिव रिजीम्स को कि कंजर्वेटिव रिजीम्स जो आए हैं ये कंजर्वेटिव रिजीम्स क्या है, सही नहीं है, इनको अपोज किया जाना चाहिए, डेमोक्रेसी को रिस्टोर करना चाहिए, देश को देश बनाना चाहिए, अलग अलग किंगडम में डिवाइड करके मत बैठो, ठीक है।
तो he was born in Genoa in 1807, founded secret societies, और ये सीक्रेट सोसाइटीज बनाते थे, ठीक। सीक्रेट सोसाइटीज मतलब जो अंडरग्राउंड काम करेंगी सोसाइटीज, जो राजा को हटाने के लिए क्या करेंगी, प्रयास करेगी, विद्रोह करेगी, तो ऐसी सीक्रेट सोसाइटीज बनाते थे, ठीक। तो दो सीक्रेट सोसाइटीज बनाई, Young Italy in Marseilles, Young Europe in Bern Switzerland, ठीक है। तो इन्होंने दो सीक्रेट सोसाइटी बनाई थी। उसी के साथ साथ में इनका एक आइडिया है, इस आइडिया पे क्वेश्चन बनता है सीधा। Mazzini believed that God had intended nations to be natural units of mankind, मतलब ये भगवान की इच्छा है कि जो नेशंस है, नेशंस क्या होना चाहिए, नेचुरल यूनिट ऑफ मैनकाइंड। मतलब अगर इस पूरे एरिया के लोग, इस पूरे एरिया के लोग चाहते हैं कि वो एक देश बन के रहें, ये नेचुरल यूनिट होना चाहिए उनका नेशन। उनका नेशन मतलब जैसे इटली थे तो इन्होंने बोला कि यार इटली की इतनी जो पॉपुलेशन है ये कह सकते हैं इटालियन लैंग्वेज स्पीक बोलती है, ठीक है। उसी के साथ साथ में क्या होता है कि इतनी जो पॉपुलेशन उनका कल्चर एक जैसा, ये सारी चीजें हैं। तो वो बोलते थे कि पूरा इटली यूनिफाइड रहना चाहिए, it should be the natural unit of mankind, ठीक है। तो उस तरह से इन्होंने क्या दिया था, ये आइडिया दिया था। What was the idea of Giuseppe Mazzini, या फिर whose idea was this, 1 marks में ऐसे पूछा जा सकता है। या फिर explain, write a short note on Giuseppe Mazzini आता है, तब आप ये पॉइंट इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। रेवोल्यूशनरी के फॉर्म में अगर आता है तो one of the prominent revolutionary was Giuseppe Mazzini and this was his idea, ये हो गया, ठीक। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये सारी चीजें गुज़ेपी मज़ीनी ने करी है। और जैसे मैंने आपको कहा था मेटरनिक, ड्यूक मेटरनिक कौन, अभी बताया था जो मीटिंग हुई थी वियना में, तो जो ऑस्ट्रियन चांसलर थे ड्यूक मेटरनिक, वो ड्यूक मेटरनिक ने एक स्टेटमेंट बोला। मैंने बोला था ना कि बहुत बोलता है ये इंसान, तो उन्होंने क्या बोला, ड्यूक मेटरनिक डिस्क्राइब्ड हिम, मतलब गुज़ेपी मज़ीनी को उन्होंने क्या बोला, the most dangerous enemy of our social order. Our social order मतलब उनका सोशल ऑर्डर यानी कंजर्वेटिव्स, बताया था यहाँ पे कंजर्वेटिव रिजीम स्टैब्लिश हुआ, तो उनका रिजीम मतलब जो कंजर्वेटिव्स का जो रिजीम था, तो मेटरनिक बोलते हैं कि Giuseppe Mazzini is the most dangerous enemy of our social order. तो ये गुज़ेपी मज़ीनी की कहानी हो गई है। अब देखो यहां तक की कहानी एक बार फिर से जोड़ते हैं हम। रेवोल्यूशन फ्रांस में, लोगों को आइडिया समझ में आया फ्रीडम का, लिबर्टी का, ठीक है, खुश हुए लोग, चेंजेस आते गए और फ्रांस में और यूरोप में कैसे चेंजेस आते गए, नए आइडियाज लिबरलिज्म वगैरह के, नए नए रूलर्स, जैकोबिन क्लब आ गया, नेपोलियन आ गया, ये सारी चीजें हो गई है। लेकिन सारी चीजें वहीं की वहीं रखी रह जाती, कब, जब एक बार फिर से कंजर्वेटिव रिजीम आ जाता है तो, ठीक है, कहानी बना लो, कंजर्वेटिव रिजीम एक बार फिर से आ जाता है, सारी चीजें वहीं के वहीं खत्म हो जाती है। लोगों ने सोचा कि यार डेमोक्रेसी के आइडिया खत्म हो गए, ठीक है, लेकिन लोगों के अंदर डिस्कंटेंट था, आजादी का स्वाद चख चुके थे, तो प्रयास निरंतर चलते रहते थे। तो उन्हीं में से जैसे हमने एक रेवोल्यूशनरीज का देखा कि revolutionaries were continuously striving for independence, ठीक है, आजादी के लिए। तो अब फिर से एक लहर चालू होगी रेवोल्यूशन की कि जो कंजर्वेटिव रिजीम स्टैब्लिश किया गया है उस कंजर्वेटिव रिजीम को फिर से हटाया जाए और डेमोक्रेटिक सोसाइटी या फिर कह सकते हैं नेशन स्टेट बनाया जाए। मेन चीज इस चीज पर फोकस किया जाए कि नेशन स्टेट्स बनाया जाए, फिर से देश को क्या किया जाए, एकजुट किया जाए, कोई राजा के अंडर में रूल ना हो, लोगों के पास पावर आए, फिर से ये किया जाए। तो अब रेवोल्यूशन फिर से स्टार्ट होंगे। फिर से जब रेवोल्यूशन स्टार्ट होंगे तो हम इसमें पढ़ते हैं the age of revolutions 1830 to 1848, ठीक है, 1848 तक चलेंगे ये। तो एज ऑफ रेवोल्यूशन में 1830 से 1848 में क्या क्या आ जाएगा, तो अब हम देखेंगे कि जो कंजर्वेटिव रिजीम स्टैब्लिश किया है तो उसे कैसे धीरे धीरे फिर से हटाया गया है, ठीक है। तो liberalism and nationalism came to increasingly associated with revolution. तो जितने भी नेशनलिस्ट थे, जो राष्ट्रवादी थे, जो देश को एक बनाना चाहते थे, जो लिबरलिस्ट थे, ठीक है, जो लोग हमने देखा कि पॉलिटिकल लिबरलिज्म और इकोनॉमिक लिबरलिज्म की बात करते थे, ये सारे लोग मिलके रेवोल्यूशन के लिए तैयार हो गए। बोला कि नहीं, हटाएंगे हम तो कंजर्वेटिव रिजीम को। तो क्या हुआ, देखो अब इन सीक्वेंस देखते हैं। फ्रांस से चीजें स्टार्ट होती है। अब यहीं पर एक बार फिर स्टेटमेंट देते हैं, कौन जो बहुत बोलता है, कौन बोलता है, ड्यूक मेटरनिक। तो ड्यूक मेटरनिक एक स्टेटमेंट बोलते हैं, when France sneezes rest of the Europe catches cold. मतलब एक बार जब फ्रांस को छींक आती है तो पूरे यूरोप में सर्दी फैल जाती है। ऐसा क्यों बोलते हैं वो? क्योंकि आप देखो तब भी फ्रेंच रेवोल्यूशन जो 1789 में आया था फ्रांस से हुआ, फ्रांस से धीरे धीरे यूरोप में उसके इंपैक्ट फील करने लगे थे लोग। अब वापिस जो दूसरी लहर उठेगी रेवोल्यूशन की, एज ऑफ रेवोल्यूशन 1830, तो सबसे पहले फ्रांस में चीजों को ऑब्जर्व किया जाता है। फ्रांस में सबसे पहले अपीवल होता है और जो बर्बन डायनेस्टी के किंग को स्टैब्लिश किया था ना, यहाँ पे हमने देखा था कब, ट्रीटी ऑफ वियना में, ध्यान आया, ये ट्रीटी ऑफ वियना में रिस्टोरेशन ऑफ बॉर्बन डायनेस्टी, तो उस बॉर्बन डायनेस्टी को जो रिस्टोरेशन हुआ था तो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में चेंज कर दिया। लोगों ने रिवॉल्ट किया, लोगों ने रिवॉल्ट करके बोल दिया कि राजा ठीक है बने रहो राजा, लेकिन तुम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क रहोगे, तुम संविधान के हिसाब से काम करोगे, अपनी इच्छा से काम नहीं करोगे, ठीक है, पहली चीज। फिर क्या होता है, फ्रांस के बाद जुलाई 1830 में फ्रांस में रेवोल्यूशन होता है, लगे लगे इंडिपेंडेंस ऑफ बेल्जियम, ठीक है। जैसे ये फ्रांस है, ऊपर देखोगे बेल्जियम है, तो बेल्जियम किसके अंडर में था, under the United Kingdom of Netherland, Netherland के अंडर में था बेल्जियम। अब बेल्जियम नीदरलैंड के अंडर में था और बेल्जियम के लोगों ने सोचा कि यार हमें अब राजा से छुटकारा चाहिए, हम अपना आजाद देश बनाना चाहते हैं। तो फ्रांस में जब उन्होंने देखा कि फ्रांस में लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्टैब्लिश कर दी है, तो उन्होंने क्या बोल दिया कि बेल्जियम को आजाद करवाएंगे, तो वहां के लोगों ने प्रोटेस्ट करके बेल्जियम को आजाद करवा लिया। तो देखो जो स्टेटमेंट है, when France sneezes rest of the Europe catches cold, Belgium ने भी बोल दिया कि जैसे बोलते हैं ना खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, वही चीज यहां पे हुई है। फ्रांस के आजादी पा लेने से अब लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आ गया कि नहीं फिर से एक रेवोल्यूशन की लहर उठाई जाए, बेल्जियम को आजादी मिली, ठीक है। बेल्जियम के ठीक बाद ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1832, तो ये लोगों ने पहले से लड़ना चालू कर दिया, तो उन्होंने देखा कि फ्रांस को इंडिपेंडेंस मिल गई, मतलब फ्रांस में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ गई, बेल्जियम को इंडिपेंडेंस मिल गई है। तो ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस क्या है ये मैं बताता हूं आपको। ग्रीक जो ग्रीस सिटी है, ठीक है, ग्रीस सिटी मतलब ग्रीस जो कंट्री है, तो ग्रीस में क्या होता है कि ग्रीस को कार्डेल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन, ये याद रखना 1 मार्क्स में पूछा जा सकता है। ग्रीक जो है उसे कार्डेल ऑफ यूरोपियन सिविलाइजेशन बोला गया है कि जैसे हम एंशिएंट हिस्ट्री देखोगे तो एंशिएंट हिस्ट्री में जैसे आपने सिविक्स की बुक्स में पढ़ा होगा क्या कि ग्रीक सिटी स्टेट्स होते थे, या फिर कह सकते हैं कि जो पूरे यूरोप का डेवलपमेंट जो स्टार्ट हुआ है तो वो ग्रीस से ही स्टार्ट हुआ है, ग्रीक से स्टार्ट हुआ है। तो उस सेंस में क्या है कि सारे लोगों के, सारी यूरोपियन कंट्रीज के सेंटिमेंट जुड़े हुए थे किसके साथ, ग्रीक के साथ। तो अब वो ग्रीक लेकिन किसके अंडर में था, it was under the under the rule of Ottoman Empire, जो कि एक इस्लामिक रूलर था, ठीक है। तो अब क्या है कि सारे क्रिश्चियंस यूरोप की कंट्रीज अगर देखा जाए, ठीक है, और ग्रीक की अगर आप पोजीशन देखोगे तो टर्की वगैरह जो है तो नीचे इस्लामिक स्टेट्स और ऊपर क्रिश्चियन स्टेट्स, तो ऐसा जुड़ा हुआ था ग्रीस, ठीक है। तो अब उसके चलते क्या होता था कि यूरोप के लोग चाहते थे ग्रीक को आजादी मिलना चाहिए इस्लामिक रूल से, क्योंकि वो ऑटोमन एम्पायर जो था तो वो मुस्लिम के जो खलीफा होते हैं उनके रूलर थे, ठीक है, और ग्रीक के लोग ये चाहते थे कि वहां से आजादी मिल जाए उन्हें, ठीक है। तो अब ये ग्रीक के लोगों क्योंकि क्रिश्चियंस थे या फिर कह सकते हैं जो सेंटिमेंट्स थे वो जुड़े हुए थे पूरे यूरोप के ग्रीक के साथ में, तो ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस होती है, लंबे समय तक लड़ाइयां लड़ी जाती है ताकि क्या हो, ताकि ग्रीक को आजाद करवाया जा सके, ठीक है। पूरे यूरोपियन पावर्स मदद करते हैं, ठीक है। और जैसे जैसे यूरोप ऑटोमन एम्पायर थोड़ा थोड़ा कमजोर होने लगता है, तो with the disintegration of Ottoman Empire, ठीक है, the freedom for Greek got a boost, ठीक है, एक बूस्ट मिला फ्रीडम को कि हाँ अब तो आजादी मिली जाएगी। और एक ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल साइन होती है 1832 में, और जिसके बाद में Greek was recognised as an independent nation, Greek को एक इंडिपेंडेंट नेशन की तरह रिकॉग्नाइज कर लिया गया था। यहाँ पे एक नाम आता है लॉर्ड बायरन का, इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं जब हमने वीडियो लेक्चर्स इन डिटेल पढ़े थे। तो लॉर्ड बायरन भी क्या करते हैं, फंड्स इकट्ठा करते हैं, वो लड़ने जाते हैं ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में, लेकिन उनकी तबीयत खराब हो जाती है और and he died due to fever, बुखार आ जाता है और उस कारण से इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये सारी चीजें हो गई है। अब देखो तो फ्रांस ने स्नीज किया, पूरे यूरोप में कोल्ड फैलने लगा, ठीक है, वही चीज बताई गई है। तो एज ऑफ रेवोल्यूशन यहां से स्टार्ट होती है। अब आप एज ऑफ रेवोल्यूशन पढ़ते हो, बीच में आपको एक टॉपिक मिल जाता है, कौन सा, the romantic imagination and national feeling. तो देखो अलग कुछ भी नहीं है, सब जुड़ा हुआ है आपस में। तो यहां पे कहानी भी चल रही है, कहानी के साथ साथ में आइडियाज चल रहे हैं। जैसे हमने क्या देखा कि यहां कहानी चल रही थी क्या, making of nationalism in Europe. तो making of nationalism in Europe में हमने देखा कैसे यूरोप में नेशनलिज्म को स्ट्रॉन्ग किया गया। तो हमने देखा कहानी ये थी, एरिस्टोक्रेट्स और न्यू मिडिल क्लास इमर्ज हो रही है। अब ये कहानी चलते चलते बीच में आइडिया आ गया कि ये जो न्यू मिडिल क्लास इमर्ज हुई थी तो वो लिबरल आइडियाज को फॉलो करती थी। फिर कहानी हमने चालू कर ली क्या कि न्यू मिडिल क्लास के आइडियाज के चलते क्या लोगों को एक बेस मिल गया था, लेकिन कंजर्वेटिव्स फिर पावर में आ गए। लेकिन अब क्योंकि लोगों के आइडियाज में एक बेस था तो रेवोल्यूशनरीज वगैरह ने अपनी आवाज उठाना चालू करी। एज ऑफ रेवोल्यूशन फिर से स्टार्ट होता है, तो धीरे धीरे फिर से रेवोल्यूशन, क्रांति की लहर फैलने लगती है, ठीक है। अब एक आइडिया फिर बीच में आ गया है, वो है आइडिया ऑफ रोमांटिसिज्म। रोमांटिसिज्म का आइडिया क्या है, इस चीज को समझो। आइडिया ऑफ रोमांटिसिज्म ये है, कुछ नहीं है, सिंपल सी चीज है कि romantic imagination and national feeling, तो किस तरह से विचारों से लोगों के अंदर राष्ट्रहित या फिर राष्ट्र प्रेम को इंफ्यूज किया गया। नेशनलिज्म की फीलिंग जो होती है, नेशनलिज्म की फीलिंग को आइडियाज के थ्रू, थॉट्स के थ्रू कैसे लोगों तक पहुंचाया गया है, वो रोमांटिसिज्म, ठीक है। Working on the soft power, soft power देखो एक तो तरीका ये था देश को आजाद करवाने का, लड़ो मारो राजा को पकड़ के अच्छे से, ठीक है, और आजादी ले लो। दूसरा तरीका ये था कि आप क्या है, आप आपके देश की भावनाओं को या फिर आप कह सकते हो आपके देश के कल्चर को, इन सारी चीजों को अपील करके लोगों के अंदर एक नेशनलिज्म की फीलिंग ला सकते हो। जैसे एग्जांपल दे रहा हूं मैं, तिरंगा कहीं लहराता हुआ दिखेगा आपको तो आपके मन में क्या रहेगा, एक यूनिटी आ जाएगी, आपके मन में एक मतलब कह सकते हैं सद्भाव की भावना आ जाएगी कि यार ये मेरे देश का झंडा है, है ना समझ में। वही चीज तो यहाँ पे रोमांटिसिज्म पे फोकस किया गया, या फिर कह सकते हैं कि the role of culture, art and poetry, stories, music, इन सारी चीजों की मदद से क्या किया गया, help to express and shape nationalist feeling. Nationalist feeling को स्ट्रॉन्ग करने के लिए इन सारी चीजों की मदद ली गई है। जैसे एग्जांपल में देखें हम तो जर्मन यूनिफिकेशन के टाइम पे क्या है, जोहान गॉटफ्रीड जो थे, ये 1-1 मार्क्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इसलिए नाम भी बताते चल रहा हूं। जोहान गॉटफ्रीड जो थे तो उन्होंने दास वॉक का कंसेप्ट दिया है, ठीक है, मतलब पीपल्स नेशन या फिर कह सकते हैं कि जर्मन कल्चर जो है वो जर्मनी के लोगों के अंदर रहता है, जो जर्मन्स हैं, जो जिनका जर्मन कल्चर है, जो जर्मन लैंग्वेज बोलते हैं, तब चाहे हो सकता है कोई प्रूशिया के अंडर में हो, कोई ऑस्ट्रियन एम्पायर के अंडर में हो, लेकिन सारे लोग यूनाइटेड हैं। क्यों? क्योंकि उनका कल्चर एक है। तो कल्चर की मदद से उन्हें कोशिश करी गई कि जोड़ा जा सके, ठीक है। जैसे पोलैंड का अगर आप देखोगे तो पोलैंड के एग्जाम्पल से लिख सकते हो आपके रोमांटिसिस्ट आइडियाज ये होते हैं कि जब आप इन सारे फैक्टर्स पे काम करते हुए नेशनलिस्ट फीलिंग को इन्फ्यूज करने की कोशिश करते हो, ठीक है। तो जैसे कि एग्जांपल जॉन गॉटफ्रीड ने भी कहा जर्मन यूनिफिकेशन के टाइम पे कि जो जर्मन कल्चर है वही लोगों का क्या बनेगा, यूनिफिकेशन के लिए एक फोर्स बनेगा। फिर पोलैंड के जैसे यूनिफिकेशन की बात आती है तो पोलैंड के यूनिफिकेशन, पोलैंड पे कब्जा रशिया ने करके रखा था, लेकिन पोलैंड को कैसे आजाद करवाया जाए, तो पोलैंड के लोग पोलैंड के कल्चर के ऊपर विश्वास रखते थे कि हम कल्चर के थ्रू क्या करेंगे, लोगों को यूनाइट करेंगे। तो जैसे कैरोल कुर्पिंस्की जो थे तो वो ओपेरा म्यूजिक में विश्वास रखते थे कि ओपेरा म्यूजिक जो है तो वो ओपेरा म्यूजिक के थ्रू लोगों को जोड़ने की कोशिश करते थे। फोक टेल्स, फोकलोर्स वगैरह जो होती है, कहानी, गाने, इन सारी चीजों के थ्रू लोगों को यूनाइट करने की कोशिश की जाती है जब, तो वो रोमांटिसिस्ट फीलिंग्स हैं, ठीक है, वो रोमांटिक इमेजिनेशंस हैं, ठीक है। पेंटिंग्स वगैरह जो होती है तो उसके थ्रू क्या कर रहे हैं, उसके थ्रू कोशिश की जा रही है कि हम लोगों को जोड़ें, तो वो रोमांटिक इमेजिनेशन की बात की गई है। नेशनलिस्ट फीलिंग कैसे आएगी, तो जैसे कि example, role of language in strengthening nationalist sentiments in Poland. अब रशिया ने कब्जा कर लिया पोलैंड पे, ठीक है, रशियन लैंग्वेज इंपोज की जा रही थी। जब रशियन लैंग्वेज इंपोज की जा रही थी तो चर्च वगैरह में, जो पोलैंड में चर्च थे तो वहां से क्या किया जाता था, वहां पे जब गैदरिंग्स होती थी तो चर्च में बताया जाता कि नहीं, हमारी पॉलिश लैंग्वेज जो है पोलैंड की वो बहुत प्रिय है हमको, चाहे फॉरेन डोमिनेशन क्यों ना आ गया हो लेकिन हम पॉलिश लैंग्वेज नहीं छोड़ेंगे। तो लोगों ने लैंग्वेज के थ्रू प्रोटेस्ट किया कि नहीं नहीं, हमारी लैंग्वेज ही हमारी पहचान है, आया ना समझ में। तो जब सॉफ्ट पावर पे काम करके नेशनलिस्ट फीलिंग को स्ट्रॉन्ग किया गया तो वो भी ये रेवोल्यूशंस में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर गई। उस चीज को बताया गया है रोमांटिसिज्म या फिर ये रोमांटिक आइडियाज के वाले पैराग्राफ में, सेक्शन में। आगे ना समझ में। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो देखो France sneezes, rest of the Europe catches cold. तो इतने यूरोप में फैली है अभी, ठीक है, इतने यूरोप में क्रांति फैली है, लेकिन ये यहीं तक सीमित नहीं है, और भी कुछ होगा। ये फ्रांस जिसको 1830 में क्या किया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में कन्वर्ट कर दिया गया था, तो रेवोल्यूशन के फोर्सेस और बढ़ते चले गए। कैसे बढ़ते चले गए? तो ये hunger hardship and popular revolt वाला जो टॉपिक है उसमें क्या दिया गया है कि फ्रांस में पॉपुलेशन बढ़ रही थी, पॉपुलेशन बढ़ रही थी, उसी के साथ साथ अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा था, लोग बेरोजगार भी हो रहे थे, पॉपुलेशन बढ़ गई, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया, फूड प्राइसेस, ठीक है, तो फूड प्राइसेस भी बढ़ रही थी, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा नहीं है, घटा है, सॉरी घटा नहीं है, ठीक है, बढ़ा है, ऊपर जाएगा। अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत बढ़ गया, पॉपुलेशन भी बढ़ गई है। अब देखो काम है नहीं आपके पास, खाने के लिए बहुत सारे लोग बैठे हैं, खाना कम है, तो खाना कम रहेगा तो उसके फूड प्राइसेस भी बढ़ेंगे, ठीक है। ऊपर से क्या हो रहा है कि वेदर कंडीशन वगैरह भी बिगड़ गई, तो जितना था खाना उसमें भी कमी आ गई बहुत ज्यादा। तो इन सारी चीजों के चलते क्या है कि आप देखोगे वाइड स्प्रेड पॉपुलिज्म हो गया। पॉपुलिज्म मतलब stage of being reduced to the poverty, poverty की स्टेज पे आ गए हो आप, ठीक है। आप ऐसा लग रहा है आपको कि गरीबी बढ़ रही है, ठीक है, जब पॉवर्टी प्लोरिफरेट हो रही है, गरीबी बढ़ रही है, तो वो पॉपुलिज्म कहलाएगा, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर्स के चलते फ्रांस के लोग ऐसा खुश नहीं है कि चलो बहुत गरीबी बढ़ रही है बहुत अच्छी बात है, फ्रांस के लोग परेशान हो गए, ठीक। तो इसको स्पेसिफिकली फ्रांस के पर्सपेक्टिव से हम पढ़ रहे हैं कि फ्रांस में रेवोल्यूशन से उन्होंने मोनार्क को कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क में तो ले आए थे 1830 में, लेकिन जब पॉवर्टी है ये सारी चीजें और बढ़ रही है तो 1848 आते आते क्या होता है कि लोग रिवॉल्ट कर देते हैं राजा के अगेंस्ट में। राजा बेचारा क्या करे, उसमें पॉपुलेशन बढ़ रही है तो राजा ने थोड़ी बढ़ाई है, लेकिन अब लोग तो राजा की कॉलर पकड़ेंगे, तो राजा के पास लोग पहुंच गए, लोगों ने रिवॉल्ट करा और इसके चलते Louis Philippe was left with no other option, rather Louis Philippe was found to flee, ठीक है, was forced to flee, found नहीं है, बहुत गलती करी है स्लाइड बनाने वालों ने, ठीक है। अब देखो क्या है, तो इसी के चलते क्या होता है कि लुई फिलिप जो थे, तो लुई फिलिप को अब छोड़ के जाना पड़ा क्या, अपना राज सिंहासन। अभी तक तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क भी थे, लेकिन उन्हें अब क्या करना पड़ा, अपना सिंहासन छोड़ के भागना पड़ा। आया ना, रिलेट करो, कहानी बनाओ। लुइस फिलिप को 1830 में तो हटाया गया, लेकिन जब सिचुएशन और बिगड़ी तो 1848 आते आते लुई फिलिप को छोड़ के ही जाना पड़ा। Louis Philippe was forced to flee, ठीक है, छोड़ के भागना पड़ा सिंहासन। और जब वो लुई फिलिप चले गए तो एक नेशनल असेंबली जो थी, तो नेशनल असेंबली ने अपने आप को क्या, रिपब्लिक प्रोक्लेम कर लिया, बोल दिया कि अब कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क भी नहीं है, अब हम फिर से रिपब्लिक बनेंगे। जो हम कब बने थे, 1789 में बने थे। 1789 के बाद में लेकिन बीच में बहुत सारी चीजें आई, बदलाव आ गए। क्या, नेशनल असेंबली बनती है तब वो रिपब्लिक बन जाते हैं, फिर जैकोबिन क्लब आ जाता है, नेपोलियन आ जाते हैं, डायरेक्टरी आ जाती है, फिर से ट्रीटी ऑफ वियना के बाद में क्या होता है, ट्रीटी ऑफ वियना के बाद में फिर से राजा को बिठा दिया जाता है, ठीक है। लेकिन 1830 में वो राजा को कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बना देते हैं। और अब वो राजा को हटा ही दिया, उन्होंने बोल दिया कि हम फिर से we are proclaiming our country to be Republic, ठीक है। अब यहाँ पे 1845 में revolt of weavers in Sicilia, तो ये क्या है, सिलिशिया, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कुछ नहीं होती है, सिंपल सी चीज है कि अब जो ये रिवॉल्ट था तो उस डायमेंशन को बता रहे कि रिवॉल्ट ऐसा नहीं कि सिर्फ राजा के अगेंस्ट भी था, जितनी भी एट्रोसिटीज थी, जितनी भी परेशानियां थी, हर चीज के अगेंस्ट में रिवॉल्ट था। यहाँ पे जो वीवर्स थे, तो वीवर्स को जो कॉन्ट्रैक्टर्स जो थे, तो कॉन्ट्रैक्टर्स क्या थे, एक्सप्लॉइट कर रहे थे एक तरह से, ठीक है, सही दाम नहीं देना, ये सारी चीजें। तो जब सही दाम नहीं मिल रहा है वीवर्स को, तो वीवर्स ने कॉन्ट्रैक्टर्स के अगेंस्ट में रिवॉल्ट कर दिया, तो उस इंसिडेंस को बताया गया रिवॉल्ट बाय the weavers, ठीक है, in the kingdom, in the province of Cilicia is known as revolt of weavers in Cilicia, ठीक है, ये हो गया। अब देखो, अब कहानी अब नया मोड़ ले लेती है। हम क्या देख रहे हैं, making of nationalism in Europe. तो यूरोप में एक समय ऐसा आ जाता है कि जब कंजर्वेटिव्स वापस पावर ले लेते हैं, लेकिन फिर से कमबैक कैसे करती हैं रेवोल्यूशनरी फोर्सेज, या फिर फिर से कंट्रीज इंडिपेंडेंस कैसे पाती है, तो उसमें एज ऑफ रेवोल्यूशन में हमने देखा कि फ्रांस के साथ चीजें स्टार्ट होती है, यहां फ्रांस पीक पे पहुंच गया। अब जो दूसरे नेशंस हैं वो भी तो क्या कह सकते हैं, आजाद हुए होंगे, उन्होंने भी क्या किया होगा, रिपब्लिक या फिर डेमोक्रेटिक सेटअप स्टैब्लिश किया होगा। तो दूसरे देश में जैसे अब हम यहां देखते हैं जर्मनी की कहानी, ठीक है। अब देखो ये चीज समझना, अभी तक मैंने जो आपको बताया तो उसमें फ्रांस पॉपुलर हंगर रिवॉल्ट, ठीक है, पॉपुलर रिवॉल्ट। अब हाँ एक चीज और, ये जो 1848 वाला हमने अभी रिवॉल्ट देखा, hunger hardship and popular revolt, तो ये क्या है, this revolt is by the poors, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि hunger hardship and popular revolt explain कीजिए, या फिर रिवॉल्ट ऑफ 1848, तो आपको यह ध्यान रखना है, अगर मिडिल क्लास रिवॉल्यूशन की बात की जाए, ठीक है, तो 1848 में यहां पे भी लिबरल्स के द्वारा एक रिवॉल्ट किया जाता है, ठीक है, मिडिल क्लास लिबरल्स के द्वारा। तो मिडिल क्लास लिबरल्स के द्वारा जो रिवॉल्ट किया गया है उसे इसमें एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, यह ध्यान रखना है। मिडिल क्लास लिबरल्स के द्वारा जो रिवॉल्ट किया है उसे इस सेक्शन में एक्सप्लेन किया है, 1848 the revolution of the liberals. तो the revolution of the liberals जो है, इसमें क्या होता है समझते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें यह होता है कि जो जर्मनी है, तो जर्मनी भी देखो, जर्मनी तो आज है, उस समय पे क्या था, प्रूशिया, ठीक है। तो प्रूशियन एम्पायर जो था, तो प्रूशियन एम्पायर में अलग अलग रूलर्स रूल कर रहे हैं। लोगों को ऐसा लगता था कि यार हमारा भी तो नेशन स्टेट होना चाहिए, हमें भी कुछ राइट्स होना चाहिए, ठीक है, हमारा राजा जो है तो हमारे हिसाब से चले, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से चले, हमारे हिसाब से यानी कॉन्स्टिट्यूशन बना दो, उस कॉन्स्टिट्यूशन को राजा फॉलो करते चलते रहे। तो ये सारी आशाएं जर्मनी के लोगों के अंदर भी जागी, ठीक है, स्वाभाविक है। अब क्या होता है, तो सिचुएशन बिफोर the revolt अगर देखी जाए तो सिचुएशन बिफोर the revolt अगर देखें तो सारी पावर राजा के पास होती थी, लेकिन अब क्योंकि मिडिल क्लास इमर्ज हो गई थी तो जो मिडिल क्लास थी वो लिबरलिज्म के आइडियाज से, सारी चीजें पढ़ी हमने, तो लिबरलिज्म के आइडियाज से वो मिडिल क्लास कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस थी, और उसके चलते रिवॉल्ट के पहले ये सिचुएशन थी कि हाँ लोगों ने तय कर लिया था कि हमें भी हमारे हाथ में क्या चाहिए, थोड़ी सी तो पावर चाहिए, राजा को कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से क्या कर दिया जाए, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क बना दिया जाए। तो अब contribution of liberal middle class, तो ये वही चीज है कि पूरा कंट्रीब्यूशन अगर रिवॉल्ट का दिया जाए या फिर कहा जाए कि जर्मनी को इंडिपेंडेंस दिलाने के लिए जो पहली लहर चली थी, तो उस पहली लहर में मिडिल क्लास का एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा, क्योंकि लिबरल मिडिल क्लास जो थी उन्होंने एक फ्रेमवर्क दिया, एक बेस प्रोवाइड करा, आइडियोलॉजिकल बेस। अब उस आइडियोलॉजी पे क्या होगा, उस आइडियोलॉजी पे ही आगे रिवॉल्ट की बात करेंगे। किसी भी चीज को करना है तो पहले तो आइडिया चाहिए ना आपको, ऐसा तो नहीं ना उठोगे और बस रिवॉल्ट कर दोगे। तो उस रिवॉल्ट के लिए जो आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क चाहिए था तो वो लिबरल मिडिल क्लास ने प्रोवाइड किया। और उसी के साथ साथ उन्होंने कोशिश भी करी है। कोशिश क्या करी, देखो कोशिश इन्होंने करी demands for the creation of a nation state on parliamentary principles. अब ये जो लिबरल मिडिल क्लास थे तो इसमें जो मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स थे, बिजनेसमैन थे, प्रॉस्परस आर्टिशियंस थे, ये सारे लोग मिलकर क्या करते हैं, सारे लोग बोलते हैं कि एक नेशन स्टेट बनाया जाए, राष्ट्र बनाया जाए एक, और वो राष्ट्र बनना चाहिए पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल्स पे। पार्लियामेंट की लाइन पे क्या किया जाए, एक नेशन स्टेट बनाया जाए, ठीक है। तो पार्लियामेंट की लाइन पे नेशन स्टेट बनाने के लिए Frankfurt parliament Saint Paul church में जो है वहां पे इकट्ठे होते हैं ये जर्मनी में, ठीक है। तो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट अभी हम आगे और पढ़ेंगे इस चीज को। तो सेंट पॉल चर्च, ठीक है, फ्रैंकफर्ट, वहां पे इकट्ठे होते हैं ये, और वहां पे ऑल जर्मन नेशनल असेंबली बनाते हैं। उसी के साथ साथ में एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं ये लोग, ठीक। एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के बाद में राजा के सामने प्रेजेंट करते हैं। राजा कौन? Frederick William IV। राजा के सामने कॉन्स्टिट्यूशन प्रेजेंट किया जाता है। लेकिन आप क्या सोच रहे हो कि राजा बस बैठे ही होगा कि आइए आप बोलोगे वैसा कर देंगे? राजा ने ऐसा नहीं किया। राजा ने क्या किया, राजा ने दूसरा मिलिट्री वगैरह का सपोर्ट लेके ये जो प्रोटेस्टर्स आए थे या फिर कह सकते हैं जो लिबरल मिडिल क्लास के मेंबर्स जो थे, जो जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन प्रेजेंट किया राजा के सामने, राजा ने उनकी पिटाई लगवाई और ये जो रेवोल्यूशन की फोर्सेस स्टार्ट हो रही थी, ठीक है, the revolution of the liberals, तो ये रेवोल्यूशन एक तरह से फेल हो गया। यहां से लोगों को क्या करना पड़ा, अपनी डिमांड को ड्रॉप करना पड़ा। क्यों? क्योंकि पहली बात तो ये मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स थे, इन्होंने वर्कर्स को अपने साथ जोड़ा नहीं, ठीक है, वर्कर्स को नहीं जोड़ा तो उसके चलते एक कह सकते हैं ब्रॉड मूवमेंट नहीं मिला, ठीक है, ब्रॉड बेस नहीं मिला मूवमेंट को। दूसरी चीज, राजा का सपोर्ट कर दिया आर्मी ने, आर्मी ने जब सपोर्ट कर दिया तो आर्मी आराम से सप्रेस कर देगी इन लोगों को, तो ये रेवोल्यूशन यहीं पे फेल हो गया, ठीक है। अब ये रेवोल्यूशन फेल तो हुआ है, इसको आगे और समझेंगे। देखो, the issue of extending political rights to women, इस रेवोल्यूशन में वुमेन का क्या पोजीशन था, एक क्वेश्चन यहां पे ये भी बन सकता है, ठीक है। What was the position of women in the revolution of liberals 1848? तो यहां पे वुमेन की ये पोजीशन थी कि वुमेन ने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया, ठीक है, तो पार्टिसिपेट तो किया लेकिन उनको रिकॉग्निशन नहीं मिली। जब आप उस इमेज को देखेंगे, आपकी बुक में जो इमेज दी है सेंट फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट की, तो वहां पे आप क्या देख रहे हो कि वुमेन पार्टिसिपेट करती है, ठीक है। ये जो मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स जाते हैं जब कॉन्स्टिट्यूशन प्रेजेंट करते हैं सेंट पॉल चर्च में, तो वहां पे वुमेन को सिर्फ एक स्पेक्टेटर की तरह, दर्शक की तरह खड़े होने का क्या मिला है, खड़े होने का अधिकार मिला है बस, बाकी उनका इससे ज्यादा कंट्रीब्यूशन को रिकॉग्नाइज नहीं किया। तो वुमेन का कंट्रीब्यूशन था बहुत, लेकिन रिकॉग्निशन नहीं मिला उन्हें, ठीक है। हाँ, एक सवाल ये आता है कि अब क्या ये रेवोल्यूशन को सच में फेलियर माना जाएगा? तो सच में फेलियर नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि इस रेवोल्यूशन के बाद में एक चीज तो समझ आ गई थी। क्या समझ आ गई थी? राजा को समझ आ गई थी एक चीज कि कुछ भी हो जाए, आज तो मैंने इन फोर्सेस को, जो रेवोल्यूशनरी फोर्सेस उन्हें सप्रेस कर दिया, कल को फिर आएंगे, मैं कब तक रोकूंगा, और आगे जाके वही चेंज आएगा। तो हम देखते हैं आगे जाके क्या चेंज आएगा।
और उसी के साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज कि जो चेंज आगे आएगा तो उसमें फैक्टर बदल जाएंगे। यहां मिडिल क्लास थी, वहां पे कोई और आएंगे, तो कौन है देखते हैं। तो अब यहां पे making of Germany and Italy, अब हम दोनों पर्सपेक्टिव से देखेंगे। दोनों पर्सपेक्टिव मतलब जर्मनी हमारा, जो मैंने अभी तक कहानी बताई आपको क्या, कि जर्मनी में एक बार रेवोल्यूशनरी फोर्सेस, मतलब मिडिल क्लास लिबरल्स के द्वारा, revolutionary forces is not the right term, middle class liberals के द्वारा जो प्रयास किया गया था, उन्होंने प्रयास किया, वो सफल नहीं हो पाए, ठीक है। फिर मैंने क्या कहा, लेकिन जर्मनी यूनिफाई तो होगा। अब जो आपका टॉपिक है, अब टॉपिक आता है making of Germany and Italy. तो उसमें क्या बुक में आपको क्या हेडिंग मिल रही है, Germany can army be the architect of nation. तो can army be the architect of nation में क्या बता रहे हैं कि जो मिडिल क्लास लिबरल्स के द्वारा एक बार प्रयास किया गया था वो फेल हो जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि फिर जर्मनी कभी यूनिफाइड नहीं हो पाता है, डेमोक्रेटिक कह सकते हैं जर्मनी नहीं बन पाता है। तो वो डेमोक्रेटिक जर्मनी जब बनता है तो कैसे बनता है, उस चीज को अब हम देखते हैं। तो nationalist sentiments were often mobilised by conservatives. समझना इस चीज को। हमने देखा कि जर्मनी में जो लिबरल मिडिल क्लास के जो लोग थे उन लोगों ने पूरे प्रयास किए, भरपूर प्रयास किए कि वो देश को क्या कर सकते हैं कि जो फ्रेडरिक विलियम फोर्थ था उसके सामने कॉन्स्टिट्यूशन प्रेजेंट किया उन्होंने, ताकि क्या कर सके, एक कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बना सके। फेल हो गए। लेकिन अब क्या होता है, तो अब यहां पे जिम्मा कौन उठाता है, ये जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स थे, they were often mobilised by conservatives. तो राजा के परिवार के लोग ही, कंजर्वेटिव्स जो थे, उन्हीं लोगों ने क्या किया, इन नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स को यूज करके कंट्री को यूनिफाई करने की कोशिश करी, ठीक है। तो जैसे जर्मनी और इटली में दोनों में यही केस था, पहले जर्मनी का समझते हैं। तो इसमें अब आपको यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी का अगर आंसर आता है तो आपको पूरी प्रोसेस, अगर आता है यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी अंदर ओटो वॉन बिस्मार्क, तो ये इतना लिखना है जो हमने यहां पे अभी स्टडी करेंगे हम। अगर आता है कि explain the whole incidence of the middle class liberal middle class revolution, जो लिबरल मिडिल क्लास थी जर्मनी में, उन लोगों ने जो एफर्ट्स लगाए थे, ठीक है, तो अगर उनका एफर्ट्स, उनके कंट्रीब्यूशन पूछे हैं, उसी के साथ साथ में ये भी पूछ लिया कि how Germany was unified, तो सारी चीजें एक साथ लिखना है। सिर्फ ओटो वॉन बिस्मार्क के अंडर में पूछा तो इतना ही लिखना है, या फिर failed attempt of liberal middle class to unify Germany आता है तो सिर्फ वो पुरानी वाली चीजें जो हमने यहां पे डिस्कस करी थी इतना लिखना है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब देखो क्या है, तो movement under Otto von Bismarck, Otto von Bismarck, ठीक है, तो chief minister of Germany Otto von Bismarck, तो इन्हें क्या किया जाता, अब इन्होंने जिम्मा संभाला जब उन्होंने देखा कि यार लिबरल मिडिल क्लास का जो रेवोल्यूशन था वो फेल हो गया, तो उन्होंने अपने सर पे सारी क्या ली, जिम्मेदारी ली। और उसके बाद में he fought 3 wars over 7 year। तो आजू बाजू की आर्मी को मिला के, ठीक है, चीफ मिनिस्टर ओटो वॉन बिस्मार्क ने क्या किया, जो अलग अलग जर्मन स्पीकिंग रीजन्स थे अलग अलग जर्मन स्पीकिंग रीजन से लोगों को अपने साथ जोड़ा, अपने साथ जोड़ के 7 साल तक 3 लड़ाइयां लड़ी, ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, फ्रांस के साथ में, और सबको पछाड़ दिया, ठीक है। सबको हराने के बाद में इन जनवरी 1871, ठीक है, तो जनवरी 1871 में William I was proclaimed as German emperor. और जर्मनी को अब उन्होंने क्या किया कि एक कंजर्वेटिव राजा के अंडर में एक यूनिफाइड जर्मनी, जो देख रहे थे हम कि जर्मनी यूनिफाइड नहीं था, अलग अलग एम्पायर थे, प्रूशियन एम्पायर, ठीक है, आजू बाजू के जो एम्पायर थे उनके अंडर में अलग अलग राजा रूल कर रहे थे। तो उन्होंने बोला नहीं, पूरा जर्मन स्पीकिंग एरिया एक जर्मनी बनेगा। तो ये नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स को यहाँ पे कंजर्वेटिव्स ने क्या किया, मोबिलाइज करके उन्होंने एक यूनिफाइड जर्मनी बना दिया। बन गया यूनिफाइड जर्मनी, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है। अब आपने जर्मनी तो बना लिया, विलियम वन जो है, कैसर विलियम वन, तो विलियम वन को राजा भी क्या करवा दिया, घोषित करवा दिया। Kaiser is the term used for emperors, ठीक है, इन जर्मनी। तो विलियम वन को राजा भी बना दिया, लेकिन अब यहाँ पे आपको नेशन बिल्डिंग भी तो करना पड़ेगी, मतलब आपको आपने देश आजाद करवाया, अभी देश देश नहीं बना है, तो uniform system of weight and measurement लिया है, ठीक है, एक क्या सेंट्रलाइज्ड जुडिशियल सिस्टम लिया है ताकि क्या रहे, लोगों को न्याय मिलता रहे, है ना समझ में। जिस तरह से फ्रांस में नेपोलियन ने हम देखा था मॉडर्नाइज करने की कोशिश करी थी, तो वैसे मॉडर्नाइजिंग एफर्ट्स लगाए गए थे जर्मनी में भी, और इन सारी चीजों पे काम करने के बाद जर्मनी एक यूनिफाइड कंट्री बना। तो मेकिंग ऑफ जर्मनी हो गया। मेकिंग ऑफ इटली में अगर देखें हम, तो इटली क्या है, ठीक है, सांबार वाली इडली नहीं है यहाँ पे, इटली, ठीक है, तो इटालियन का जो इटली है वो अलग अलग प्रोनाउंसिएशन है। अब जैसे अगर आप इटली के कह सकते हैं पॉलिटिकल मैप को देखोगे तो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा, यहाँ पे भी एक प्रोविंस है, यहाँ पे भी एक प्रोविंस है, ठीक है। तो यहाँ पे रूल जो होता था तो रूल कुछ इस तरह से था कि सार्दिनिया पिडिमोंट, ये वाला जो एरिया है, यहाँ पे इटालियन प्रिंसली हाउस का रूल था, मतलब विक्टर एमानुएल II जो यहाँ के राजा थे, जिनका सच में हक था कि हाँ वो पूरी इटली के ऊपर रूल करे, तो वो सिर्फ एक कोने तक सीमित थे, सार्दिनिया पिडिमोंट, ये सार्दिनिया पिडिमोंट के एरिया तक। बाकी नॉर्थ में जो ऑस्ट्रियन एम्पायर था, ऑस्ट्रियन हैम्सबर्ग एम्पायर, तो ऑस्ट्रियन हैम्सबर्ग एम्पायर नॉर्थ में रूल करता था, ठीक है। साउथ में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बर्बन डायनेस्टी ऑफ स्पेन, आपकी बुक में लिखा है वैसे सारा, ठीक है। तो साउथ में कौन रूल करता था इटली पे, बर्बन डायनेस्टी ऑफ स्पेन। तो इटली में रूल इस तरह से क्या है, अलग अलग लोगों का था और बटा हुआ रूल था, ठीक है। तो जो वहां के नेटिव्स थे, जो कह सकते हैं नेटिव रूलर थे, जो क्लेम करते थे कि इटली मेरा है, उनका सिर्फ एक आइलैंड पे ही रूल था, सार्दिनिया पिडमोंट का। अब क्या है, यूनिफाई करने की बात चलती थी, सारे लोग इटालियन लैंग्वेज बोलते थे, उनका कल्चर एक था, तो बात की जाती थी कि जैसे गुजिपी मजीनी हमने देखा तो he was an Italian, ठीक है। तो वो क्या, उनका आइडिया क्या था गुजिपी मजीनी का, ध्यान करो हमने अभी पढ़ा था, तो गुजिपी मजीनी का आइडिया था ना कि God has intended nations to be natural unit of mankind. तो उनके आइडिया के हिसाब से ये पूरा का पूरा नेशन जो है तो it should be a natural unit of mankind, ठीक है। पूरा का पूरा देश एक यूनिट होना चाहिए, एक देश होना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ के लोगों का कल्चर लैंग्वेज एक है। उन्होंने प्रयास किए, क्या प्रयास किए उन्होंने, तो जैसे हमने देखा कि 1831 वगैरह में उस टाइम पर उन्होंने सीक्रेट सोसाइटीज बनाई और कोशिश करी कि यूनिफाई किया जा सके, लेकिन ही फेल्ड। अब वो जब फेल हो जाते हैं गुजिपी मजीनी, तो ये इतना कंट्रीब्यूशन है। चार नाम मैंने इसलिए लिखे हैं क्योंकि अगर आता है आपको क्वेश्चन तो आपको रोल Who were the prominent personalities in the unification of Italy, तो ये चार प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज थी। या फिर पूरा नैरेटिव एक्सप्लेन करना है तो पूरा नैरेटिव आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। गुजिपी मजीनी ने शुरुआत में प्रयास किया लेकिन वो फेल हो जाते हैं। Then the whole mantle goes over the shoulder of Victor Emmanuel II। अब पूरी जिम्मेदारी विक्टर एमानुएल II के ऊपर आ गई है। विक्टर एमानुएल II के ऊपर जब पूरी जिम्मेदारी आती है तो पूरी जिम्मेदारी उनके ऊपर कैसे आती है विक्टर एमानुएल II के ऊपर? विक्टर एमानुएल II क्योंकि वो यहाँ के कह सकते हैं प्रिंसली हाउस के जो एक रूलर थे, तो उन्होंने सोचा कि यार मेरे अंडर में पूरी इटली को क्या कर लूं मैं, यूनिफाई कर लूं तो सही रहेगा, ठीक है। तो उन्होंने अब राजा है ना, राजा आपने अधिकतर देखा होगा तो वो क्या है, सेकेंडरी रोल प्ले करते हैं। Secondary role in the sense वो किसी को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी डेलीगेट कर देते हैं। राजा ने क्या बोला, चीफ मिनिस्टर जो थे उन्होंने देखा कि यार जर्मनी में चीफ मिनिस्टर ने धूम मचा दी है ओटोवन बिस्मार्क ने, तो शायद मेरा चीफ मिनिस्टर भी कुछ कर जाए। तो चीफ मिनिस्टर कैवियोर को उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, बोला जाओ कैवियोर क्या करो, पूरे इटली को यूनिफाई करवाना है। अब कैवियोर जो थे ना, तो कैवियोर के संबंध थे वो इटली के चीफ मिनिस्टर, लेकिन संबंध उनके जो रिलेशन थे तो वो फ्रांस से बहुत अच्छे थे, ठीक है। तो उन्होंने फ्रांस की मदद ली, ठीक है। यहाँ जैसे फ्रांस है मान लो, यहाँ ऑस्ट्रियन एम्पायर था ये, तो उन्होंने फ्रांस की मदद ली। फ्रांस की मदद लेने के बाद में उन्होंने क्या किया, फ्रांस की मदद लेने के बाद में उन्होंने ये जो एम्पायर था यहाँ पे, मैंने कहा था कि नॉर्थ में ऑस्ट्रियन एम्पायर, हैम्सबर्ग एम्पायर जो है, तो ऑस्ट्रियन हैम्सबर्ग एम्पायर जो रूल कर रहा था नॉर्थ में, उस ऑस्ट्रियन हैम्सबर्ग एम्पायर को हरा दिया। किसने हरवाया? उस ऑस्ट्रियन हैम्सबर्ग एम्पायर को चीफ मिनिस्टर कैवियोर ने हराया, ठीक है। तो उनके रिलेशन फ्रांस से अच्छे थे, फ्रांस से मदद लेके उन्होंने नॉर्थ को आजाद करवा दिया। अब देखो, अब इटली का नॉर्थ और क्या कहते हैं जो प्रिंसली हाउस जहां पे रूल कर रहे थे, मतलब विक्टर एमेनुअल जहां पे रूल कर रहे थे, सार्दिनिया पेडिमोंट, तो ये दोनों एरिया एक साथ हो गए। अब बुक में सेंट्रल के बारे में कुछ नहीं दिया है। Central area which was being ruled by pope, ठीक है। तो सेंट्रल एरिया जो पोप के द्वारा रूल किया जा रहा था, इसे कौन आजाद करवाता है? तो इसे आजाद करवाने के लिए लड़ने की जरूरत नहीं पड़ी थी। क्यों लड़ने की जरूरत नहीं पड़ी थी? क्योंकि यहां पे पोप ने अपनी कह सकते पावर खुद डेलीगेट कर दी थी राजा को। उन्हें देखा कि यार नॉर्थ तो जीत ले गए, अब साउथ भी जीतेंगे, ठीक है। तो सेंट्रल का बुक में नहीं दिया, लेकिन मैं बता रहा हूं आपको कि आपको लिखना भी नहीं है, जरूरी नहीं है। आप लिख दो कि नॉर्थ को आजाद करवाया किसने, चीफ मिनिस्टर कैवियोर ने। सार्दिनिया पेडिमोंट पे पहले से ही रूल था। उसके बाद में जो साउथ का पार्ट था, तो साउथ का पार्ट जहां पे बॉर्बन डायनेस्टी, ठीक है, बॉर्बन डायनेस्टी ऑफ स्पेन, तो स्पेन के बॉर्बन डायनेस्टी के राजा जो रूल कर रहे थे साउथ में, उनसे लड़ाई कौन लड़ता है? उनसे लड़ाई लड़ता है ये योद्धा, कौन? गुजिपी गैरीबाल्डी, ठीक है। तो गुजिपी गैरीबाल्डी को रिस्पॉन्सिबिलिटी जाती है, तो वो वहां के लोकल पीजेंट्स वगैरह को अपने साथ जोड़ते हैं। अपने साथ जोड़ने के बाद में वो आर्म्ड रिबेलियन, ठीक है, लड़ाई लड़ते हैं। लड़ाई लड़ने के बाद में स्पेन के जो बॉर्बन डायनेस्टी रूल कर रही थी इटली के सदर्न पार्ट में, किंगडम ऑफ टू सिसिलीज, ये किंगडम ऑफ टू सिसिलीज कही जाती है, तो इस किंगडम ऑफ टू सिसिलीज में से उनको भगा दिया, ठीक है, बर्बन डायनेस्टी जो स्पेन की थी। अब देखोगे आप पूरा पार्ट हो गया किसका, अब पूरा पार्ट हो गया विक्टर एमानुएल का। तो इस तरह से विक्टर एमानुएल ने पूरा पार्ट, तो अगर जैसे हैम्सबर्ग एम्पायर जो था, तो आप देखेंगे 1859 में हैम्सबर्ग एम्पायर ने हैम्सबर्ग एम्पायर को हरा दिया, ठीक है। उसके बाद में जो साउथ वाला पार्ट था, तो साउथ वाला पार्ट 1861 में, तो 1861 में इस तरह से प्रोक्लेम करवा दिया। क्या प्रोक्लेम कर दिया कि आज से यूनिफाइड इटली का राजा कौन होगा, आज से यूनिफाइड इटली का राजा होगा विक्टर इमानुएल II। तो ये इटालियन यूनिफिकेशन हो गई, इटली इस तरह से यूनिफाइड होता है, ठीक है। ये कहानी के फॉर्म में मैंने आपको बता दी है। तो यहाँ पे एक चीज और दी आपकी बुक में कि लोगों के अंदर अवेयरनेस उतनी ज्यादा नहीं थी। आजाद होगा इटली, लेकिन लोगों को ऐसा लगता था इटली को ही है, जैसे बात करते थे कि हम भारत को आजाद करवाएंगे, भारत माता को आजाद करवाएंगे। हो सकता है छोटा बच्चा क्या सोच ले कि भारत माता हो सकता है किसी की कुछ मदर हो। तो उसी तरह से जब ला इटालिया का जो आइडिया दिया गया था मदरलैंड इटली, ठीक है, तो उन्हें ऐसा लगता था कि इटली कौन है, विक्टर इमैनुअल की वाइफ है। तो लोगों के अंदर वही वाली बात है कि आपने देश आजाद करवा लिया, देश बनाना जरूरी है, फिर प्रोसेस की गई होगी सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस को डेवलप करने की, ठीक है। अब आगे और अगर देखते हैं तो देखो हम यही, अगर आप इस चीज को समझोगे चैप्टर को, rise of nationalism in Europe, तो हमने पहले तो देख लिया सिचुएशन क्या थी यूरोप में, कंजर्वेटिव्स वगैरह के पास पावर था, ठीक है, फ्रांस से नेशनलिज्म होता है, एक बार लहर को दबा दिया जाता, सप्रेस कर दिया जाता, फिर से आवाजें उठना चालू होती है, और जब फिर से आवाजें उठना चालू होती है तो उसमें धीरे धीरे एक एक कंट्री आजाद होता जाता है। बेल्जियम को देखा हमने, Greek war of independence, treaty of Constantinople, ठीक है, फिर जर्मनी के साथ कैसे आजादी मिलती जर्मनी को, वो देख लिया हमने, ठीक है, जर्मनी के बाद में इटली देख लिया। अब ब्रिटेन, तो ब्रिटेन का बुक क्या दिया heading, the strange case of Britain. Britain में स्ट्रेंज केस क्यों कहा गया और कैसे, ये सारी चीजें बताता हूं मैं आपको। देखो हमने क्या देखा कि इटली और जर्मनी में क्या हो रहा है, फ्रांस में क्या हो रहा है, लोग नेशनलिज्म के लिए लड़ रहे हैं। नेशनलिस्ट फोर्सेस जब स्टार्ट होती है, एक साथ इकट्ठे होते हैं, वो राजा से लड़ रहे हैं, ठीक है, किसी ना किसी से लड़ रहे हैं, और लड़ने के बाद में वो आजादी पा रहे हैं, या फिर कह सकते हैं कि नेशनलिज्म की जो फोर्सेज है वो स्ट्रांग होती है लड़ाई के बाद में। लेकिन ब्रिटेन का जो केस है, ठीक है, it is somewhat strange in what manner, वो मैं बताता हूं। तो ब्रिटेन का केस स्ट्रेंज ऐसे है कि सबसे पहली तो चीज क्या है, यहाँ पे ज्यादा ब्लडशेड देखने को नहीं मिला, मतलब ज्यादा खून खराबा नहीं हुआ है, ठीक है, और ज्यादा कह सकते हैं कि जब ज्यादा लड़ाई वड़ाई नहीं हुई है तो उस तरह से ये एक अलग केस हो गया, मतलब पीसफुली या फिर कह सकते हैं ग्रेजुअली धीरे धीरे नेशनलिज्म स्ट्रांग होते चले गया, और ब्रिटेन जो आज हम ब्रिटेन देखते हैं वो ब्रिटेन बन गया। तो उस सेंस में स्ट्रेंज केस कहा गया है ब्रिटेन का, ठीक है। हाउ, वो मैं समझाता हूं। देखो सबसे पहले चीज क्या है, तो जो ब्रिटिश आइल्स हैं, ब्रिटिश आइल्स मतलब क्या है, तो आप जो ब्रिटेन देखते हैं ना मैप पे, इस चीज को मैंने जो हमारा स्पेसिफिक वीडियो लेक्चर है ना टॉपिक वाइज जो हमने पढ़ा है उसमें बहुत अच्छे से बताया। और ठीक, तो जैसे आप अगर ब्रिटेन देखोगे तो ये मान लो ये ब्रिटेन देख लिया हमने, ठीक है, ये ब्रिटेन हो गया। तो अब ब्रिटेन में क्या है, ब्रिटेन में ये जो ब्रिटिश आइल्स है तो यहाँ पे अलग अलग आइलैंड ग्रुप्स थे या फिर अलग अलग एथनिक ग्रुप्स थे। ये पूरे आइलैंड पे अलग अलग एथनिक ग्रुप रहते थे, जैसे यहाँ आयरिश रहते हैं, ठीक है, फिर इंग्लिश रहते थे सेंट्रल में, इंग्लिश, स्कॉटिश, वेलिश। तो स्कॉटिश स्कॉटलैंड वाले जो आज स्कॉटलैंड है ना, आयरिश आयरलैंड वाले, वेलिश मतलब यहाँ पे जो वेल्स वाला एरिया है। तो ऐसे इस तरह से क्या है, अलग अलग एथनिक ग्रुप रहते थे ब्रिटिश आइल्स पे। ब्रिटिश आइल्स पे अलग अलग एथनिक ग्रुप रहते हैं। अब ये जो अलग अलग एथनिक ग्रुप थे ना, तो सब आदिवासियों की तरह अपने अपने एरियाज में रहते थे। लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया कि इंग्लिश जो एथनिक ग्रुप है, ठीक है, जो इंग्लिश बोलने वाला जो एथनिक ग्रुप था, तो वो इंग्लिश एथनिक ग्रुप क्या होने लगा, बढ़ने लगा। Growth of English, growth of English मतलब लैंग्वेज से कंफ्यूज मत करना, एथनिक ग्रुप थे उनकी लैंग्वेज ये थी, ठीक है, मतलब एक कह सकते हैं लोग हैं, एक कस्बा है, उस कस्बे में ये भाषा बोलने जा रही थी, तो उन्हें इंग्लिश ही कहा। जैसे हम कभी कभी कहते हैं ना ये हिंद लोग हैं ये, ठीक है, तो हिंदी लोग मतलब क्या है कि इंडिया के लोग। वैसे ही जो इंग्लिश इंग्लैंड वाला जो पार्ट है, तो इंग्लैंड में जो लोग रहते थे, जो ग्रुप रहता था एथनिक ग्रुप, उसकी ग्रोथ हो रही थी। कहां से हो रही थी ग्रोथ? बॉर्नविटा पी लिया था या कॉम्प्लेन पी लिया था। ग्रोथ ऐसे हो रही थी कि उन लोगों ने ट्रेड करना स्टार्ट किया। ट्रेड करते थे वो लोग, ट्रेड करते थे, खूब पैसा कमाते थे। पैसा कमाते थे तो पैसे से क्या होता है, पावर आती है, दिखती बात है। तो इस तरह से उनकी ग्रोथ हो रही थी। अब जब उनकी ग्रोथ हुई तो उन्होंने क्या सोचा कि यार किंगडम भी तो होना चाहिए, ठीक है। अब दिखती बात है कि आपके पास पैसा आएगा, बहुत बड़े आदमी बन जाओगे तो आप बोलोगे घर हो मेरे पास, प्रॉपर्टी हो। तो वही चीज उन्होंने बोला कि अपनी इतने से एरिया में, इंग्लैंड वाले एरिया में हम क्या है, कंसेंट्रिक है, ठीक है, तो हमें एक्सपेंड भी तो करना होगा। तो फिर क्या करा, इंग्लिश ने धीरे धीरे अपने एक्सपेंशन को स्टार्ट करा। अब सबसे पहली बात तो ये आती है कि वहां के राजा ने कैसे पावर छोड़ी। तो वही वाली बात, जर्मनी और इटली में हमने क्या देखा कि राजाओं से लड़ना पड़ा, ठीक है, फ्रांस में राजा से लड़ना पड़ा, लेकिन यहां पे English parliament in 1668 nation state, तो वहां पे क्या होता है कि इंग्लिश पार्लियामेंट ने खुद पावर ले ली, किससे, वहां के राजा से। इंग्लिश पार्लियामेंट ने बोल दिया कि नहीं नहीं पावर दे दो आप हमें, ठीक है, और राजा को पावर अपनी क्या करना पड़ी, स्टेप डाउन करना पड़ी, राजा को अपनी पावर नीचे डाइल्यूट करना पड़ी। तो 1688 में नेशन स्टेट के जो कंसेप्ट थे वो यहाँ पे बन गया, ठीक है। तो इंग्लिश पार्लियामेंट नेशन स्टेट में कन्वर्ट हो गई। फिर एक्ट ऑफ यूनियन 1707 में पास होती है। अब ये जो 1707 में एक्ट ऑफ यूनियन पास होती है, किसके बीच में, स्कॉटलैंड एंड इंग्लैंड, तो United Kingdom of Great Britain बनाया जाता है। आया ना समझ में? तो जो एक्ट ऑफ यूनियन साइन होता है 1707 में, इसके बाद में स्कॉटलैंड और इंग्लैंड ये दोनों मिलकर United Kingdom of Great Britain बनाते हैं। तो यहाँ पे इंग्लैंड वालों ने क्या किया, पहले तो अपने यहाँ पे पावर ले ली पार्लियामेंट के पास में, डेमोक्रेटिक बना लिया इंग्लैंड को। फिर इंग्लैंड ने किसके साथ, स्कॉटलैंड के साथ में एक संधि कर ली एक्ट ऑफ यूनियन 1707 में। तो अब इंग्लैंड और स्कॉटलैंड ये दोनों मिलकर क्या बनाने लगे, United Kingdom of Great Britain. फिर क्या होता है, incorporation of Ireland in United Kingdom in 1801। तो फिर 1801 में एक और एक्ट साइन किया जाता है जिसके चलते आयरलैंड जो है तो आयरलैंड को जोड़ लिया जाता है, किसके साथ, आयरलैंड को जोड़ लिया जाता है इंग्लैंड के साथ में। तो ये फिर ब्रिटेन बनाएंगे अभी, ठीक है। अब तुम बोलोगे वेल्स वाला एरिया कहां चलेगा, तो वेल्स वाला एरिया भी इसी तरह से इनकॉर्पोरेट हो गया था पीसफुली। अब यहाँ पे दिक्कत कहां जाती है, देखो दिक्कत थोड़ी सी आयरलैंड के साथ में जाती है कि आयरलैंड में कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट वाला चक्कर है यहाँ पे जो हमने सिविक्स में भी पढ़ा है। ब्रिटेन जो इंग्लैंड वाला पार्ट है, तो इंग्लैंड वाले पार्ट में United Kingdom of Great Britain जो, तो यहाँ पे प्रोटेस्टेंट्स मेजोरिटी में, और वो प्रोटेस्टेंट्स किसे सपोर्ट करते थे? आयरलैंड के प्रोटेस्टेंट को सपोर्ट करते थे, जो कि नॉर्थ में ज्यादा है, ठीक है। तो आयरलैंड के प्रोटेस्टेंट को सपोर्ट करते थे कि प्रोटेस्टेंट आके हमारे साथ क्या हो जाए, मिल जाए। अब वो प्रोटेस्टेंट को हमारे साथ जोड़ना चाहते थे। कहाँ के प्रोटेस्टेंट? ब्रिटेन के, United Kingdom of Great Britain के प्रोटेस्टेंट। तो उसके चलते वो आयरलैंड के कुछ लोग जो थे, जो कैथोलिक्स थे आयरलैंड के, तो आयरलैंड के कैथोलिक्स क्या करते रहते थे, रिटेलिएट करते थे, बोलते थे नहीं नहीं हम मिलने नहीं देंगे। तो इसीलिए एक बार क्या होता है कि जैसे आयरलैंड के एक leader Tone Wolfe and his Irishman, तो वो जब प्रयास करते हैं, क्या वो प्रयास करते हैं कि मिलने से रोका जाए, ये जो कह सकते हैं यूनिफिकेशन हो रहा है आयरलैंड और किसका, great United Kingdom of Great Britain, कैसे रोका जाए, तो वो कोशिश करते हैं। But with the failed attempt of Tone Wolfe, नहीं वुल्फ टोन, ठीक है, with the failed attempt of Wolfe Tone in 1798, हाँ 1798 में वो कोशिश करते हैं, लेकिन वो फेल हो जाते हैं। और वो फेल होने के बाद में फिर जो आयरलैंड था उसे भी इंटीग्रेट कर लिया जाता है United Kingdom of Great Britain की तरह। और इस तरह से एक्ट ऑफ यूनियन साइन करने के बाद में ग्रेट ब्रिटेन जो अलग अलग ब्रिटिश आइल्स थे वो सारे मिलके ब्रिटेन बनता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, वही वाली बात है, देश आजाद करवा लिया आपने, अलग अलग टेरिटरीज जोड़ रही है। अब अलग अलग टेरिटरीज जोड़ ली, लेकिन आप वहां पे लोगों के अंदर कैसे इन्फ्यूज करोगे सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस? तो लोगों के अंदर sense of collective belongingness infuse करने के लिए, ठीक है, forging a new British nation, British flag Union Jack, तो ऐसे सिंबल्स, यूनियन जैक जो उनका फ्लैग है ब्रिटिश फ्लैग, वो लाया गया, ठीक है। National anthem God save our noble king, ये नेशनल एंथम कंपोज किया गया ताकि क्या किया जा सके, लोगों के अंदर सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस या फिर कह सकते हैं कि देश वाली भावनाओं को डाला जा सके। अब देखो हमने क्या किया अभी तक, यहां तक हमने सारे यूनिफिकेशन देख लिए, यूनिफिकेशन देख लिए अलग अलग। अब क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं specific, explain the unification of Germany, explain the unification of Italy, ठीक है, explain the unification of Britain. तो हमने यूनिफिकेशन तो समझ लिया है, अब हमें समझना यह भी चीजें हैं कि इन यूनिफिकेशन में जैसे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे देश आजाद करवाए से देश नहीं बनाना, देश को बनाया कैसे गए, तो सिंबल्स या फिर कह सकते हैं क्या जो विजुअलाइज किया गया नेशन को, ठीक है, विजुअलाइजिंग the nation, आपने देश को विजुअलाइज दिखाया कैसे, डिपिक्ट कैसे किया, आया ना समझ में कि आप टेरिटरी को ऐसा नहीं बोल दोगे कि ये तुम्हारी माता है, ठीक है, आपको उसके अंदर वो सेंटिमेंट जोड़ना पड़ेगा, सेंटिमेंट ऐसे जोड़ना पड़ेगा कि इंसान को लगे कि हाँ ये मिट्टी जो है मेरी माँ है, ठीक है। तो वो कैसे किया गया विजुअलाइजिंग the nation, तो पर्सोनिफाइंग the nation how, ये भी सवाल आता है। सबसे पहले देशों को पर्सोनिफाई करना स्टार्ट कर दिया। पर्सोनिफाई करना मतलब कि ये देश सिर्फ देश नहीं है, मिट्टी कंकड़ का टुकड़ा नहीं है, ठीक है, जंगल पहाड़ पेड़ पौधे पानी नहीं है देश। देश क्या है? देश एक विचार है, एक विचार है, एक विचार के साथ उन्होंने क्या बोल दिया कि देश एक इंसान है। तो इस तरह से पर्सोनिफाई, जैसे हम क्या बोलते हैं भारत माता, ये शब्द सुन के क्या लगता है हमें कि नहीं नहीं एक अतुल्य या फिर कह सकते हो एक पूजनीय व्यक्ति से आपने क्या कर दिया, उसको जोड़ दिया है उस सेंटिमेंट को कि देश सिर्फ पत्थर मिट्टी पहाड़ वो नहीं है, वो एक क्या है, माँ है, एक भारत माता है। तो वैसे उन्होंने पर्सोनिफाई करना स्टार्ट किया, personifying the nation. How personify कैसे करने लगे, तो with the help of female allegory. Female allegory की मदद से पर्सोनिफिकेशन स्टार्ट हुआ। एलेगरी मतलब क्या है कि यूजुअली जब आप एक फीमेल फिगर के साथ में क्या करते हो, फीमेल फिगर को कुछ हीरोइक क्वालिटीज एट्रीब्यूट कर देते हो। जैसे हम एग्जांपल, मैं आपको भारत माता का एग्जांपल इसलिए दे रहा हूं ताकि रिलेटेबल रहे। तो हम कैसे कर देते हैं, एलेगरी हमने बना दी कि इंडिया की एलेगरी क्या है, भारत माता है। हमने बता दिया भारत माता तो एक इमेज होगी जिनका सिर जो होगा तो कश्मीर में होगा, उसके बाद में उनके हाथ में क्या होगा, झंडा होगा, शेर पर बैठी होंगी। तो हम इस तरह से उनको हीरोइक क्वालिटीज एट्रीब्यूट करते हैं और पर्सोनिफाई करने की कोशिश करते हैं। तो वही चीज यहाँ पे होती है with the help of female allegory. तो आपने फीमेल एलेगरी की मदद से क्या किया, उन्हें पर्सोनिफाई किया और पर्सोनिफिकेशन ऐसे स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये फीमेल एलेगरी जैसे कहां कहां बनाई गई है, 1 मार्क्स में ये क्वेश्चन। तो फ्रांस की फीमेल एलेगरी मैरियन, ठीक है, तो फ्रांस की फीमेल एलेगरी मैरियन, तो उनको सारी क्वालिटीज एट्रीब्यूट कर दी उन्होंने, लिबर्टी, इक्वालिटी, जस्टिस, ये सारी चीजें, ठीक है। जर्मनी, तो जर्मनी की फीमेल एलेगरी जर्मेनिया, ये जर्मेनिया। तो देखो अब ये जैसे सिंबल्स है ना, तो वही विजुअलाइजिंग the nation में और भी सिंबल्स के भी हम वो पढ़ेंगे। तो जर्मनी में उन्होंने जर्मेनिया, जैसे इंडिया में भारत माता, तो वैसे उन्होंने क्या फीमेल एलेगरी बनाई अपने अपने देशों में, ताकि वो इन्फ्यूज कर सके लोगों के अंदर एक नेशनहुड वाली फीलिंग। सिंबल्स को यूज किया गया, सिंबल्स ध्यान रखना 1 मार्क्स में। जैसे यहाँ पे हम देखेंगे तो ब्रोकन चेन मतलब बीइंग फ्रीड, आजाद जो हो गया उसके लिए ब्रोकन चेन का यूज की गई थी, जैसे ब्रोकन चेन देखो आप यहाँ पे, ठीक है। फिर अगली चीज क्या है, breastplate with eagle, symbol of German empire strength. तो ये ब्रीस्ट प्लेट विथ ईगल, जैसे अगर आप यहां देखोगे तो ये जर्मेनिया ने पहन के रखी अपने चेस्ट पे, ठीक है, तो वो स्ट्रेंथ बताती, जर्मन पावर बताती। Crown of oak leaf, heroism, तो ये ओक लीव का जो क्राउन है, ये रहा ओक लीव्स का ये जो क्राउन है, तो क्राउन सिर पे ही पहनेंगे ना, तो वो क्या बताता है, वो हीरोइज्म बताता है। सॉर्ड, रेडीनेस टू फाइट, तलवार है मतलब क्या है, बस तैयार है लड़ने के लिए। फिर उसके बाद में olive branch around the sword, अब ये ऑलिव ब्रांच लगा दिए कहां, सॉर्ड के आजू बाजू में, तो olive branch around the sword मतलब ये क्या है कि विलिंगनेस टू मेक पीस, तलवार है, हम लड़ने के लिए तैयार हैं, उसी के साथ साथ में शांति भी के लिए भी तैयार हैं हम, दोनों चीजें जैसा आप चाहें। ऑलिव ब्रांच हो गया। Red black and gold colour, तो जैसे अब हमारे यहाँ क्या है, हम अगर सेफ्रन व्हाइट और ग्रीन कलर कहीं देख लेते हैं तो क्या हो जाता है, मैसेज क्लियर हो जाता है कि भैया ये नेशनल फ्लैग के कलर है और ये नेशनलिज्म की फीलिंग को स्ट्रॉन्ग किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए क्या होता है, रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे जब आता है तो आप देखोगे फ्रेंड्स हैं, तीन दोस्त हैं, चिंटू मिंटू पिंटू, तो वो गाड़ी पे बैठ रहे हैं, तो एक ने क्या कर लिया, एक ने पूरा सेफ्रन कपड़े पहन लिए, एक ने व्हाइट और एक ने ग्रीन। तो इस तरह से अगर आप कलर देखोगे तो आपके माइंड में सबसे पहले क्या आइडिया आएगा, आपके माइंड में सबसे पहले आइडिया यही आएगा कि हाँ वो एक मैसेज दे रहे हैं। वही चीज यहाँ पे की गई है, हम विजुअलाइज कर लेते हैं कि यार देश या देश से जुड़ी हुई भावनाओं को दर्शाया जा रहा है ना, वही हो रहा है यहाँ पे, ठीक है।
फिर क्या होता है, तो जैसे ब्लैक रेड और गोल्ड देखोगे तो ये ट्राई कलर उनका नेशनल कलर हो गया, नेशनल फ्लैग के कलर हो गए, कहां के, जर्मनी के, ठीक है। आगे क्या है, रेज ऑफ राइजिंग सन। अब जैसे बिगिनिंग ऑफ न्यू एरा, हम सूरज को अधिकतर किस चीज से जोड़ते हैं, सुबह से, कि हाँ सूरज जब निकलेगा तब सुबह होगा। तो जैसे आप पीछे से देखोगे आप तो रेज ऑफ राइजिंग सन, सूर्य के प्रकाश किरणें आ रही है बाहर पीछे से, तो वो क्या बताती है, वो बताती है क्या एक नया दौर प्रारंभ होने वाला है, ठीक है, स्टार्ट ऑफ या फिर beginning of a new era, clear है। तो ये कुछ एफर्ट्स डाले गए। हमने यूनिफिकेशन देखा कि लड़ लड़ के सब आजाद तो हो गए, लेकिन आजाद होने के बाद देश को देश कैसे बनाया, तो इन सारे सिंबल्स, फीमेल एलेगरीज, नेशन को पर्सोनिफाई करके इन सारी चीजों की मदद से देश को देश बनाया गया। आगे क्या है, लास्ट टॉपिक जो है आपका नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म। सबसे पहले मीनिंग समझेंगे हम, ठीक है। सबसे पहले इन दोनों, ये इंपॉर्टेंट चीज है, इस पे से एक क्वेश्चन बनना तय है, 5 नंबर में फंस जाता है बाल्कन्स वाला क्वेश्चन, तो समझ लो इसे अच्छे से। नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म, ये क्या बोल रहे हैं, नेशनलिज्म का मतलब ये होता है राष्ट्र भाव, या फिर कह सकते हैं कि राष्ट्र के प्रति जो लोगों की एक भावनाएं बढ़ते चली जाती है ना, तो वो नेशनलिज्म हो गया, नेशनहुड, नेशन से जुड़ा हुआ, ठीक है, राष्ट्रीयता, तो ये नेशनलिज्म। और इंपीरियलिज्म क्या हो गया, इंपीरियलिज्म में आप नेशनलिज्म से एक स्टेप ऊपर चले गए। एक एग्जांपल देता हूं, उससे सही में अच्छे से रिलेट होगा। हर इंसान अपने बच्चे से प्यार करता है, हर पेरेंट्स, ठीक है, हर पेरेंट्स अपने बच्चे से प्यार करते हैं, मतलब वो उनका नेशनलिज्म हो गया, ऐसे समझो, मतलब सबको अपने अपने बच्चे प्यारे होते हैं, जैसे सबको अपना अपना देश प्यारा होता है, तो वो नेशनलिज्म हो गया। लेकिन जब अगर हम ये बोलने लगे कि मेरा ही देश अच्छा है, दूसरों का देश खराब है, मतलब अगर हम ऐसा बोलने लगे इंपीरियलिज्म में कि क्या बोलेंगे पेरेंट्स कि मेरा बच्चा अच्छा है बाकी दूसरों के बच्चे खराब है, मेरा बच्चा सबसे अच्छा है, वो इंपीरियलिज्म हो जाता है, इंपीरियलिस्ट टेंडेंसीज। तो क्या होता है कि धीरे धीरे जब ये देश आजाद हो गए नेशनलिज्म की फोर्सेस से, जर्मनी भी आजाद, इटली भी आजाद, ठीक है, फ्रांस भी आजाद है, ब्रिटेन भी आजाद है, सब एक नेशन बन गए, एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कंट्री बन गई है। तो अब वो लोग क्या हो गए, नेशनलिस्ट फीलिंग तो उनके अंदर भर के आई थी ऊपर, देश को उन्होंने देश बना लिया, ठीक। अब लेकिन वो ये सोचेंगे यार जर्मनी तो खराब है, जर्मनी से ज्यादा अच्छा इटली है, कौन सोचेगा इटली के लोग, ठीक है। और फ्रांस के लोग क्या सोचेंगे, नहीं नहीं जर्मनी कुछ भी नहीं है, फ्रांस ज्यादा अच्छा है। तो अब लोगों के अंदर, नेशंस के अंदर क्या आने लगी, नेशंस के अंदर एक ऐसी फीलिंग आने लगी कि वो इंपीरियलिस्ट होने लगे, वो एक दूसरे के ऊपर डोमिनेट करने की, फाइनेंशियली कह लो, इकोनॉमिकली कह लो, या फिर कह लीजिए आप टेक्निकली कह लो, ठीक है। तो इन सारे मैटर्स में वो क्या करने की कोशिश करने लगे, डोमिनेट करने की कोशिश करने लगे, तो वो इंपीरियलिज्म हो गया, आया ना समझ में। तो ये फीलिंग ऑफ नेशनहुड एंड ये क्या हो गया, इंपीरियल फीलिंग ऑफ रूलिंग या फिर डोमिनेटिंग, सब्जुगेटिंग अनदर कंट्री, वो इंपीरियलिज्म हो गया, ठीक है। अब ये राइज ऑफ इंपीरियलिज्म को देखें तो जब जिस तरह से जब ये इंपीरियलिज्म की भावना बढ़ने लगी ना देशों में, तो उससे प्रॉब्लम्स क्या निकल के आई होगी, प्रॉब्लम से निकल के आई होगी, दिखती बात है कि अब अगर फ्रांस बोलेगा कि जर्मनी कुछ नहीं है तो जर्मनी चुप नहीं बैठेगा ना, तो आपस में कंफ्लिक्ट्स होने लगे थे, ठीक है। नेशनलिज्म इंपीरियलिज्म के मीनिंग समझा दिए, अब जरा स्टोरी से रिलेट करते हैं इसमें। तो क्या होता है, nationalist tension after 1871 in Balkan area. 1871 के बाद में क्या होने लगता है कि ऑटोमन एम्पायर पूरी तरह से डिसइंटीग्रेट हो जाता है। अभी बताया था ऑटोमन एम्पायर।
ऑटोमन एम्पायर हम nationalism in India में भी पढ़े हैं, ठीक है, फिर कहाँ पढ़े हैं, अभी हमने इसी चैप्टर में भी पढ़ा। तो ऑटोमन एम्पायर समझ में आ जाना चाहिए कि टर्की जो आज प्रेजेंट डे टर्की है वहां पे इस्लामिक रूलर थे, ठीक है, जिन्हें खलीफा कहा जाता था, वो रूल करते थे, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि जब उनकी पावर डिसइंटीग्रेट होने लगती है लेट 19th century में, तो जब उनकी पावर डिसइंटीग्रेट होती है तो उसके चलते क्या होता है, जो छोटे छोटे नेशंस हैं, तो जैसे ग्रीस ने क्या कर लिया, अपने आप को आजाद करवा लिया था। तो ऐसे नेशंस जो है आज प्रेजेंट डे नेशंस मतलब जैसे Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, ठीक है, क्रोएशिया एक्सेट्रा, और भी सारे नेशंस हैं। तो ये जो आज के समय में स्टेट्स हैं ना, ये जो कंट्रीज हैं, ये उस समय में सारे ऑटोमन एम्पायर के अंडर में हुआ करते थे, टर्की के अंडर में हुआ करते थे। लेकिन जब ऑटोमन एम्पायर कमजोर हुआ तो ये सब दूर भागने लगे। उन्होंने बोला कि अब तो राजा कमजोर है, आजादी ले लो, ठीक है, सबने आजादी ले ली। लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा एरिया था कोई, तो ये पूरा ऑटोमन एम्पायर था भी डिसइंटीग्रेट हो गया और छोटे छोटे नेशंस में क्या हो गया, डिवाइड हो गया। अब जब पूरा ऑटोमन एम्पायर छोटे छोटे नेशंस में डिवाइड हो गया है, तो छोटे छोटे नेशंस में डिवाइड होने के बाद में क्या होगा, छोटे छोटे नेशंस में डिवाइड होने के बाद में आप देखोगे, अगर समझोगे इस चीज को, तो हर नेशन ये चाहेगा कि मेरा एरिया बढ़ जाए। ऑटोमन एम्पायर के अंदर में रहते तो सोचते कि पूरा ऑटोमन एम्पायर का एरिया मेरा हो जाए, तो ये आपस में लड़ने लगे, ठीक है। तो ये जो डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स जो थे, ये डिफरेंट एथनिक ग्रुप जो थे मॉडर्न डे ये जो कंट्रीज इनमें रहते थे, तो ये आपस में लड़ने लगे, क्यों, अपने एरिया को एक्सपेंड करने के लिए। अब जब ये आपस में लड़ रहे थे तो इनकी आपस में लड़ने, मतलब यहाँ पे जो एथनिक ग्रुप थे उन्हें स्लैव्स कहा जाता था, ये भी ध्यान रखना, स्लैविक नेशनलिस्ट, ठीक है, स्लैव्स 1 मार्क्स में पूछा जा सकता है। What the ethnic groups in the Balkan area were known as Slavs, ठीक है। अब क्या होता है, तो इनके बीच में जो स्ट्रगल बना, struggle among these national nations after the fall of Ottoman Empire, फिर क्या होता है, entry of major power exaggerated the problem और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तो इनके बीच में जो लड़ाई हो रही है वहां तक ठीक थी। अब क्या होता है, जैसे यहाँ पे कोस्टल एरिया मान लो, यहाँ पे समुद्र है, ठीक है, ये समुद्र है, तो यहाँ फ्रांस है मान लो, तो फ्रांस क्या सोचेगा कि मैं इस देश की मदद कर देता हूं, ग्रीस की मदद कर देता हूं, उसकी मदद करूंगा तो मुझे क्या फायदा, मुझे ये सी रूट पे एक्सेस मिल जाएगी, ठीक है। फ्रांस ने इसको पकड़ा तो जर्मनी यहां बैठा, जर्मनी बोलेगा मैं इसको पकड़ लेता हूं, यहां से सी रूट की एक्सेस ले लूंगा। तो अपने वेस्टेड इंटरेस्ट के कारण जो मेजर नेशनल पावर्स थी, ठीक है, मेजर नेशनल पावर्स में फ्रांस, ब्रिटेन, जर्मनी, ये सारी कंट्रीज, तो ये सारी कंट्रीज जब इनके छोटी लड़ाई में घुस गए ना, तो ये बड़ी लड़ाई और एग्जैगरेट हो गई है, ठीक है, ये छोटी लड़ाई और बड़ी बन गई है, प्रॉब्लम एग्जैगरेट हो गई है, एग्जैगरेटेड the problem. और इसी कारण से इस एरिया में, बाल्कन एरिया में, ठीक है, ये जो नेशंस थे इनके बीच में कंफ्लिक्ट्स बढ़ गए and the conflict led to first world war, ठीक है। और इसी कारण से 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होता है। जैसे आप फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की और कहानी पढ़ोगे ना आगे, तो आपको समझ में आएगा कि जो एक्सप्लोजन होता है वो इन्हीं बाल्कन एरियाज में छोटे छोटे नेशंस में होता है और वो रूप ले लेता है एक बड़े वर्ल्ड वॉर का, ठीक है, वो होता है।
आया समझ में? तो nationalism and imperialism, anti imperialism and independence. तो अब ये नेशनलिज्म की आइडियोलॉजी, इंपीरियलिज्म की आइडियोलॉजी, जैसे यहाँ पे इंपीरियलिस्ट आइडियोलॉजी ही काम कर रही थी कि जो नेशंस लड़ रहे थे तो मेजर पावर सपोर्ट कर रहे थे ताकि उनको क्या ये प्रूव कर सके हाँ वो ज्यादा पावरफुल है। तो ये तो इंपीरियलिज्म नेशनलिज्म हो गया। लेकिन जब इंपीरियलिज्म की आइडियोलॉजी समझ में आई दूसरे देशों को, तो एक एंटी इंपीरियलिज्म, दिखती बात है कि प्रॉब्लम है तो सोल्यूशन आएगा ना, तो वैसे ही जो इंपीरियलिज्म आइडियोलॉजी थी वो दिक्कत दे रही थी, तो उसके अगेंस्ट में लोगों ने एंटी इंपीरियलिस्ट, मतलब उस चीज को हराने के लिए, खत्म करने के लिए लोगों ने एंटी इंपीरियलिस्ट फोर्सेस मजबूत होते चले गए। और खास करके कहां पे, जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज थी, जैसे इंडिया हो गया, इंडिया कॉलोनी थी और हमारे यहाँ इंपीरियल पावर रूल कर रही थी। ब्रिटेन क्या एक इंपीरियल पावर हमारे यहाँ रूल कर रही थी, तो हमारे यहाँ लोगों को लगा, समझ में आया कि यार ये जो भी है गलत है, ठीक है, इससे आजादी लेना होगी हमें, ये सब कुछ खत्म करना होगा। तो एंटी इंपीरियलिस्ट फोर्सेस स्ट्रांग होती है इंपीरियलिज्म आइडियोलॉजी के अगेंस्ट में, और इंडिपेंडेंस देखने को मिलती है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में। तो जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज थी वो आजाद होने लगी, धीरे धीरे वो उनको इंडिपेंडेंस मिलने लगी। और इसी के साथ इससे पहले कौन सा चैप्टर पढ़ा था? इससे पहले हमने पढ़ा था rise of nationalism in Europe. तो वो चैप्टर क्या था? वो चैप्टर आपको वर्ल्ड हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से जरूरी था, लेकिन उससे एक आइडिया जो निकल के आया था हमारे, क्या आइडिया निकल के आया था कि नेशनलिज्म का एक जो फोर्स है, नेशनलिज्म की एक जो आइडियोलॉजी है, वो लोगों को समझ में आ गई थी। राष्ट्र प्रेम, राष्ट्र भाव, ये सारी चीजें लोगों को समझ आ गई थी। अब हमने जहां पे वो चैप्टर खत्म किया था, ठीक है, पढ़ना है चीज को, start the chapter from the point where we have completed the previous chapter. Previous chapter का लास्ट टॉपिक क्या था? Nationalism and imperialism. हमने देखा कि यूरोप में देश आजाद हो गए नेशनलिज्म के थ्रू, बहुत अच्छी बात, कॉन्ग्रेचुलेशंस करेंगे, लड्डू पहुंचाएंगे उनके यहाँ, ठीक। लेकिन फिर हमने ये भी देखा था कि आजाद होने के बाद में वो अपनी डोमिनेंस को स्टेब्लिश करने लगे दूसरे देशों के ऊपर, इंपीरियल टेंडेंसी आ गई उनके अंदर। आया रिलेट करो जरा, ठीक है, अलग अलग कुछ नहीं पढ़ना, सब जोड़ते हुए चलो। तो जब वो दूसरे नेशंस के ऊपर क्या करने लगे, डोमिनेट करने लगे, तो दूसरे नेशंस के ऊपर डोमिनेट करने लगे, ठीक है। प्रीवियस चैप्टर की एंडिंग हमने यहां पे करी थी, तो उसके चलते क्या होता है, मतलब प्रीवियस चैप्टर ये था rise of nationalism in Europe, तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते देखो अब रिलेट करना, बहुत अच्छी चीज समझा रहा हूं मैं, रिलेट करना। उसके चलते क्या हो रहा है कि एक देश राष्ट्रहित की, जैसे फ्रांस ले लो या फिर ब्रिटेन ले लो, तो वहां पे नेशनलिज्म की फीलिंग बढ़ती है उनके, वहां के लोगों के अंदर, वो अपने देश को आजाद करवाते हैं, ठीक है, आजाद करवाते हैं, लेकिन वो फिर दूसरों के ऊपर डोमिनेट करने लगते हैं, ठीक है, they become colonisers, ठीक है, वो कॉलोनाइजर्स बन गए। कॉलोनियलिज्म क्या होता है कि जब एक देश दूसरे देशों के ऊपर सब्जुगेट करता है, ठीक है, दूसरे देशों को सब्जुगेट करता है इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, ठीक है, सोशली। तो अब जैसे हम देखेंगे ब्रिटेन ने हमें क्या किया, इकोनॉमिकली एक्सप्लॉइट किया बहुत ज्यादा। ब्रिटेन ने क्या किया, अगर ऐसे देखा जाए तो ब्रिटेन ने हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल डोमिनेंस एस्टेब्लिश कर ली, उनके गवर्नर जनरल आते थे, रूल करते थे। तो उससे क्या होने लगा, उससे जो नेशन स्टेट का आइडिया यूरोपियन कंट्रीज में बना था कि नहीं नहीं हमारे देश को हमें देश बनाना है, पॉलिटिकल एक यूनिट बनाना है। तो वैसे ही अब क्या हो रहा है कि जब उन्होंने देखा कि यार ये दूसरी कंट्री के लोग आके इंडिया के अलग अलग राजाओं को हरा के पूरे इंडिया के ऊपर एक साथ रूल कर रहे हैं, तो यहाँ के लोगों को नेशन स्टेट का आइडिया समझ में आ गया। अब जब यहाँ के लोगों को नेशन स्टेट का आइडिया समझ में आया तो उस नेशन स्टेट को जब बना रहे थे लोग, ठीक है, तो उन्होंने एंटी कॉलोनियल मूवमेंट स्टार्ट कर दिए। और ये सिर्फ इंडिया तक सीमित नहीं है, जैसे आप देखोगे जहां जहां कॉलोनीज बनी, फ्रांस ने कॉलोनी बनाई थी वियतनाम में, एक कहानी बताता हूं, ठीक है। तो पहले जो बुक्स थी, पहले जो सिलेबस था ना, तो उसमें इंडो चाइना वाला चैप्टर जो था, तो इंडो चाइना वाला चैप्टर इसी बारे में था। जैसे फ्रांस ने क्या करा था, फ्रांस ने कॉलोनी बनाई वियतनाम में, तो वहां पे भी क्या हो रहा है आप देख रहे हो, तो एक पावर ने, जैसे एक यूरोपियन पावर फ्रांस ने क्या कर लिया, वहां के लोगों को कॉलोनाइज कर लिया, क्या कर लिया, अपने अंडर में लिया है। तो उसके चलते क्या हो रहा है कि वहां के लोग रेजेंटमेंट दिखा रहे थे किसके अगेंस्ट में, कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट में। तो एंटी कॉलोनियल मूवमेंट स्टार्ट होती है कब, जब इंडिया, वियतनाम, जो जो देश जिन्हें क्या किया गया, कॉलोनाइज कर लिया गया, तो उन देशों के अंदर जब उन्होंने नेशन स्टेट के कंसेप्ट को समझा तो उन देशों के अंदर एंटी कॉलोनियल मूवमेंट स्टार्ट होते हैं। वो आवाज उठाने लगे किसके अगेंस्ट में, कॉलोनियल पावर्स के अगेंस्ट में। जैसे इंडिया में ब्रिटेन के अगेंस्ट में आवाज उठाई, ठीक है, फिर कहां पे, वियतनाम में फ्रांस के अगेंस्ट में। तो इस तरह से सिर्फ इंडिया में नहीं, हर जगह क्या होने लगा, लोगों ने आवाज उठाना चालू कर दी जो फॉरेन कंट्री उनके ऊपर आके रूल कर रही थी, जो इंपीरियल टेंडेंसी या फिर इंपीरियलिस्ट पावर, कॉलोनियल पावर कह लो, वो आके रूल करने लगी थी। अब जब आप प्रोटेस्ट करोगे तो in this process of struggle against colonialism, colonialism के अगेंस्ट में स्ट्रगल कर रहे हैं ना, तो in this process of struggle against colonialism people began discovering their unity. ये बहुत अच्छी चीज है। क्या देखो, कोई क्या होता है, कोई छत्तीसगढ़ से आया है, ठीक है, एक एग्जांपल दे रहा हूं, कोई गुजरात से आया है, कोई केरला से आया है, कोई जम्मू कश्मीर से आया है, चारों लोग लेकिन मिलके जब क्या करते हैं, चारों लोग मिलके इंडियन क्रिकेट टीम में खेल रहे होते हैं, तो वो अपने आप को ऐसे नहीं देखते कि वो छत्तीसगढ़ से है, वो गुजरात से है, वो जम्मू कश्मीर से, वो केरला से है। वो कैसे देखते हैं, इंडिया की तरह। क्यों? क्योंकि साथ में खेल रहे हैं। अब जब लोग साथ में किसी के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, साथ में किसी के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जैसे इंडिया में प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो in this process of struggle against colonialism, अब जब सभी लोगों का ऑब्जेक्टिव एक है तो वो सारे लोग कैसे अपने आप को देखेंगे, they began discovering their unity. तो उन्होंने अपने आप को यूनाइटेड फील करना स्टार्ट कर दिया, और जब उन्होंने यूनाइटेड फील करना स्टार्ट कर दिया तो धीरे धीरे हमारे नेशनलिज्म का जो कंसेप्ट है, जो राष्ट्र प्रेम की भावना है, वो लोगों के अंदर जागने लगी। अब सभी लोगों का ऑब्जेक्टिव एक हो जाएगा तो सभी लोग भी एक हो जाएंगे, नेशनलिज्म की फीलिंग बढ़ती है, और यही नेशनलिज्म की feeling nationalism in India chapter को जन्म देती है। मतलब कि एक पूरी की पूरी हिस्ट्री लगती है इसमें, ठीक है, एक पूरा का पूरा टाइम पीरियड लगता है, 100 सालों का टाइम पीरियड लगता है। ऐसा नहीं है कि आप 14 अगस्त को सोए थे, 15 अगस्त को आप उठे तो आपको पता लग रहा है देश आजाद हो गया। यहाँ पे 100 साल 200 साल का पुराना संघर्ष है जिसके बाद में आजादी मिली है। तो वो संघर्ष कैसे है, वो धीरे धीरे एक मोमेंट दो मोमेंट के बाद में लोगों में आपस में यूनिटी फोर्ज होती है, उसके बाद में आजादी मिलती है। चैप्टर पूरा यही था, ठीक है, पूरा यही था। मतलब क्या है कि मैंने आपको एक बैकग्राउंड दे दिया है। ये बैकग्राउंड देखो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है, ठीक है। अब इस अंडरस्टैंडिंग के बाद में आप चैप्टर के टॉपिक्स पे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चैप्टर के अगर टॉपिक्स पे स्टार्ट करें तो देखो यहाँ पे जो पहला आपका सेक्शन है, the first world war, Khilafat and non cooperation, ठीक। अब यहां पे मैंने आपको कहा था 20 सेकंड में हम टॉपिक्स रिवाइज कर लेंगे। देखो जिन लोगों ने चैप्टर पढ़ लिया, जिन्हें सिर्फ रिवाइज करना है, तो उनके लिए मैं क्या बताता हूं, ये चार्ट बताता हूं। क्या होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण लोगों के अंदर रिजेंटमेंट होता है। कारण ध्यान करो, टैक्स बढ़ जाता है, फोर्स रिक्रूटमेंट, ये सारी चीजें। अब इनको डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो मैं आपको 20 सेकंड वाला एक जो फॉर्मूला बता रहा हूं, मुझे समझाने में टाइम ज्यादा लगेगा, लेकिन आप जब रिवाइज करोगे 20 सेकंड बस। देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण लोगों के अंदर रिजेंटमेंट होता है। उसी टाइम पे महात्मा गांधी आते हैं, एक नया मोड ऑफ स्ट्रगल देते हैं जो है आइडिया ऑफ सत्याग्रह, और उसके चलते क्या है, लोगों के अंदर एक नया फोर्स देखने को मिलता है, नया क्या देखने को मिलता है, नया जोश देखने को मिलता है। क्लियर है। और इसी के चलते क्या होता है कि नेशनलिज्म की फोर्सेज और इंटेंसिफाई हो जाती है। अब उनको एक नया लीडर मिल गया Mahatma Gandhi. First world war ने एक बैकग्राउंड क्रिएट कर दिया था, ठीक है। अब वो नेशनलिस्ट फोर्सेस जब इंटेंसिफाई होती है तो these forces are further accelerated due to the infamous Jallianwala Bagh incident, ठीक है। अब क्या होता है कि लोगों के अंदर पहले से आक्रोश था, मूवमेंट चल रहे थे देश में, किसके अगेंस्ट में, रॉलेट एक्ट के, और तभी जलियांवाला बाग इंसिडेंट होता है। जलियांवाला बाग इंसिडेंट जो मैसेकर होता है, जलियांवाला बाग मैसेकर, उसी के साथ साथ में खिलाफत मूवमेंट को जब जोड़ा जाता है तो ये सारे इवेंट्स हमारे देश में जो हो रहे थे, उन्होंने they provided an opportunity for nation wide movement, और इन्हीं सारे इश्यूज पे कैपिटलाइज करते हुए महात्मा गांधी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया है। ये जो टॉपिक था first world war, Khilafat, non cooperation, उसमें इतनी चीजें इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का क्या इंपैक्ट था, सत्याग्रह का आइडिया, रॉलेट एक्ट, ठीक है, जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स, खिलाफत मूवमेंट, और ये सारी चीजें मिलकर क्या बनती है, नॉन कॉपरेशन के लिए कह सकते हैं रेसिपी बन जाती है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की। क्लियर है, इतना है बस। अब ये टॉपिक्स को अगर डिटेल में हम समझते हैं तो देखो क्या होता है। First world war in the national movement, first world war ने किस तरह से नेशनल मूवमेंट को इंटेंसिफाई किया। एक क्वेश्चन अगर डायरेक्ट बनता है, बहुत ब्रॉड क्वेश्चंस, कि how did the first world war, Khilafat movement and Jallianwala Bagh incident prove to provide a fertile ground for non cooperation movement. तो ये पूरी कहानी हो गई है। अब लेकिन क्वेश्चन अगर स्पेसिफिक बनता है कि the first world war and national movement, how did the first world war affected the Indian national movement, impact of first world war on the Indian national movement, question अगर ऐसे बनता है, और बनता है ये 5 नंबर में आ सकता है, तो पॉइंट्स देखो क्या क्या है।
First World War created a new economic and political situation, ठीक है, which gave boost to the Indian nationalist movement, ठीक है, या फिर इंडियन नेशनल स्ट्रगल को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने एक बूस्ट दिया। कैसे? देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के चलते क्या हो रहा, अब लड़ाई तो ब्रिटेन लड़ रहा था, इंडिया तो डायरेक्ट लड़ने गया नहीं था, इंडिया के लोग तो यहाँ पे थे, लेकिन इंडिया के लोगों को ले जाया गया था, मतलब इंडिया के पैर नहीं थे लेकिन इंडिया के लोगों के तो पैर थे, तो उन लोगों को ले जाया गया लड़ने के लिए। वो पढ़ेंगे हम फौज रिक्रूटमेंट में। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने कैसे सिचुएशन बिगाड़ी, देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या होता है कि जब ब्रिटेन लड़ेगा, ब्रिटेन को क्या चाहिए रहेगा, पैसा चाहिए रहेगा। पत्थर से थोड़ी ना लड़ेंगे कि पत्थर मार रहे हैं ब्रिटेन जर्मनी के सोल्जर्स को पत्थर मार रहे हैं, उनको आर्म्स एंड एमुनिशन चाहिए रहेंगे, फूड सप्लाई चाहिए रहेगी, सारी चीजें। तो huge defence expenditure which was financed by war loans and increased taxes. तो उन्होंने क्या बोला, पैसा कहां से लाएंगे, तो पैसा ऊपर से आसमान से नहीं गिरेगा कोई, तो उन्होंने यहाँ के लोगों के ऊपर टैक्स लगाना चालू कर दिया। वॉर लोन्स लेते थे जिसका प्रेशर कॉलोनीज के ऊपर आना चालू हो गया। तो India was suffering due to the First World War, ठीक है। Why? Because Britain was fighting in First World War और वहां पे जितने भी डिफेंस एक्सपेंडिचर थे तो वो हमारे यहां से फाइनेंस हो रहे थे। अगली चीज, increase in the price of goods during war period. अब जब टैक्स बढ़ा दी, ये सारी चीज हो गए, तो वॉर पीरियड में क्या हो गया, चीजों की कीमत दुगनी हो गई। और जब चीजों की कीमत दुगनी हो गई तो जो आम जनता थी ना, आम जनता सफर कर रही थी, और आम जनता बेवकूफ नहीं है, ठीक है, बेवकूफ नहीं है मतलब कि आम जनता को समझ आ रहा था कि परेशानी का कारण कौन है, परेशानी का कारण है ब्रिटिशर्स, ब्रिटेन के लोग जो बैठे हैं यहाँ पे वही हमारी परेशानी का कारण है। Force recruitment in army from rural area. अब देखो क्या है, रूरल एरियाज में क्या हो रहा था, अब देखो लड़ने के लिए वही वाली बात है, रॉबर्ट तो लड़ेंगे नहीं उस समय पे, इतना तो डेवलप हुआ नहीं था ब्रिटेन, तो वो सोल्जर्स चाहिए रहते थे, सोल्जर्स को जबरन जबरन ले जाया जाता था, ठीक है, कोई जाना नहीं चाह रहा तो भी there was a policy of forced recruitment, जबरदस्ती भर्ती करवा देते थे आर्मी में कि चलो ब्रिटेन की और जर्मनी की लड़ाई हो रही है, इंडिया के लोग लड़ेंगे वहां पर और अपनी जान देंगे, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स थी। और क्या क्या था, किस तरह से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने हमारे यहाँ इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन चेंज कर दी। क्रॉप फेलियर हो गया उस समय पे हमारे यहाँ, शॉर्टेज थी फूड क्रॉप्स की, और अधिकतर क्रॉप्स जो थी तो वो क्या कर दी जाती थी, एक्सपोर्ट कर दी जाती थी इंडिया से। क्यों? क्योंकि ब्रिटेन में जो सोल्जर्स लड़ रहे थे उन्हें खिलाना रहता था, तो यहाँ के लोग भूखे मर रहे थे और खाना सारा यहाँ से ले जाया जा रहा था। Spread of influenza epidemic and famines, महामारी है, ठीक है, उस समय बहुत सारी बीमारियां फैल गई है, खाने को नहीं है, नियरली 13 मिलियन पीपल डाइड। तो ये सारी जब समस्याएं देखी तो इन सारी समस्याओं के कारण क्या हुआ, इन सारी समस्याओं के कारण लोगों को समझ आ गया कि समस्याओं का कारण कौन है, ब्रिटिशर्स हैं, ठीक है। और इस टाइम पीरियड में लोग क्या चाह रहे थे, लोगों के अंदर गुस्सा भरा हुआ था, ठीक, गुस्सा भरा हुआ था। और अभी तक जो नेशनलिस्ट लीडर्स थे, ठीक है, उनके पास में कोई इतना कह सकते हैं कि उन्होंने सब प्रूव नहीं किया कि हाँ नेशनलिज्म के नेशनलिस्ट फोर्सेस को एक सही डायरेक्शन में ले जाया सकता है। और तभी उनके अंदर जो गुस्सा था, रिजेंटमेंट था, तो गांधी जी आते हैं इंडिया में, कब?
1915, ठीक है, 1915 में जब महात्मा गांधी आते हैं तो Gandhi ji gave a new mode of struggle to express this resentment. तो महात्मा गांधी ने उन्हें एक नया हथियार दिया, किसे? हमारे लोगों को। हमारे लोग जो गुस्सा थे उन लोगों के गुस्सा को चैनलाइज करने के लिए, सही तरीके से प्रोजेक्ट करने के लिए उन्होंने एक नया हथियार दिया, वो था सत्याग्रह का, ठीक है। अब ये आइडिया ऑफ सत्याग्रह, सत्याग्रह क्या है? देखो एक क्वेश्चन यहां पे भी बन सकता है 3 मार्क्स में। एक तो इन जनरल मैंने आपको बताया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने कैसे हमारे यहाँ नेशनलिज्म की फोर्सेस को स्ट्रॉन्ग करी, क्यों करी, ये हो गया। गांधी जी आते हैं और गांधी जी का सत्याग्रह का आइडिया क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो गांधी जी क्या कहते हैं, गांधी जी कहते हैं कि if you are fighting for the truth, ठीक है, अगर आप जो कॉज है, if the cause is true, ठीक है, if you are fighting for the truth and you are fighting against the oppressor, आप अन्याय जो कर रहा है उसके अगेंस्ट में अगर लड़ रहे हो, then violence is not required to win. तब आपको ऐसा नहीं कि आपको क्या बहुत शक्ति की जरूरत पड़ेगी या फिर हथियार बम गोले बारूद होंगे तभी जीत पाओगे आप। गांधी जी ने बोल दिया बस आप अगर आप सच के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है, तो आपको वायलेंस की जरूरत नहीं है। सत्याग्रह के आइडिया में उन्होंने दो पिलर्स पे एम्फसाइज किया। दो पिलर्स कौन कौन से हैं? तो दो पिलर्स है ट्रुथ और नॉन वायलेंस का। उन्होंने क्या बोला गांधी जी ने, इस आइडिया को समझना। गांधी जी कहते हैं कि what you are required to do is to just appeal to the conscience of the oppressor, मतलब जो अन्याय कर रहा है उसकी अंतरात्मा को जगा दो। अंतरात्मा को कैसे जगाओगे भाई उठो, नहीं ऐसे नहीं, अंतरात्मा को जगा दो मतलब जो गलत कर रहा है इंसान, उस इंसान को यह बताओ कि तुम गलत कर रहे हो। मुंह पे बोलोगे वो आपको पलट के चाटा लगा देगा एक। मतलब उसकी आत्मा को क्या करना होगा, आपको ये एहसास दिलवाना होगा कि आप गलत कर रहे हो। मान लो जैसे आप कुछ गलत कर रहे हो और मैंने आपको ये एहसास दिला दिया और आपकी सोल को कहीं ना कहीं ये फील हो जाता है क्या कि नहीं नहीं ये गलत हो रहा है, तो जो ऑपरेसर है वो अपने आप उस चीज को करना छोड़ देगा। तो ये आइडिया था महात्मा गांधी का। और महात्मा गांधी कहते हैं कि इसमें वायलेंस की तो कहीं से कहीं तक जरूरत नहीं है, लड़ना तो है ही नहीं आपको, ठीक है। If you are fighting for the truth, if the cause is true and you are fighting against the oppressor, then you are not required to adopt to the violence, ठीक है, वायलेंस के साथ नहीं जाना है आपको। What you are required to do, you have to just appeal to the conscience of oppressor, ठीक है, जो गलत कर रहा है उसकी अंतरात्मा को जगाओ, उसकी कंसाइंस को जगाओ, ठीक है, and ultimately the truth will triumph, ठीक है, सत्य की जय होगी, विजय होगी। तो उस चीज को बताया महात्मा गांधी ने इस आइडिया के थ्रू। अब इस आइडिया को क्या किया गया उन्होंने, सिर्फ ऐसा नहीं फिलोसॉफिकल बता दिया कि ऐसा ऐसा करना है, इस चीज को उन्होंने क्या किया, ग्राउंड रियलिटी पे करके भी दिखाया। तीन जगह ये मैप पे आती है, और चंपारण, हमने देखो मैप टेस्ट सीरीज में इन सारी चीजों को प्रैक्टिस कर चुके हैं और आप भी प्रैक्टिस करना है इन्हें, ठीक है। तो उन्होंने तीन जगह कहां कहां, चंपारण में 1916 में, खेदा में 1917 में, अहमदाबाद में 1918 में। यहां इंडिगो प्लांटर्स जो थे उनको कंपनसेशन दिलवाने के लिए सत्याग्रह के आइडिया से सक्सेस हासिल किए। खेदा में क्या होता है, तो खेदा में जो क्रॉप फेलियर हो जाता है, या फिर कह सकते हैं कि यहाँ पे जो पीजेंट्स थे उन पीजेंट्स को सपोर्ट करते हैं ये, ठीक है, टैक्स नहीं देने के लिए। और अहमदाबाद में क्या होता है कि अहमदाबाद में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में नहीं, अपने ही इंडस्ट्रियल वर्कर्स को सपोर्ट करते हैं महात्मा गांधी, इंडस्ट्रियल ओनर्स के अगेंस्ट में। तो इस तरह से ये तीन जगह पे महात्मा गांधी ने सत्याग्रह के प्रिंसिपल को क्या किया है, अप्लाई किया और लोगों को दिखाया कि सत्याग्रह एक सक्सेसफुल टूल हो सकता है इंडियन इंडिपेंडेंस को हासिल करने के लिए, ठीक है। ये हो गया। अब देखो यहां पे हमने आपको ये बता दिया world war, idea of satyagraha, ये सारी चीजें। तो अब आपको ध्यान रहना चाहिए इतना, ये जब आप चार्ट देखोगे तो ये सारे टॉपिक जितनी भी पूरी पंचायत बताई है ये रिकॉल हो जाना चाहिए, ठीक है। अब इसने क्या किया, नेशनलिज्म फोर्सेस को इंटेंसिफाई किया, महात्मा गांधी ने लोगों के अंदर एक नया जोश डाल दिया। अब इस समय पे और क्या हो रहा था, इस समय पे और सिचुएशन बिगड़ती है रॉलेट एक्ट और जलियांवाला बाग इंसिडेंट के कारण। क्या है दोनों चीजें समझते हैं। देखो तो रॉलेट एक्ट क्या है, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी, ब्रिटिश पार्लियामेंट, तो उन्होंने एक लॉ पास किया। अब ब्लैक लॉ, रॉलेट लॉ पे, रॉलेट एक्ट पे 1 मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है, 3 मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है, समझो। तो अब black law pass through the imperial legislative council, ठीक है, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा एक लॉ जो पास किया गया जिसे काला कानून भी कहा गया, काले कलर का नहीं था वो, काला कानून इन the sense की बहुत अनजस्ट था वो, ठीक है। It gave the government, था क्या इस लॉ में, तो it gave the government enormous power to repress political activities. मान लो किसी भी प्रकार की कोई पॉलिटिकल एक्टिविटीज चल रही, कोई धरना ही देके बैठे हैं, तो उन लोगों को वहां से हटाने के लिए गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा पावर दे दी रॉलेट एक्ट ने। इस रॉलेट एक्ट के चलते अगर कोई भी इंसान पॉलिटिकल एक्टिविटीज में इंक्लूडेड है तो उसे क्या किया जा सकता है, government was allowed to detain that as a political prisoner, ठीक है। गवर्नमेंट उस इंसान को, उस पॉलिटिकल लीडर को क्या कर सकती है, अरेस्ट कर सकती है, डिटेन कर सकती है पॉलिटिकल प्रिजनर्स के नाम से, और उन्हें ट्रायल पे भी नहीं ले जाया जाएगा 2 साल तक। ट्रायल क्या होती है, तो ट्रायल में वो इमेजिन नहीं करना है कि आप जब बचपन में क्रिकेट खेलते थे तो पहली बॉल जो ट्रायल आती थी, ट्रायल मतलब कोर्ट में, ठीक है। तो ये एक रॉलेट एक्ट ऐसा लॉ आया जिसके चलते किसी को भी अरेस्ट किया जा सकता था, 2 साल तक ट्रायल पे नहीं ले जाते थे। तो लोगों ने बोला यार ये तो अनजस्ट है, ठीक है, हमारे freedom of speech and expression कहां गया। तो ब्रिटिशर्स ने क्या बोला उस समय पे कि हम रूल कर रहे हैं, हमारे हिसाब से freedom of speech and expression चलेगा, ठीक है। महात्मा गांधी को लगा कि ये बिल्कुल गलत है, ठीक। तो उसी के लिए क्या करते हैं, Gandhi ji decided to make hartal against this unjust law on 6 April 1919, ठीक है। तो अब देखो यहां पे मैंने पीसफुली लिखा है, इस चीज को आपको हमेशा ध्यान में रखना है पूरे चैप्टर के टाइम पे। गांधी जी का हमेशा पॉइंट ऑफ व्यू क्या रहा है, जो भी करेंगे आइडिया ऑफ सत्याग्रह पीसफुली करेंगे, वॉयलेंस तो कहीं से कहीं तक होना नहीं चाहिए। तो इस रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में 16 अप्रैल अमृतसर वगैरह में जगह जगह, मतलब वर्ल्ड कंट्री के अलग अलग जगह में, ठीक है, क्या हो रहा था, लोग पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है, लोग पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे। 6 अप्रैल से चालू करा, बट ऑन 10 अप्रैल, देखो डेट, हर डेट ध्यान नहीं रखना है, लेकिन आपको थोड़ा सा एक सीक्वेंस रहे इसके लिए मैंने यहाँ पे लिख दिया। डेट जो जो इंपॉर्टेंट रहेगी मैं बताते चलूंगा, हर डेट याद रखोगे डरोगे कंफ्यूज हो जाओगे। डेट क्यों याद करना है, ठीक है, कंसेप्ट ध्यान रखो, बाकी जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो बता दूंगा। तो आपको ये 1919 ऐसा ध्यान रखना है, ठीक है। रॉलेट एक्ट पास होता है, उसी समय पर जलियांवाला बाग इंसिडेंट, अभी हम डेट आएगी वो ध्यान रखेंगे। तो 10 अप्रैल में क्या होता है, 10 अप्रैल में ये जो कह सकते हैं कि प्रोटेस्ट चल रहा था, रॉलेट सत्याग्रह जो चल रहा था, ठीक है, पीसफुली जो प्रोटेस्ट कर रहे थे लोग, तो वो लोग पीसफुल प्रोटेस्ट की जगह वायलेंट प्रोटेस्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। क्यों? देखो दो तीन कारण है। अभी तो एक तो लोगों को उतना आइडिया नहीं था कि कैसे हमें सत्याग्रह में क्या करना है, पार्टिसिपेट करना है। दूसरी समस्या क्या थी, और दूसरी समस्या ये थी कि लोग जो थे ना, तो लोगों को प्रोवोक किया गया। प्रोवोक करना मतलब क्या है कि उत्साहना। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, आप वॉयलेंस पहले कर दोगे कि जैसे आपकी क्लास में होता है ना कि आपका कोई फ्रेंड है, वो आपको कुछ सिर्फ वर्बली बोलते जा रहा है, बोलते जा रहा है, बोलते जा रहा है, आप अंदर ही अंदर गुस्सा होते जा रहे हो, होते जा रहे हो, और अचानक से आप उठ के क्या करते हो, पहला स्टेप लेते हो, आप कुछ वॉयलेंस को बढ़ावा दे देते हो, ठीक है, आप फिजिकल हो जाते हो। तो वही चीज यहां पे होती है कि पुलिस वालों ने क्या किया, पुलिस वालों ने प्रोवोक किया और फिर गोलियां वगैरह भी चला दी जाती है पीसफुल प्रोटेस्ट के ऊपर। तो जो अभी तक शांत बैठे थे वो लोग अब वॉलेंट एक्टिविटीज को टुक ओवर कर लेते हैं। अब क्या बोलते हैं, पुलिस को क्या हो गया, एक बहाना मिल गया कि यार इनका जो प्रोटेस्ट है वो तो वॉलेंट हो गया, अब वॉलेंस को संभालने के लिए हमें क्या मार्शल लॉ लगाना पड़ेगा। मार्शल लॉ में क्या था, जैसे आज के समय में कर्फ्यू लगता है ना कि सारे लोग इकट्ठे नहीं हो सकते हैं, तो उस तरह से मार्शल लॉ लगा दिया गया कि अब सारे लोग इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। Martial law was imposed. अभी जब मार्शल लॉ इंपोज कर दिया जाता है तो इसके चलते बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं थी। अब जलियांवाला बाग जो है, ठीक है, अमृतसर में एक जो पार्क था, बाग यानी पार्क, तो वहां पे लोग क्या है, बैसाखी का मेला, तो उसके लिए आए थे, 13 अप्रैल की बात है। कुछ लोग क्या है, कुछ लोग पॉलिटिकली इकट्ठे हुए थे कि यार ये जो भी हो रहा है, ये रॉलेट एक्ट जो है, मार्शल लॉ जो लगाया है, ये सब गलत है, तो उसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करने के लिए इकट्ठे हुए थे कुछ लोग पीसफुली, ठीक है। लेकिन क्या होता है, अब क्योंकि मार्शल लॉ लगा था तो एक तरह से कमांड थी जनरल डायर के हाथ में, और कोई भी अगर इस तरह से अगर गैदरिंग्स होती हैं तो उन गैदरिंग्स में से पॉलिटिकल प्रिजनर्स को अरेस्ट किया जा सकता था, ठीक है। अब लोगों को, बहुत से लोगों को तो जानकारी नहीं थी, बहुत सारे लोग तो बोल रहे थे चलो मेले में चलते हैं, आइसक्रीम खाएंगे, झूले वूले झूलेंगे, ठीक। अब क्या होता है, तो on 13 April infamous Jallianwala Bagh incident took place under the comment नहीं है, ठीक है, under the command of General Dyer. क्या होता है, तो जनरल डायर आते हैं उस बाग में, जलियांवाला बाग में, वो गोलियां वहां पे चलाते हैं, ठीक है, he openly fired over the crowd, और बहुत सारे लोगों की क्या होती है, जाने जाती है। अब देखो लोग अभी तक क्या थे, सत्याग्रह, आइडिया अच्छा है सत्याग्रह का, लेकिन अब लोगों ने देखा कि यार यहाँ तो अन्याय हो गया, हमारे इतने सारे लोगों को मार दिया, तो लोग भी वॉयलेंट हो जाते हैं, ठीक है। लोगों ने पुलिस स्टेशन वगैरह इन पर हमला करना चालू कर दिया, बदले में पुलिस ने भी क्या किया, रिटेलिएट किया, ठीक है। पुलिस ने कैसे रिटेलिएट किया, इंपैक्ट समझो। तो अब देखो पुलिस तो पावरफुल है, नो डाउट, उनके पास में वेपन्स थे, सारी चीजें। लोग क्या करेंगे, लोग पत्थर मारेंगे ज्यादा से ज्यादा, लोग अपने घर से लाठी वगैरह लेके निकल जाएंगे, पुलिस के पास गन्स थी, ये सारी चीजें। तो इंपैक्ट ये हुआ कि जितने भी प्रोटेस्टर्स जलियांवाला बाग इंसिडेंट के बाद में रोड पे आए थे, तो they were brutally repressed by the colonial government, ठीक है, ब्रिटिश ऑफिशियल्स। तो जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे उन्होंने क्या किया, ब्रूटली रिप्रेस किया, ठीक है, और यहाँ पे अगर देखा जाए तो इसका कंक्लूजन अगर हम निकालें तो नुकसान हमारे लोगों को बहुत ज्यादा हुआ, ठीक है। और ये जो मूवमेंट चला आ रहा था सारा, वो सारा का सारा मूवमेंट यहाँ पे बंद हो गया, लेकिन लोगों के अंदर रिजेंटमेंट और बढ़ गया, ठीक है। एक तो तुमने ऐसे काले लॉ लाए, ठीक, और उसके साथ साथ में क्या है, ऊपर से हमें प्रोटेस्ट नहीं करने दे रहे और हमारे लोगों की जान ले ली। जलियांवाला बाग इंसिडेंट जो था तो इसका बहुत एक कह सकते हैं गहरा इंपैक्ट हुआ है सोसाइटी के ऊपर, ठीक है। लोगों के अंदर गुस्सा था, लोग चाह रहे थे कि कुछ बड़ा किया जाए, बड़ा इन the sense ऐसा नहीं कि बम बम फोड़ दे हम भी, कुछ बड़ा किया जाए, एक बड़ा मास मूवमेंट लॉन्च किया जाए, ठीक। अब देखो क्या है यहाँ पे समझना, वापस अपने चार्ट पे आते हैं हम। तो ये हो गया नेशनलिज्म फोर्सेस, रॉलेट एक्ट ने किस तरह से जलियांवाला बाग इंसिडेंट की पूरी लूपिंग समझ में आई। फिर उसके बाद में क्या होता है, अब हमने क्या लिखा है कि opportunity for nation wide movement, इसके साथ साथ में प्लस का साइन है यहाँ पे, मतलब खिलाफत मूवमेंट को भी जोड़ा गया। जलियांवाला बाग इंसिडेंट के टाइम पे लोग चाह रहे थे एक बड़ा मूवमेंट हो, वो बड़ा मूवमेंट निकल के आएगा नॉन कॉपरेशन के नाम से, लेकिन उसी के साथ साथ में क्या है, लोग ये भी चाह रहे थे क्या कि इस बड़े मूवमेंट को और अब एक बड़ा मूवमेंट बनाने के लिए आपको वाइड मास को इंक्लूड करना होगा, हिंदूज और मुस्लिम सारे लोग इंक्लूड हो। तो उसके लिए महात्मा गांधी ने खिलाफत मूवमेंट को नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के साथ जोड़ना बहुत इंपॉर्टेंट समझा। अब ये है क्या खिलाफत मूवमेंट, चलो इसकी कहानी समझते हैं। देखो खिलाफत मूवमेंट, तो Khilafat movement uniting Hindu and Muslim for non cooperation movement. Non cooperation movement में हिंदू मुस्लिम दोनों की यूनिटी को इंश्योर किया जा सके। जिस बड़े मूवमेंट की बात करें उसमें हम वाइड रेंज ऑफ मासेस को इंक्लूड कर सके। तो खिलाफत इशू था किस बारे में पूरा, इसे मैं एक्सप्लेन करता हूं। देखो क्या होता है, the first world war had ended with the defeat of Ottoman Turkey. There were rumours that harsh peace treaty was going to be imposed on Khalifa. अब देखो समझना है खलीफा कौन, क्या होता है कि ऑटोमन एम्पायर जो था, ऑटोमन एम्पायर मतलब प्रेजेंट डे टर्की। अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाता है, ठीक, 14 से 18 चलता है, 1914 से 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया। अब जो हारी हुई कंट्रीज थी उनमें एक कंट्री कौन थी, टर्की। तो जो हारा हुआ था उसके ऊपर क्या होगा, हार्श ट्रीटी इंपोज की जाएगी। रिलेट करो, देखो सिर्फ इसी चैप्टर में मत फंसे रहना, पूरा जितना भी तुमने आज तक पढ़ा है, 9th class में पढ़ा था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जैसे जर्मनी हारता है तो जर्मनी के साथ में टर्की वर्की सब जुड़े हुए थे, ये लोग भी हारते हैं, जो हारे थे उनके ऊपर ट्रीटी इंपोज की गई थी, ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स ध्यान आया, तो वो जर्मनी के लिए थी। उसी तरह से ट्रीटी टर्की के लिए भी थी, ट्रीटी यानी संधि। तो जो अब एग्रीमेंट किसके साथ साइन किया गया था, टर्की के साथ। टर्की मतलब जो ऑटोमन एम्पायर था, ऑटोमन एम्पायर हार गया, ऑटोमन एम्पायर का लेकिन जो लीडर था वो था खलीफा, ठीक है, ऑटोमन एम्पायर का लीडर खलीफा, ठीक है, and Khalifa is the spiritual and religious head of Muslims. तो जितने भी मुस्लिम्स थे वर्ल्ड वाइड, मुस्लिम्स के सेंटिमेंट्स जुड़े हुए थे किसके साथ में, खलीफा के साथ, ठीक है। इस सेंस में खलीफा बहुत इंपॉर्टेंट क्या है, एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हो गए। अब जब खलीफा एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हो गए और उनकी डिसरिस्पेक्ट की जा रही है, क्यों? क्योंकि वो हार गए, तो उनके ऊपर एक हार्श पीस ट्रीटी डाली गई थी, एक ह्यूमिलिएटिंग पीस ट्रीटी डाली गई थी, जिसके चलते मुस्लिम मासेस परेशान थी और वो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करना चाह रही थी। अब आप बोलोगे ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में क्यों प्रोटेस्ट करना है? क्योंकि जो ट्रीटी इंपोज की गई वो जीतने वाले देशों ने करी, और जीतने वाले देशों में कौन था? ब्रिटेन। और ब्रिटेन इंडिया पे क्या कर रहा था? रूल। तो उस सेंस में उन्होंने बोला कि हाँ इनडायरेक्टली हम यहाँ इंडिया में प्रोटेस्ट करेंगे। तो इस खिलाफत इशू को आया ना समझ में, खिलाफत इशू, इस खिलाफत इशू को महात्मा गांधी ने और दूसरे जो यंग लीडर्स थे लाइक मोहम्मद अली, शौकत अली, अली ब्रदर्स, ठीक है, तो इन्होंने डिस्कस किया महात्मा गांधी के साथ में to capitalise on the issue to unite Hindu and Muslim, Hindu Muslim को यूनाइट करने के लिए इस इशू को उन्होंने सही समझा। अब क्या होता है, देखो ये खिलाफत मूवमेंट स्पेसिफिकली समझा दिया मैंने तुम्हें, खिलाफत मूवमेंट आ गया समझ में। And therefore at Calcutta session September 1920 Mahatma Gandhi convinced other leaders of the need to start non cooperation movement in support of Khilafat as well as Swaraj. तो ये ध्यान रखना, देखो यार सेशन भी लगाना है तुम्हें, कलकत्ता सेशन मैप पे है, कलकत्ता सेशन की वो क्या है सिग्निफिकेंस कि ये सितंबर में हुआ था और सितंबर में पहली बार प्रपोजल रखा था कि दोनों मूवमेंट को जोड़ दिया जाए साथ में, ताकि दोनों मूवमेंट को साथ में जोड़ेंगे तो उससे क्या होगा कि आप जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और खिलाफत मूवमेंट को जोड़ के स्टार्ट करोगे, लॉन्च करोगे, तो ब्रिटिशर्स को एक बड़ी मासेस का सामना करना पड़ेगा और हमारे मूवमेंट को एक क्या मिलेगा, एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो वाई नॉन कॉपरेशन, इस मूवमेंट का नाम नॉन कॉपरेशन क्यों रखा? तो महात्मा गांधी अपनी बुक में, हिंदू स्वराज उनकी बुक जो है, तो उस बुक में एक आइडिया देते हैं क्या कि ब्रिटिशर्स अगर रूल कर पा रहे हैं इंडिया में, क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि इंडियंस कॉपरेट कर रहे हैं। अब उनका रूल हटाना है तो क्या करना होगा, हमें अपना कॉपरेशन हटाना होगा, ठीक है। तो if we start not to cooperate with them, किसके साथ? ब्रिटिश के साथ में, within a year Swaraj would come, ठीक है। एक साल के अंदर अंदर हम ब्रिटिश एम्पायर को यहां से उखाड़ के फेंक देंगे और हमें आजादी मिल जाएगी। तो ये महात्मा गांधी का आइडिया था, उन्होंने अपनी बुक हिंदू स्वराज में लिखा, ठीक है। अब उसमें उन्होंने महात्मा गांधी ने आगे बताया कि ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट होगा तो movement would unfold in stages, एक के बाद एक स्टेज में अनफोल्ड होगा मूवमेंट। मतलब लोग कैसे करेंगे, लोग पार्टिसिपेट करेंगे उसमें कि हम पहले क्या करेंगे, ब्रिटिशर्स के साथ में जिस भी तरह से कॉपरेट कर रहे हैं, जैसे हम क्या कर रहे हैं उनकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में अगर पढ़ा रहे हैं तो वहां से पढ़ाना बंद कर देंगे। हम क्या कर रहे हैं, अगर उनके क्लोथ्स खरीद रहे हैं, गुड्स खरीद रहे हैं तो गुड्स खरीदना बंद कर देंगे। तो उन्होंने बोला कि हम हमारे मूवमेंट को स्टेजेस में अनफोल्ड करेंगे, हम पहले चीजों को बॉयकॉट करेंगे। अगर अब इसके बाद में हम तो कुछ नहीं कर रहे, हम बॉयकॉट ही कर रहे हैं ना, हम कोई लड़ थोड़ी ना रहे हैं, बॉयकॉट करेंगे और ब्रिटिशर्स अगर क्या कह सकते हैं एग्रेसिव होते हैं, वायलेंट होते हैं, तो फिर हम एक full fledged civil disobedience movement launch करेंगे। तो ये आइडिया दिया महात्मा गांधी ने। अब क्या होता है कि कांग्रेस में क्या होता है, लेकिन कांग्रेस में कुछ लीडर्स बोल रहे थे कि यार हमें इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना है, ठीक है, काउंसिल इलेक्शन जो होने वाले थे, तो अब इंडियंस को भी मौका मिल रहा था 1919 के बाद में क्या कि वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। तो there was a tussle within the Congress on participation in council election. तो कांग्रेस के कुछ मेंबर्स रेडी नहीं थे कि ऐसा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में हम इस चीजों का कॉपरेट करना छोड़ देंगे तो हम फिर इलेक्शन में कैसे पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। मतलब नॉन कॉपरेशन मतलब नॉन कॉपरेशन, हर चीज में आपको उनके साथ कॉपरेशन हटाना होगा। तो एक कंफ्यूजन था कि छोड़ करे ना करे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। तो जो सितंबर 1920 में रेजोल्यूशन लाया गया था नॉन कॉपरेशन के लिए, उसको अप्रूवल कब मिलता है? अप्रूवल मिलता है नॉन कॉपरेशन को नागपुर सेशन 1920। ये भी मैप पे लगाना है हमें, ठीक है। तो ये मैप के क्वेश्चंस भी है और इनकी सिग्निफिकेंस भी ध्यान रखना कि जो नॉन कॉपरेशन के लिए प्रपोजल रखा था उसे अडॉप्ट कब किया गया है? नागपुर सेशन 1920 में। और ये फाइनलाइज कर लिया गया है कि हाँ यहां से हम लॉन्च करेंगे एक full fledged non cooperation movement with Khilafat movement, ताकि हम अपने मूवमेंट को एक ब्रॉड बेस दे चुके हैं। देखो स्पेसिफिक खिलाफत मूवमेंट पे 3 नंबर का क्वेश्चन ये बनेगा, समझा हमने। ये रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग इंसिडेंट पर अगर बनता है ये भी पढ़ लिया हमने। आइडिया ऑफ सत्याग्रह पढ़ लिया, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने कैसे नेशनलिज्म की फीलिंग को स्ट्रॉन्ग किया वो पढ़ लिया। अब जरा चार्ट पे अब 20 सेकंड में रिकॉल करेंगे हम। देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर रिजेंटमेंट था लोगों के अंदर, फैक्टर्स आपको पता है, महात्मा गांधी आते हैं वो एक नया आइडिया देते हैं सत्याग्रह का, इससे हमारे नेशनलिस्ट मूवमेंट को एक नए फोर्सेस मिलते हैं। नए फोर्सेस जब मिलते हैं तो उसके चलते क्या होता है कि हमारे लोगों के अंदर ये फीलिंग है कि हाँ वो क्या कर सकते हैं, एक बड़ा मूवमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन जब ये फोर्स को और इंटेंसिफाई क्या चीजें करती हैं, रॉलेट एक्ट पास होता है, उसके बाद में जो और इवेंट्स उसी के कारण रिप्लिकेट होते हैं, तो जलियांवाला बाग, इनफेमस जलियांवाला बाग इंसिडेंट होता है। इस जलियांवाला बाग इंसिडेंट के कारण लोगों के अंदर गुस्सा है और जब खिलाफत मूवमेंट के साथ में जोड़ दिया गया इन चीजों को, तो this all provided an opportunity for a nation wide movement, और इस पे कैपिटलाइज करते हुए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हमारी कंट्री में स्टार्ट होता है। अब देखते हैं differing strands within the movement. हमने मूवमेंट तो समझ लिया, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को पूरा समझ लिया, उसके पीछे का बैकग्राउंड समझ लिया है। अब देखते हैं कि किस किस ने पार्टिसिपेट किया और क्यों पार्टिसिपेट किया, उनके क्या नोशंस थे, ये इंपॉर्टेंट चीज है, इसे ध्यान रखना है। देखो एक क्वेश्चन यहां पे डायरेक्ट ये बनता है कि who were the different participants in non cooperation movement and why did they participated, सीधा 5 नंबर में दाग दिया ये क्वेश्चन, ठीक। तो आपको यहां पे सारी कैटेगरीज ध्यान रखना है। अब क्या होता है, कभी कभी सब टॉपिक्स आ जाते हैं कि who participated in non cooperation movement from towns, ठीक है। तो टाउन्स में किन लोगों ने पार्टिसिपेट किया एंड how, कैसे पार्टिसिपेट किया, ये ध्यान रखना है आपको। वही कंट्री साइड में पूछ लिया कि कंट्री साइड में से किन किन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, या फिर वही पूछ लिया कि प्लांटेशन फील्ड्स में से किन लोगों ने पार्टिसिपेट किया। तो इस तरह से स्पेसिफिक भी पूछा जा सकता है, इन जनरल भी पूछा जा सकता है। हमें क्या समझना है कि ये जो पूरा टॉपिक है इसमें यह बताया गया है कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में किस किस ने पार्टिसिपेट किया और क्यों पार्टिसिपेट किया, ठीक है। अब differing stands within the movement, ये जो हेडिंग है ना आपकी, तो डिफरिंग स्टैंड्स का मतलब क्या होता है कि जिसने भी पार्टिसिपेट किया सबके अलग अलग ऑब्जेक्टिव थे। जैसे रनिंग के लिए हर इंसान जा रहा है सुबह, ठीक है, एग्जांपल दे रहा हूं आपको एक, तो हर इंसान रनिंग के लिए जा रहा है। कोई क्या सोच रहा है रनिंग इसलिए जा रहा है क्योंकि उसे स्टेमिना बनाना है, कोई रनिंग के लिए इसलिए जा रहा है क्योंकि उसे दुबला होना है, कोई रनिंग के लिए इसलिए जा रहा है क्या कि इस बहाने क्या हो जाएगा कि थोड़ा घूमना हो जाएगा बाहर। तो क्या होता है कि सबके अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स हैं, तो वही डिफरेंट स्ट्रैंड्स हम समझेंगे कि अलग अलग लोगों ने पार्टिसिपेट किया, सबने अलग अलग आइडिया के साथ में पार्टिसिपेट किया। तो non cooperation Khilafat movement began in 1921, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब इसमें क्या हुआ, there were different Different group of participant with different ideas and response about the movement, ये बीच में आ गया है, ठीक है। तो अलग अलग लोगों ने पार्टिसिपेट किया और अलग अलग आइडियाज के साथ में पार्टिसिपेट किया फॉर अबाउट the movement, ठीक है। अब देखो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, चार्ट में सारी चीजें समझ लो कि टाउन्स में लोगों ने पार्टिसिपेट किया, कंट्री साइड मतलब रूरल एरियाज में लोगों ने पार्टिसिपेट किया और प्लांटेशन फील्ड में भी लोगों ने पार्टिसिपेट किया। अब टाउन्स में किन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, तो टाउन्स में अधिकतर हम देखेंगे तो मिडिल क्लास वर्किंग प्रोफेशनल जो थे, ठीक है, टीचर्स हो गए, स्टूडेंट्स हो गए, इन सभी लोगों ने पार्टिसिपेट किया। क्या था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, करना क्या था, मतलब जितने भी प्रोटेस्टर्स थे, जितने भी नेशनलिस्ट लीडर्स थे, उन लोगों ने क्या आइडिया दिया, उन्होंने आइडिया दिया कि that you have to boycott the goods, ठीक है, हमारा कॉपरेशन हमें हटाना होगा। तो लोगों ने टाउन्स में ऐसे पार्टिसिपेट किया, दे बॉयकॉटेड स्कूल्स, ठीक है, स्कूल छोड़ दी, कॉलेजेस छोड़ दिए, सर्विसेज छोड़ दी, इलेक्शन छोड़ दी, यानी कि बच्चों ने पढ़ना छोड़ दिया, मजे हो गई बच्चों की, और टीचरों ने भी पढ़ाना छोड़ दिया, इंडियंस जो थे। तो उस तरह से सारे स्कूल कॉलेजेस जो सर्विस कर रहे थे, कोई कोर्ट में अगर लॉयर वगैरह है तो उन लोगों ने भी कोर्ट जाना छोड़ दिया। तो सारे लोगों ने जितने भी इंस्टीट्यूशंस थे ब्रिटिश से जुड़े हुए सब छोड़ दिए, इलेक्शंस भी बॉयकॉट कर दिए। जैसे मैंने बताया आपको कि टसल चल रही थी और 1920 दिसंबर में फाइनली एग्री हो जाते कि हम काउंसिल इलेक्शन भी बॉयकॉट करेंगे। तो ये सारी चीजें की गई है। लेकिन मद्रास की एक पार्टी थी, कौन सी पार्टी? Justice party. तो यहां पे क्या देखने को मिलता है, जस्टिस पार्टी ने इलेक्शन नहीं छोड़ा। जस्टिस पार्टी ने इलेक्शन क्यों नहीं छोड़ा? जस्टिस पार्टी ने इसलिए नहीं छोड़ा क्योंकि उन्होंने देखा कि अभी तक तो पावर ब्राह्मण्स के पास रहती थी, और ये सो कॉल्ड लोअर कास्ट के ग्रुप्स ने क्या किया था, उनकी पार्टी थी मद्रास में, तो उन लोगों ने बोला कि अब तो मौका आया है किसमें, इलेक्शन में जाने का। तो इसके चलते उन्होंने बोला कि ठीक है इलेक्शन में जाने का मौका आया तो अब हम तो क्या करेंगे, इलेक्शन में लड़ेंगे, हम बॉयकॉट नहीं करेंगे। तो जस्टिस पार्टी एक एक्सेप्शन थी मद्रास की, बाकी सभी जगह क्या किया गया, बॉयकॉट किया गया इलेक्शंस को। एक पॉइंट इसमें और यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो, क्या इकोनॉमिक इंपैक्ट भी रहा। इकोनॉमिक इंपैक्ट मतलब, इकोनॉमिक इंपैक्ट में ये ध्यान रखना है कि इकोनॉमिक रूप से भी हमने क्या करना स्टार्ट किया, बॉयकॉट करना स्टार्ट किया है। कैसे बॉयकॉट करना स्टार्ट किया, तो जो गुड्स वगैरह हम खरीदते थे वो खरीदना बंद कर दिए। तो जो इंपोर्ट होता था ब्रिटेन से वो आधा हो गया लगभग लगभग इस टाइम पीरियड में 1921 से 22 के बीच में, ठीक है। उसी के साथ साथ में क्या किया, चौराहे पे बोनफायर वगैरह जला दिए जाते थे गुड्स को, ये सारी चीजें। तो इकोनॉमिक लॉस भी हो रहा था टाउन्स में, किसको, ब्रिटिश को, ब्रिटिश मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज को, because we were not cooperating with them, ठीक है। अब जो टाउन्स में पार्टिसिपेशन हुआ इसकी कोई लिमिटेशन थी क्या? जी हाँ, टाउन्स में जो पार्टिसिपेशन हुआ उसकी लिमिटेशन ये थी, देखो ये जनरल टॉपिक है, अगर बहुत भी अंदर से आता तो हम वो भी कवर करते चल रहे हैं। इसमें लिमिटेशन ये थी कि खादी एक्सपेंसिव होती थी। जब आप बॉयकॉट कर रहे हो मशीन मेड गुड्स, जो कहां से आ रहे हैं मशीन मेड गुड्स, ब्रिटेन से आ रहे हैं। अब जब उन्हें बॉयकॉट कर दोगे तो पहनोगे क्या, पत्ते लगा के तो घूमोगे नहीं, ठीक है। खादी पहनना पड़ेगी जो इंडिजीनियस होता था, हम खुद बनाते थे, लेकिन खादी बहुत महंगी होती थी, तो हर इंसान उस बॉयकॉट को लंबे समय तक नहीं कर पाया। एक बार बॉयकॉट कर दिया, लेकिन जब बाद में फिर कपड़ों की जरूरत पड़ेगी तो आपको खादी ही खरीदना पड़ेगी, और खादी महंगी होती थी। दूसरी चीज, नो अल्टरनेटिव इंडिजीनियस इंस्टीट्यूशंस, जो उसमें स्कूल कॉलेज सब छोड़ दिए, लेकिन फिर जाओगे कहां, जैसे जो लोग पढ़ा रहे थे, टीचर्स जो थे, जो लॉयर्स थे, तो उन्हें घर चलाना अपना, बीवी बच्चे हैं, ठीक है, तो उन लोगों के लिए चैलेंज था एक कि हम काम कहाँ करें, और जो स्टूडेंट्स ने एजुकेशन छोड़ दिया था तो वो फिर पढ़ेंगे कैसे, तो इंडियन इंडिजीनियस इंस्टीट्यूशन नहीं थे, तो उसके अभाव में क्या होता है कि लंबे समय तक बॉयकॉट कर नहीं पाए लोग, ठीक है। अब कंट्री साइड में किन किन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, पीजेंट्स ने पार्टिसिपेट किया और ट्राइबल्स ने पार्टिसिपेट किया। तो देखो कंट्री साइड गांव में दो सेक्शन थे पार्टिसिपेट करने वाले। पीजेंट्स जो किसान थे उन लोगों ने कैसे पार्टिसिपेट किया, तो यूनियन वगैरह बनाना स्टार्ट कर दी। बाबा रामचंद्र जो थे, ठीक है, तो जो एक एंडेंजर लेबर की तरह फिजी में थे, तो वो फिजी से वापस जब इंडिया आते तो यहाँ के पीजेंट्स को क्या करते हैं, यूनाइट करते हैं। अब देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, डिफरिंग स्ट्रैंड्स। तो यहाँ पे ठीक है, टाउन में आइडिया लोगों को सही समझ में आया कि क्या करना है, ठीक है, किस तरह से नॉन कॉपरेशन में पार्टिसिपेट करना है। लेकिन कंट्री साइड जाते जाते आइडिया लोगों का चेंज हो गया। यहाँ पे पीजेंट्स को क्या लगता था कि उनके मेन दुश्मन कौन है, उनके मेन दुश्मन ब्रिटिश नहीं है, उनके मेन दुश्मन ब्रिटिश के द्वारा अपॉइंट किए गए जैसे लैंडलॉर्ड्स हो गए, ठीक है, बड़े बड़े जमींदार जिनके पास पैसा होता था, जो रेवेन्यू कलेक्ट करके ब्रिटिशर्स को दिया करते थे। तो ये पीजेंट्स ने इन लोगों के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। और नाई धोबी बंद वगैरह ऑर्गेनाइज किए गए, कहां पे, कंट्री साइड में पीजेंट्स के द्वारा। नाई धोबी बंद क्या है, नाई मतलब बार्बर, ठीक है, और धोबी मतलब वॉशरमैन जो होता है, जो कपड़े धोता है। तो इस तरह से जो बेसिक फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं, आपके बाल काटना, आपके कपड़े धोना, उन लोगों ने बोल दिया कि हम तालुकदार और या फिर कह सकते हैं बड़े जमींदार जो हैं उन्हें हम ये फैसिलिटीज प्रोवाइड नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब देखो नॉन कॉपरेशन को किससे जोड़ दिया उन्होंने, ब्रिटिश के साथ साथ में जो तालुकदार जमींदार थे उन लोगों के प्रोटेस्ट के साथ जोड़ दिया। आया ना समझ में, यह चीज रहती है। अब फिर क्या होता है, देखो कांग्रेस ने भी सोचा कि सिर्फ टाउन्स में अपनी जड़ें जमाने से कुछ नहीं होगा, हमें एक्सपैंड करना होगा। तो कांग्रेस के लीडर सच एज जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू ने बाबा रामचंद्र के साथ मिलके, 1 मार्क्स में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, बाबा रामचंद्र जवाहरलाल नेहरू ने मिलके कौन सी सभा बनाई, अवध किसान सभा, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसकी ब्रांचेस फिर फैलते चले गई, ठीक है, उत्तर प्रदेश और एडजेसेंट एरियाज में, और इस तरह से आइडिया लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करिए। लेकिन देखो पीजेंट्स ने जब पार्टिसिपेट किया तो उसकी कुछ लिमिटेशंस थी। पहली चीज तो उन्होंने डायरेक्टली ब्रिटिश के अगेंस्ट पार्टिसिपेट नहीं किया, प्रोटेस्ट नहीं किया, उन्होंने तलुकदार्स को अपना क्या कह सकते हैं नियर बाय एनिमी कंसीडर कर लिया। उसी के साथ साथ में क्या होता था कि कांग्रेस हमेशा से इस चीज को एम्फेसाइज करती थी कि मूवमेंट हम कैसे करेंगे, महात्मा गांधी का क्या आइडिया था, नॉन वायलेंट तरीके से, लेकिन यहां पे ये वायलेंस इरप्ट हो जाता है। तो जितने पीजेंट्स वगैरह थे उन्होंने बोल दिया बस अब तो आजादी मिलने वाली है गांधी जी के नाम पर। उन्होंने बोला कि गांधी जी ने बोला है क्या कि प्रोटेस्ट करना है हमें, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट करना है, मारो लोगों को, ठीक है। तो houses of talukdars were attack, तो उसी के नाम पर उन्होंने क्या तलुकदार्स वगैरह के घरों पे हमला करना चालू कर दिया। आया ना समझ में? तो ये लिमिटेशन है, समझो जरा, ठीक है। पूरी कहानी को क्या करना है आपको, ऐसे माइंड मैपिंग करना है।
टाउन्स में पार्टिसिपेट किया था लोगों ने, कैसे किया, उसकी लिमिटेशन क्या थी, वहां क्या कमी रह गई। अब कंट्री साइड गांव में देखोगे तो पीजेंट्स और ट्राइबल्स ने पार्टिसिपेट किया। पीजेंट्स ने पार्टिसिपेट ऐसे किया लेकिन उनके पार्टिसिपेशन में कमी क्या रह गई, ये कमी थी, ठीक है, कि वो हिंसा पे उतर आए थे। अब ट्राइबल्स की बात करें तो ट्राइबल्स जैसे जो अधिकतर फॉरेस्टेड एरियाज थे, जैसे आंध्र प्रदेश की गुडम हिल्स जो थी, तो यहां पे लोगों ने क्या किया, ट्राइब्स ने, जो ट्राइबल कम्युनिटीज थी, जो आदिवासी समूह था, उन लोगों ने गुरिल्ला वॉरफेयर स्ट्रेटेजी अपनाई। गुरिल्ला वॉरफेयर स्ट्रेटेजी में क्या होता है कि गुरिल्ला के साथ में जाते उन लड़ाई लड़ते हैं, नहीं, गुरिल्ला वॉरफेयर स्ट्रेटेजी में सिंपल सी चीज है कि छुप के हमला करते थे वो, ठीक है। अब देखो हमला करते थे तो यहाँ पे लिमिटेशन में हम वही पढ़ेंगे कि यहाँ पे भी मैसेज को उन्होंने अलग तरह से इंटरप्रेट कर लिया और वो वायलेंस पे आ गए। अब देखो एक फेमस पर्सनालिटी इस चैप्टर से अल्लूरी सीताराम राजू, ठीक है, इंटरेस्टिंग फिगर। तो अल्लूरी सीताराम राजू जो है तो वो बताते हैं कि कैसे ट्राइबल्स ने पार्टिसिपेट किया। तो अल्लूरी सीताराम राजू ने क्या करना स्टार्ट किया कि अपने आजू बाजू के ग्रुप्स को मिला के ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट स्टार्ट किया, ठीक है। वो महात्मा गांधी के आइडिया से इंस्पायर हुए, ठीक। उन्होंने क्या किया, अब लोगों ने देखो ये क्योंकि ट्राइबल कम्युनिटी, तो लोगों ने इन्हें क्या बना दिया, इनकारनेशन ऑफ गॉड बताने लगे कि भगवान का अवतार है। बोला कि इनके पास मैजिकल पावर्स हैं, ये लोगों को हील कर सकते हैं, गोली मारोगे तो बुलेट को भी क्या कर जाएंगे, he could captivate the shot of bullet, ठीक है। आप गोली चलाओगे तो वो ऐसे एक मूवी में होता है ना, गोली लगती है उड़ा दी गोली, तो उस तरह से क्या है, ऐसे गोली की पावर को भी सर्वाइव कर जाते हैं। तो ये सारी चीजें अल्लूरी सीताराम राजू के साथ जोड़ी गई है, ठीक। अल्लूरी सीताराम राजू पे क्वेश्चन आ सकता है। उनका आइडिया क्या था, उन्होंने बोला कि ठीक है बहुत अच्छी बात है, महात्मा गांधी के टुवर्ड्स क्या आइडिया था उनका कि स्वराज लाना बहुत जरूरी है, लेकिन नॉन वायलेंस तरीके से नहीं ला सकते हो आप। बाकी दूसरे आइडियाज पे वो एग्री करते थे, जैसे क्या लिकर वगैरह बैन कर दी जाए, ये सारी चीजें, ठीक है। तो ये क्या है, ट्राइबल ग्रुप्स ने भी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के आइडिया को अपने हिसाब से परसीव करके पार्टिसिपेट किया। लिमिटेशन यही कि वायलेंस हो जाता था। बाद में अल्लूरी सीताराम राजू पकड़े जाते हैं, ठीक है, और फिर वो फोक टेल्स के एक हीरो बन के रह गए, बाकी पार्टिसिपेशन था। अब तीसरा ग्रुप अगर आप देखोगे, प्लांटेशन वर्कर्स, इन लोगों ने भी पार्टिसिपेट किया, ठीक है। अब they had their own notion of Swaraj, उनके लिए स्वराज क्या होता था, ठीक है। तो ये इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट समझना, इस लॉ के थ्रू क्या होता है कि प्लांटेशन वर्कर्स मतलब क्या है, जैसे एक टी प्लांटेशन है तो इस प्लांटेशन फील्ड पे कुछ वर्कर्स को ले आए हैं। अब इस लॉ के चलते क्या होता था कि जो एक बार अंदर आ गया तो वो बिना परमिशन के घर नहीं जा सकता है। अब इन्होंने क्या सोचा, आजादी का मतलब क्या होता है कि आप परमिशन को चूल्हे में डालो और बिना किसी की परमिशन के इस प्लांटेशन फील्ड से बाहर निकल सको। तो लोगों ने इस आइडिया को समझते हुए क्या करना स्टार्ट कर दिया, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को ऐसे परसीव किया कि हाँ अब हम प्लांटेशन फील्ड से बाहर निकल सकते हैं। तो इनका जो नोशन था प्लांटेशन वर्कर्स का, वो नोशन यहीं तक सीमित था। महात्मा गांधी पूरे देश को आजाद करवाना चाह रहे थे और ये अपने आप से क्या क्या आइडिया लेके बैठ गए कि हाँ हमें बस अब ये प्लांटेशन फील्ड के अंदर बाहर जाने की आजादी मिल जाएगी। उन्होंने बोला अब तो आजादी मिलने वाली, तो छोड़ छोड़ के चलो। सारे लोग प्लांटेशन फील्ड छोड़ छोड़ के निकल आए थे, ठीक है, बॉयकॉट ऑफ प्लांटेशन फील्ड। तो प्लांटेशन फील्ड से बाहर निकल आए, रास्ते में कहीं स्ट्राइक चल रही थी उसको ज्वाइन कर रहे थे तो वहां पकड़े गए, फिर वापस उनको लेके आ गए प्लांटेशन फील्ड में। तो इस तरह से उन्होंने भी अपना क्या अपने हिसाब से इंटरप्रेट किया। तो अब ये देखो तीन ग्रुप्स थे, ठीक है, सब डिवाइड करोगे तो चार ग्रुप्स थे, चारों ग्रुप्स के अपने अपने नोशन अलग अलग तरह से पार्टिसिपेट किया। तो क्या समझ में आया आपको? फैक्चुअल डिटेल तो बता दी, कोई एक कॉमन कंसेंसस नहीं थी, ये थे पार्टिसिपेंट ग्रुप्स, कॉमन कंसेंसस नहीं थी, लेकिन उस सारी चीजों के बावजूद हमें क्या देखने को मिला कि लोगों के अंदर एक स्वतंत्र भारत का एक आइडिया, ये जो स्लोगन्स लगाए थे प्लांटेशन वर्कर्स ने कि हमें क्या चाहिए, देश आजाद चाहिए, अब हमें सिर्फ एक एरिया, एक स्टेट या फिर कह सकते हैं कि एक रीजन आजाद नहीं चाहिए। तो पैन रीजनल आइडेंटिटी जो थी वो लोगों की फॉर्म होने लगी। कर रहे थे पार्टिसिपेट, कोई अपने हिसाब से, कोई अपने हिसाब से, लेकिन लोगों को नेशनलिज्म का आइडिया समझ में आने लगा था। फिर क्या होता है कि फिर चौरी चौरा इंसिडेंट होता है। चौरी चौरा इंसिडेंट कब होता है? तो फरवरी 1922, ठीक है, 1922 फरवरी में चौरी चौरा इंसिडेंट गोरखपुर के पास, मैप पे आएगा ये प्लॉट करने को, कर चुके हैं हम और, ठीक है, मैप सीरीज में। तो चौरी चौरा इंसिडेंट जो होता है, तो यहां पे क्या होता है, पुलिस स्टेशन जला दिया जाता है, पुलिस स्टेशन जलाया जाता है, बहुत सारे पुलिस वाले जो रहते हैं, पुलिसमैन जो रहते हैं, तो उनकी डेथ हो जाती है। महात्मा गांधी बोलते हैं कि यार अभी तो इनको ट्रेनिंग देने की बहुत ज्यादा जरूरत है, लोग समझ नहीं रहे हैं कि नॉन कॉपरेशन है क्या चीज, सत्याग्रह का आइडिया समझ नहीं रहे लोग। तो महात्मा गांधी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कॉल ऑफ कर लिया, ठीक है। तो non cooperation movement call off होता है इस इंसिडेंस के बाद में, चौरी चौरा इंसिडेंट 1 मार्क्स में इंपॉर्टेंट है, मैप पे भी आएगा ये, क्लियर है। ये सारा हो गया हमारा। तो यहां तक हमारे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की कहानी आ गई समझ में, पूरा बैकग्राउंड आपको बता दिया मैंने, बैकग्राउंड के साथ साथ में कौन कौन पार्टिसिपेंट्स थे। अब देखो क्या है, टुवर्ड्स सिविल डिसोबीडियंस, ये वाला जो टॉपिक है क्या बोलता है, हेडिंग समझो, टुवर्ड्स सिविल डिसोबीडियंस, कि ऐसा नहीं है कि नॉन कॉपरेशन खत्म हो और अगले दिन बोला चलो पैकअप, और अगले दिन बोल दिया कि नया मूवमेंट लॉन्च करेंगे, ग्राउंड बनाना पड़ता है ना। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट तक कैसे पहुंचे हम? देखो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चला जनवरी 1921 से फरवरी 1922 तक, चौरी चौरा के बाद में कॉल ऑफ कर लिया गया। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हो गया अप्रैल 1930 दांडी मार्च के साथ में। तो बीच वाला जो टाइम पीरियड था इसमें लोग डांडिया नहीं खेल रहे थे, ठीक है। इस बीच वाले टाइम पीरियड में क्या हुआ वो सारे इवेंट्स हम पढ़ेंगे अब, ठीक है। कहानी रिलेट करते चलो। महात्मा गांधी आए, ठीक है, जो भी इशू हुए कौन कौन से हुए, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे क्या हमें इंपैक्ट हुआ, Jallianwala Bagh incident, Rowlatt Act, Khilafat movement, non cooperation movement आता है उसके साथ। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है उस पर एक क्वेश्चन। अब ये ट्रूस पीरियड जो है कि हमारी कंट्री में कुछ नहीं हो रहा है, what was happening in this period, ना नॉन कॉपरेशन चल रहा है ना सिविल डिसोबीडियंस चल रहा है, तब क्या कर रहे थे देश के लोग, पत्ते नहीं खेल रहे थे, कुछ हो रहा था, ठीक है। तो training of people for another mass struggle, जैसे मैंने बताया ना, गांधी जी ने बोला क्या कि चौरी चौरा में जैसे लोगों ने पुलिस स्टेशन जला दिया, तो गांधी जी ने बोला कि यार अभी ट्रेनिंग देने की जरूरत है, ठीक है, ट्रेनिंग देंगे। तो इस तरह से ट्रेनिंग पे फोकस किया गया। उसी समय पे स्वराज पार्टी का क्या हो रहा था, अब देखो आपको ध्यान हो तो मैंने बताया था कि there was a tussle among the Congress leaders की काउंसिल इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने दो ना, करने दो ना, तो कुछ लोगों की बहुत इच्छा थी, तो वो लोग बोलते कि अब तो कोई मूवमेंट भी नहीं चल रहा है, अब तो कर ही लेने दो पार्टिसिपेट। तो वो लोग अपनी एक अलग पार्टी बनाते हैं, CR Das, Motilal Nehru, Jawaharlal Nehru के पिताजी, ठीक है, CR Das, Chittaranjan Das. तो ये लोग क्या करते हैं, ये बोलते हैं कि जो ट्रूस पीरियड है, कोई मूवमेंट नहीं चल रहा है, जब नॉन कॉपरेशन नहीं चल रहा है, तो अब हम पार्टिसिपेट करते हैं किसमें, इलेक्शन में। ये स्वराज पार्टी बनाते हैं and they argue to participate in council election, ठीक है। अब इस बीच में दो फैक्टर्स ने हमारे नेशनलिस्ट कह सकते हैं आइडिया को, नेशनलिज्म के आइडिया को इन्फ्लुएंस किया। वो दो फैक्टर थे, इकोनॉमिक डिप्रेशन जो वर्ल्ड वाइड आ रहा था, और दूसरी चीज थी साइमन कमीशन, ठीक है। तो ये 22 से 30 के बीच में जैसे जो वर्ल्ड वाइड इकोनॉमी जो थी वर्ल्ड वाइड, ठीक है, 9th class में पढ़ा इकोनॉमिक डिप्रेशन आपने, ऑस्ट्रेलिया का जो, ऑस्ट्रेलिया कह रहा हूं, यूएसए का स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है, क्रैश होता है, उसके बाद से पूरी कंट्री के ऊपर इंपैक्ट होने लगता है, पूरे वर्ल्ड के ऊपर इंपैक्ट होने लगता है ना। तो उस इकोनॉमिक डिप्रेशन में क्या होता है, एग्रीकल्चरल प्राइसेस गिर रही थी, ठीक है। तो हमारी इकोनॉमी जो इंडियन इकोनॉमी में अधिकतर फार्मर्स, तो हमारे फार्मर्स जो थे तो वो बहुत ज्यादा डिसकंटेंटेड फील कर रहे थे, ठीक है। Country side was in turmoil, सब कुछ एकदम भूकाल सा आया हुआ था। क्यों? क्योंकि कंट्री साइड में जो पीजेंट्स थे they were not able to sell their harvest and pay revenues. उनकी फसल की कीमतें नहीं मिल रही, उन्हें सही कीमत नहीं मिल रही, तो वो फसल बेचेंगे नहीं, वो फसल नहीं बेचेंगे तो वो रेवेन्यू नहीं दे पाएंगे, जब वो रेवेन्यू नहीं देंगे तो ब्रिटिशर्स अलग परेशान करेंगे। तो पूरी कंट्री, खास करके कंट्री साइड जो था, जो रूरल एरियाज था, उसमें बहुत ज्यादा क्या था, डिस्ट्रेस देखने को मिल रहा था लोगों के अंदर, ठीक है। दूसरी चीज क्या हो रही थी कि इसी समय पे साइमन कमीशन आ गया, बिन बुलाए मेहमान आ गए। साइमन कमीशन क्या है, तो जो टॉरी गवर्नमेंट आई थी, ठीक है, तो वहां पे ब्रिटेन में गवर्नमेंट चेंज होती है, गवर्नमेंट चेंज होती है और जो गवर्नमेंट बनती है तो वो गवर्नमेंट क्या करती है, हमारे यहाँ पे एक कमीशन पहुंचाती है, commission under Sir John Simon. Sir John Simon के लीडरशिप के अंडर में साइमन कमीशन आता है और उन्हीं के नाम के बाद में साइमन कमीशन नाम पड़ गया, ठीक है। अभी जब ये साइमन कमीशन इंडिया में आता है, India to look into the constitutional process, और इंडिया क्यों पहुंचाया जाता है कि जाओ इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन अगर बन रहा है तो उसको कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बनाना है, उनके कॉन्स्टिट्यूशन की पूरी फ्रेमवर्क तैयार करके आ जाओ आप। हमें खुश होना चाहिए था कि चलो कोई तो आ रहा है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनवा रहा है, मतलब हमें आजादी मिलेगी, लेकिन दिक्कत थी इसमें, ठीक है। प्रॉब्लम क्या थी, तो प्रॉब्लम ये थी कि जो साइमन कमीशन आया था इसमें इंडियन एक भी नहीं था। अब जब इंडियन एक भी नहीं है तो हमारे लोग क्या बोलेंगे कि भैया देश हमें चलाना है, ठीक है, लेकिन हमारे लिए कॉन्स्टिट्यूशन कोई और बना के चले जाएगा, ऐसे कैसे चलेगा। तो इंडियंस जो थे वो प्रोटेस्ट कर रहे थे साइमन कमीशन के अगेंस्ट में, demonstration against Simon Commission and treated with slogan go back Simon, go back Simon, ठीक है। तो इस तरह से नारे लग रहे थे कि साइमन कमीशन जो आया इसे वापस किया जाए। तो ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट, स्वराज पार्टी बन रही है, लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है, ठीक है, इकोनॉमिक सेल्फ डिपेंडेंस पे फोकस किया गया, जो हमारी इंडस्ट्रीज थी खादी वगैरह की उन्हें डेवलप करवाई जा रही थी, ठीक है। ये सारी चीजें चल रही थी कब, जो ट्रूस पीरियड था, जब कोई मेजर मूवमेंट नहीं चल रहा है, ठीक है। अब देखो ये जो इकोनॉमिक डिप्रेशन और ये जो साइमन कमीशन आता है, तो इसके चलते उन्हें भी दिख रहा था किसे, ब्रिटेन गवर्नमेंट को, कि यार इंडिया में स्थिति बहुत ज्यादा टाइट होते जा रही है। तो ब्रिटेन ने एक कार्ड खेला यहाँ पे, ठीक है। तो therefore to counter this, counter this मतलब क्या है कि जो भी अभी तक सिचुएशन बिगड़ी है ना यहाँ पे ये, तो इस सिचुएशन को बिगड़ती सिचुएशन को सुधारने के लिए, जो लोगों के अंदर गुस्सा था उस गुस्से को रोकने के लिए क्या किया जाता है, ठीक है। Therefore to counter this, offer of dominion status and round table conference was given, ठीक है। देखो ये
पूरे टॉपिक्स एक साथ रिलेट करते चलना तभी मजा आएगा, ठीक है। क्या किया गया, तो उन चीजों को काउंटर करने के लिए डोमिनियन स्टेटस और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का ऑफर दिया गया। किसे? इंडियंस को। ब्रिटिशर्स ने सोचा कि इंडियंस को अभी बहुत ज्यादा हो हल्ला कर रहे हैं तो कुछ थोड़ा सा लॉलीपॉप टाइप से दे दो तो क्या हो जाएंगे, शांत हो जाएंगे। ये उनकी फ्रेमवर्क थी। क्या, जैसे हम देखते हैं ना कि अगर बहुत ज्यादा डिमांड कर रहे हो और आप उसकी छोटी डिमांड पूरी कर देते हो तो उसे लगता है चलो कुछ तो मिला, वही चीज यहां पे होती है। तो काउंटर this dominion status का ऑफर दिया गया। डोमिनियन स्टेटस क्या है कि तुम अपने हिसाब से अपनी गवर्नमेंट वगैरह बनाते रहना, लेकिन रहोगे तुम ब्रिटेन के अंडर में। कुछ लोग बड़े खुश हुए जो मॉडरेट्स थे, जिन लोगों को ऐसा था कि हाँ कुछ भी दे दो हम तो बहुत खुश है, वो लोग बड़े खुश हुए कांग्रेस में। उन्होंने बोला कि चलो अच्छी बात है, और उन्होंने बोला कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की मीटिंग भी अटेंड कर लेना। उन्होंने बोला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस क्या होता था, तो सारी पार्टी जो थी उन्हें बुलाया जाता था लंदन कि आओ डिनर करेंगे, नहीं मतलब वहां पे डिस्कस करेंगे इश्यूज को। तो ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का ऑफर मिलता है कांग्रेस को और बोलते हैं कि डोमिनियन स्टेटस दे देंगे, बोलो मंजूर है। लेकिन क्या होता है कि जो यंग और रेडिकल लीडर्स थे कांग्रेस में उस समय पे, जैसे जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, ये अब मतलब ये इतने पे नहीं मानने वाले थे। उन्होंने बोल दिया कि क्या बच्चा समझा क्या सभी को, ठीक है, डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए ना, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आएंगे, हम तो लेके रहेंगे क्या, पूरी आजादी, पूर्ण स्वराज। तो यहां पे पूर्ण स्वराज की बात आती है, ठीक। तो जो कांग्रेस सेशन होता है लाहौर सेशन 1929 में, तो इस लाहौर सेशन में जवाहरलाल नेहरू लीड करते हैं और जवाहरलाल नेहरू लीड करने के साथ साथ में वो पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन पास करते हैं और बोलते हैं कि ना डोमिनियन स्टेटस चाहिए ना राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस चाहिए, लेंगे तो पूरी आजादी लेंगे, पूर्ण स्वराज चाहिए हमें, फुल इंडिपेंडेंस चाहिए, ठीक है। और वो बोलते हैं कि जो आने वाली 26 जनवरी है उस दिन हम क्या बनाएंगे, उस दिन हम इंडिपेंडेंस डे बनाएंगे हमारा, ठीक है, उस दिन हमें आजादी मिल जाएगी। तो ऐसा परसीव किया गया था कि उस दिन तक आजादी ले लेंगे। अनफॉर्चुनेटली नहीं मिल पाई, 1947 में मिली 15 अगस्त को, लेकिन 26 जनवरी इस कारण से भी सिग्निफिकेंस रखती है कि इस कांग्रेस सेशन में, लाहौर कांग्रेस सेशन में पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन पास किया गया था। यहाँ पे 1 मार्क्स में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो क्या है, ये पूरा बैकग्राउंड हो गया। तो ये सारी चीजें चल रही थी किस बीच में, ये टाइम पीरियड में, नॉन कॉपरेशन और सिविल डिसोबीडियंस के बीच में। अब देखो महात्मा गांधी सोचते हैं कि भैया अब क्या है, फसल पक चुकी है, ठीक है, तो जैसे बोलते हैं ना लोहा गर्म है मार दो हथौड़ी, तो महात्मा गांधी ने देखा कि अब सही टाइम है दूसरा मास मूवमेंट लॉन्च करने के लिए, ठीक है। एक टाइम ट्रूस पीरियड भी मिल गया है, तो इसी बीच में सॉल्ट मार्च के साथ में सिविल डिसोबीडियंस लॉन्च किया जाता है। सॉल्ट मार्च क्या है, तो इसका बैकग्राउंड समझो। 31 जनवरी 1930, इस दिन के दिन, अब देखो आजादी नहीं मिल पाई थी, हमने सोचा था 26 जनवरी को मिल जाएगी, तो हमने क्या बोला कि 36 जनवरी 1930 को महात्मा गांधी जो हैं, तो उस समय के जो वायसरॉय थे, ठीक है, लॉर्ड इरविन, तो वायसरॉय इरविन को क्या करते हैं, एक लेटर पहुंचाते हैं, हालचाल नहीं पूछे थे। उस लेटर में उन्होंने 11 डिमांड्स डाली थी। क्या थी 11 डिमांड्स? तो अलग अलग डिमांड्स थी, बिजनेस मतलब ग्रुप के साथ जुड़ी हुई थी, ठीक है, उसी के बाद में टैक्स से रिलेटेड कुछ डिमांड्स थी। तो ऐसी 11 डिमांडों का एक लेटर पहुंचाया, ठीक है। तो वायसरॉय इरविन को एक लेटर पहुंचाया जाता है स्टेटिंग 11 डिमांड्स, जिसमें से एक डिमांड थी, one demand was to abolish
सॉल्ट टैक्स, जो आप नमक के ऊपर टैक्स लगा रहे हो, उस टैक्स को अबॉलिश कर दो। महात्मा गांधी ने ये बोला, और महात्मा गांधी मजाक नहीं कर रहे थे इस बार, मजाक के सेंस में महात्मा गांधी ने बोला कि अगर ये बात नहीं मानी लॉर्ड इरविन ने तो हम क्या करेंगे। It was an ultimatum, एक अल्टीमेटम दे रहे हैं कि 30 जनवरी को मैं लेटर दे रहा हूं, आप मेरी डिमांड कब तक मान लो, 11 मार्च तक। 11 मार्च तक अगर डिमांड नहीं मानोगे तो हम एक full fledged civil disobedience movement launch करने वाले हैं पूरी कंट्री में, फिर तुम संभाल नहीं पाओगे, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने एक तरह से क्या दे दी, वार्निंग दे दी। अब सवाल एक यहाँ पे ये भी बनता है, वाई सॉल्ट, वाई सॉल्ट पे मतलब ये सॉल्ट के टैक्स को ही क्यों अबॉलिश करवा रहे थे। यहाँ कहानी जरा रोकते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं क्या क्या है। देखो तो यहाँ पे क्वेश्चन ये बन सकते हैं, Swaraj party formation, reasons for the Swaraj party formation, 1 marks में कौन कौन थे, ठीक है। What were the factors during the truce period which were influencing India's nationalist movement, ठीक है। कौन कौन से फैक्टर्स थे जो ट्रूस पीरियड में, या फिर कह सकते हैं कि जब हम खाली बैठे थे, खाली बैठे थे इन the sense कि जब कोई देश में मेजर मूवमेंट नहीं चल रहा था, तो क्या फैक्टर हमारी कंट्री में चीजों को इन्फ्लुएंस कर रहे थे, इकोनॉमिक डिप्रेशन और साइमन कमीशन। साइमन कमीशन क्या था, इस पे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या है कि what happened in the Lahore Congress session, ये क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। Why we rejected dominion status and round table conference, first round table conference, तो ये सारी चीजों पे क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान रखना आप ये। तो अब देखो यहाँ पे क्या है, तो सॉल्ट मार्च में बैकग्राउंड मैंने आपको बता ही दिया कि महात्मा गांधी लेटर पहुंचाते हैं लॉर्ड इरविन को, 11 डिमांड रहती है, एक डिमांड क्या रहती है उसमें से सॉल्ट टैक्स को अबॉलिश करो। लेकिन अब सवाल ये भी आता है कि सॉल्ट ही क्यों चूज किया गया, एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि why salt was given so importance in the 11 demand which was stated by Mahatma Gandhi, ठीक है। तो सॉल्ट को इसलिए इंपॉर्टेंस दी गई क्योंकि सॉल्ट एक ऐसी चीज है जो इक्वली हर इंसान के द्वारा की जाती है कंज्यूम, रिच हो पुअर हो किसी भी कास्ट का हो, तो हर इंसान से जुड़ी हुई चीज थी। अगली चीज नेचुरली ऑब्टेन होती है हमें और इस पे टैक्स लगा रहे हैं, तो ये ब्रिटिशर्स का ऑपरेसिव क्रूअल फेस दिखाती है ना, तो इसीलिए सॉल्ट, ताकि हम सारे लोगों के सेंटिमेंट्स को जोड़ सकें, इसलिए सॉल्ट को चूज किया गया। होता क्या है, तो इरविन, जो लॉर्ड इरविन थे, तो Lord Irwin was unwilling to negotiate. Lord Irwin ने सोचा कि अल्टीमेटम है ये तो है, क्या हुआ, तो क्या होता है कि महात्मा गांधी लेकिन सीरियस थे। महात्मा गांधी ने बोले ठीक है, नहीं मान रहे हो मेरी बात, ठीक बेटा आप देखो। तो क्या होता है, Gandhi ji started his famous salt march, और जब लॉर्ड इरविन ने ये जो लेटर पहुंचाया था इसे रिजेक्ट कर दिया, when he was not willing to negotiate, जब उन्होंने नेगोशिएट करने से मना कर दिया, तो फिर जैसे कि तय किया गया था 11 मार्च तक का टाइम दिया गया, 11 मार्च खत्म होती तो उन्होंने बोल दिया कि अब रुक जाओ, अब हम एक full fledged civil disobedience movement launch करेंगे। तो सॉल्ट मार्च स्टार्ट होती है, ठीक, सॉल्ट मार्च स्टार्ट होती है, तो यहाँ पे क्या होता है, 24 डेज तक वॉक किया जाता है, ठीक है, पैदल पैदल चलते हैं, 240 माइल्स चलते हैं महात्मा गांधी, अपने 78 वॉलंटियर्स के साथ जाते हैं। 78 वॉलंटियर्स ही क्यों? क्योंकि जो तेज चल सकते थे, ठीक है, ये मतलब ऐसा लगता है कि ऐसा भी कोई कारण होता है क्या, लेकिन यही कारण है, जो तेज चल सकते थे उन वॉलंटियर्स को महात्मा गांधी ने अपने साथ लिया और 240 माइल्स तक 24 डेज तक चले, रुकते थे, ठीक है, अलग अलग गांव में जाके, मतलब अपने आश्रम साबरमती आश्रम से चलना चालू किया, डांडी तक जाएंगे ये, ठीक है, 6 अप्रैल को डांडी पहुंचेंगे ये। तो 24 दिनों तक का ये सफर रहा, जहां जहां जाते थे रुकते थे, लोगों को स्वराज का मैसेज देते थे, बोलते थे कि अब हम जो मूवमेंट लॉन्च करेंगे उसमें कैसे पार्टिसिपेट करना है, क्या नहीं करना है, क्या करना है। तो लोगों को ट्रेनिंग भी देते जा रहे थे, मैसेज पहुंचाते हुए जा रहे थे। अब जब 24 डेज तक चलते हैं ये, इनका जो वॉलंटियर्स के साथ में, इस मार्च को डांडी मार्च कहा गया है या फिर सॉल्ट मार्च कहा गया। फिर क्या होता है, 6 अप्रैल पे वो डांडी पे पहुंचते हैं, सेरेमोनियली वायलेटेड सॉल्ट लॉ। फिर वो वहां पे क्या करते हैं, एकदम प्रो स्टाइल में नमक उठाते हैं और मतलब पानी उठाते हैं, उसे बॉईल करते हैं और बॉईल करने के बाद नमक बन गया। बोलते हैं देखो मैंने नमक बना लिया और टैक्स भी नहीं दिया, क्या कर लिया तुमने। और इस तरह से उन्होंने बोला कि we disobey you, ठीक है, यहां से हम क्या कर रहे हैं, तुम्हें डिसओबे कर रहे हैं। और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट यहां से लॉन्च किया गया, beginning of civil disobedience movement. आया मजा कहानी में। तो देखो नॉन कॉपरेशन के बाद में जो जो एक्टिविटीज हुई पूरे देश में, ठीक है, अब महात्मा गांधी ने बोला कि एक नया मूवमेंट लॉन्च करेंगे तो उसे सॉल्ट मार्च के साथ जोड़ा गया। सॉल्ट मार्च क्या थी, ये सारी चीजें, ठीक। अब ये सॉल्ट मार्च में हुआ क्या क्या वो भी बता दिया मैंने आपको। सॉल्ट मार्च के जैसे सॉल्ट मार्च या फिर कहते हैं कि सॉल्ट लॉ को जब क्या किया गया, वायलेट किया गया, उसी के बाद से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च होता है। अब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में क्या हुआ, तो civil disobedience movement was different for the non cooperation movement. Non cooperation movement भी लॉन्च हुआ था हमारे ही देश में, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी हमारे ही देश में लॉन्च हुआ। दोनों में फर्क क्या था, फर्क समझिएगा। Civil disobedience movement was different from non cooperation movement. In this movement people were now asked to refuse cooperation as well as break colonial rules. Disobey करना, हम क्या करेंगे, पहले तो नॉन कॉपरेशन में हमने सिर्फ कॉपरेशन ही हटाया था, अब कॉपरेशन भी हटाएंगे, उसी के साथ साथ में डिसओबे भी करेंगे। मतलब तुम्हारे गुड्स खरीदेंगे भी नहीं और तुमने जो लॉ बनाया है उन लॉ को भी तोड़ेंगे, जाओ जो करते बने कर लो। तो इस तरह से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट एक बड़ी इंटेंसिटी के साथ लॉन्च किया गया। लोगों ने क्या क्या किया, ठीक है, तो breaking of salt law, manufacturing salt was done in different parts, अलग अलग जगह अलग अलग तरह से क्या किया गया, लोगों ने पार्टिसिपेट किया, सॉल्ट बनाया, सारी चीजें। Foreign clothes were boycotted, liquor shops were picketed. Foreign clothes जो आए थे तो उन्हें बॉयकॉट कर दिया, लिकर शॉप्स वगैरह पे क्या कर दिया, मतलब बंद करवा दी सारी जितनी भी शराब की दुकानें होती थी, देसी विदेशी सब, ठीक। फिर peasants refuse to pay revenue and chaukidari tax. देखो यही बॉयकॉट कर रहे हैं, बोलते हैं कि रेवेन्यू नहीं देंगे, क्यों? Because we are boycotting you या फिर we are disobeying you, तो रेवेन्यू देने से मना बोल दिया, चौकीदारी टैक्स जो लगता था वो देने से मना बोल दिया। They violated forest laws, forest laws वगैरह जो बनाए थे, 9th class में पढ़ा था ना, फॉरेस्ट में नहीं जाने देंगे, तो उन्होंने फॉरेस्ट में जा जाके गुड्स लेके आ गए वहां से। तो ये इस तरह से डिसोबे करना स्टार्ट किया। अब देखो दिखती बात है, ब्रिटिशर्स हाथ पे हाथ रख के तो बैठेंगे नहीं, बोलेंगे चलो भैया डिसोबे करो। उन्होंने क्या रिएक्ट किया होगा, रिएक्शन ऑफ कॉलोनियल गवर्नमेंट। तो कॉलोनियल गवर्नमेंट ने बोला कि तुम लॉज जब ब्रेक करोगे तो वो तो कानून तोड़ रहे हो, तुम अरेस्ट करेंगे तुम्हें। तो they started arresting Congress leaders, जैसे अब्दुल गफार खान, ठीक है, तो जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान है वहां पे इन्हें फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता था। गांधी जी के बहुत बड़े डिसाइपल थे ये, तो इन्हें अरेस्ट कर लिया गया। लोगों के अंदर गुस्सा आ गया कि यार ऐसे कैसे अरेस्ट कर लिया, तो प्रोटेस्टर्स ऑप्टेड फॉर वायलेंस। अब यही गलती कर जाते हैं, ठीक है। इतना सिखाया गांधी जी ने, 24 दिनों तक पैदल चलते हुए आए, लोगों को बताते गए, लेकिन लोगों ने यहाँ पे वायलेंस को ऑप्ट कर लिया, लड़ाई होने लगी, ठीक है। अब जब वायलेंस ऑप्ट करा तो इनका ब्रूटल रिप्रेशन फिर देखने को मिला, ब्रूटल रिप्रेशन बाय ब्रिटिश, ठीक। यहाँ पे शायद ओवरलैपिंग हो गई है कुछ कुछ, तो ब्रूटल रिप्रेशन बाय ब्रिटिश। अब जब लोगों ने वायलेंस को अडॉप्ट किया तो ब्रिटिशर्स ने भी क्या करना स्टार्ट कर दिया, कह सकते हैं कि लोगों को रिप्रेस करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। लोगों के अरेस्ट करना तो ठीक था ही था, लोगों को मारपीट भी चालू कर दी है, तो ये दिक्कतें आने लगी यहाँ पे, ठीक। फिर यहाँ पे Mahatma Gandhi he himself was arrested, Mahatma Gandhi को भी अरेस्ट कर लिया गया। तो अब ऐसा हो रहा था कि जो मूवमेंट चल रहा था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, उस मूवमेंट में थोड़ी सी अनइवननेस आने लगी। महात्मा गांधी ने सोचा कि यार वॉयलेंस भी होते जा रहा है, मूवमेंट में अनइवननेस भी आ रही है, और फिर क्या होता तो वो गांधी जी जो है तो लॉर्ड इरविन के साथ में एक पैक्ट साइन कर लेते हैं, गांधी इरविन पैक्ट साइन होता है यहाँ पे। अब समझना गांधी इरविन पैक्ट क्या है। Gandhi Irwin pact was signed between Lord Irwin and Mahatma Gandhi, and according to the pact civil disobedience movement was called off, ठीक है। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को कॉल ऑफ कर दिया गया कि ठीक है आप बंद कर रहे हैं। उसी के साथ साथ उन्होंने बोला कि तुम प्रिजनर्स को क्या कर दोगे, रिहा कर दोगे, लेकिन प्रिजनर्स को रिहा तो करते नहीं, उल्टे चीजें बदल जाती है, अभी बताऊंगा क्या। तो गांधी इरविन पैक्ट साइन होता है और महात्मा गांधी क्या बोलते हैं कि हाँ ठीक है, मैं तुम्हारे साथ जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है, ध्यान रखना यहाँ पे सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है, ये second round table conference जो थी, तो सेकंड राउंड टेबल फर्स्ट को तो बॉयकॉट कर दिया था, हमने देखा था। क्यों बॉयकॉट करा था? क्योंकि डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए ना, हमें राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जाना है, पूर्ण स्वराज चाहिए। लेकिन गांधी जी जब ये पूरा मूवमेंट थोड़ा सा वॉयलेंट टर्न ले लेता है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, तो एक गांधी इरविन पैक्ट साइन करते हैं और बोलते हैं कि ठीक है मैं लंदन चलूंगा, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में क्या करूंगा, पार्टिसिपेट करूंगा। आफ्टरमाथ, तो गांधी जी लंदन जाते, इधर पीछे से ब्रिटिशर्स क्या करते हैं कि जो मूवमेंट चल रहा था, देखो गांधी जी ने पैक्ट साइन कर लिया तो मूवमेंट में वैसी क्या ताकत नहीं रह गई थी, लेकिन जो लोग थे तो उन लोगों के अंदर थोड़ी सी इच्छा थी कि मूवमेंट को बनाए रखें, तो ब्रिटिशर्स ने उन्हें अरेस्ट करना स्टार्ट कर दिया, जवाहरलाल नेहरू वगैरह इन सारे लोगों को भी अरेस्ट करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो मूवमेंट ने अपनी पॉपुलैरिटी खो दी। गांधी जी कहां जाते हैं, लंदन जाते हैं, तो लंदन में भी कुछ मेजर अचीव नहीं कर पाते हैं। वो वापस आके देखते हैं जब इंडिया में, तो यहाँ पे हमारे लीडर्स को अरेस्ट करके रखा है, छोड़ा नहीं है और ज्यादा लोगों को अरेस्ट कर लिया। तो गांधी जी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करके जब वापस आते हैं तो सोचते हैं कि फिर से एक बार रीलॉन्च किया जाए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को। लेकिन अब इस बार सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जब रीलॉन्च करने की बात करते हैं तो इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि लोगों को लगता है कि यार क्या हो रहा है, कभी लॉन्च कर रहे हैं कभी कॉल ऑफ कर रहे हैं, तो people didn't participated so enthusiastically, ठीक है। लोगों ने इतने एंथुसियाज्म के साथ में फिर पार्टिसिपेट नहीं किया जब फिर से रीलॉन्च किया गया। आया ना समझ में कि गांधी इरविन पैक्ट के बाद में क्या क्या हुआ, ये आफ्टरमाथ। अब सवाल ये आता है क्या कि how participants saw the movement, participants ने कैसे मूवमेंट को देखा, इस चीज को हम क्या करते हैं अब समझते हैं। यहां पे आपको पहले एक चीज ये भी समझना है कि पार्टिसिपेंट ने कैसे देखा हमें, कि who, how, why, meaning of Swaraj. जैसे हमने नॉन कॉपरेशन में देखा कि अलग अलग पार्टिसिपेंट ग्रुप थे, टाउन्स में अलग थे, कंट्री साइड में अलग थे, मतलब कंट्री साइड में हमने देखा पीजेंट्स भी थे, ट्राइबल्स भी थे और प्लांटेशन में अलग थे। तो वैसे ही आपको यहां पे यह समझना है कि नॉन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में कौन कौन पार्टिसिपेंट्स थे। अच्छी ट्रिक बताता हूं। तो हम देखेंगे कि गांव से किस किस ने पार्टिसिपेट किया, शहर से किस किस ने पार्टिसिपेट किया। गांव में जिसने पार्टिसिपेट किया उसका अपोजिट रिच पीजेंट ने भी पार्टिसिपेट किया, पुअर पीजेंट्स ने भी, ठीक है। शहर में मर्चेंट्स और इंडस्ट्रियलिस्ट ने पार्टिसिपेट किया तो वर्कर्स ने भी पार्टिसिपेट किया, ठीक है। तो आपको इतनी चीज ध्यान रखना है क्या कि यहां पे सभी लोगों ने पार्टिसिपेट किया। सभी लोगों ने मतलब कि पांच कैटेगरी है, rich peasants, poor peasants, merchants and industrialist और उनके अपोजिट में वर्कर्स। एक जो इंटरेस्टिंग चीज है वो क्या है कि यहां पे वुमेन ने भी पार्टिसिपेट किया। अब जब वुमेन ने भी पार्टिसिपेट किया तो वुमेन, गांव की महिलाओं ने भी और शहर की महिलाओं ने भी। तो ये पांच ग्रुप से आपको ध्यान रखना है कि इन पांच ग्रुप्स ने क्या किया, पार्टिसिपेट किया कहां पे, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। तो ठीक है, अब हु, ये क्वेश्चन का सवाल मिल गया आपको कि who are the participants, तो ये थे। अब हाउ, कैसे पार्टिसिपेट किया वो भी देखेंगे, और क्यों पार्टिसिपेट किया, मतलब उनका स्वराज को लेकर आइडिया क्या था, वो क्यों पार्टिसिपेट करना चाहते थे। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में पार्टिसिपेट करना सिर्फ पूरी देश की आजादी नहीं, उनका भी कुछ अपना स्वार्थ जुड़ा हुआ था, ठीक है। तो ये सारी चीजें देखेंगे हम। चलो अब स्टार्ट करते हैं। रिच पीजेंट्स, तो they were not in position to pay revenue demanded by government, ठीक है। Government also refused to reduce revenue. कहानी सुनो रिच पीजेंट्स की क्या है। देखो, क्रॉप फेलियर हो रही थी, इकोनॉमिक डिप्रेशन था, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई अभी। तो लोगों को क्या लग रहा था, प्राइस भी नहीं मिल रही थी। तो जो रिच पीजेंट्स थे इन्हें क्या करना पड़ता था, टैक्स तो इन्हें भी देना पड़ता था। इन्होंने ब्रिटिशर्स से डिमांड करी होगी कि रेवेन्यू कम कर दो थोड़ा सा, हम तो तुम्हारे दोस्त हैं, ये वो सारी चीजें। लेकिन ब्रिटिशर्स ने क्या कर दिया, government also refuse to reduce revenue. तो इन्होंने ये सोचा कि इससे अच्छा गवर्नमेंट को ही हटा दो ना, ब्रिटिशर्स ही चले जाएं तो कितनी अच्छी बात होगी। तो उन्होंने इस आइडिया में आके, therefore rich peasants were enthusiastic supporters of civil disobedience movement. तो उन्होंने सोचा कि हाँ हाँ बहुत अच्छी बात है, क्या कि इनका सपोर्ट करो, इनका सपोर्ट करेंगे तो उससे क्या मतलब, कांग्रेस पार्टी का सपोर्ट करो, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का सपोर्ट करो, ताकि अगर ब्रिटिश चले ही गए तो ना टैक्स देने की झंझट ही नहीं रहेगी कुछ। तो उस तरीके से उन्होंने इस आइडिया के साथ में पार्टिसिपेट किया, ठीक है। लेटर डेवलपमेंट अब क्या होता है, देखो वो पार्टिसिपेट तो बहुत एंथुसियास्टिकली करते हैं, लेकिन जब बाद में महात्मा गांधी क्या कर देते हैं, महात्मा गांधी कॉल ऑफ कर लेते हैं ना सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को, तो उनको ऐसा लगता है कि यार हमारी डिमांड पूरी नहीं हो पाई है, ठीक है, हम रेवेन्यू तो हमें अभी भी देना पड़ेगा, रेवेन्यू से छुटकारा नहीं मिल पाया, तो वो बड़े डिसअपॉइंटेड फील करने लगे रिच पीजेंट्स, ठीक है। तो ये रिच पीजेंट्स का पार्टिसिपेशन का नोशन बताया मैंने आपको। वहीं पर अगर आप पुअर पीजेंट्स का देखोगे तो रिच पीजेंट्स और पुअर पीजेंट्स दोनों अपोजिट पोल पे आ गए। क्यों? क्योंकि पुअर पीजेंट्स को टैक्स देना पड़ता था। किसको? पुअर पीजेंट्स को रिच पीजेंट्स को टैक्स देना पड़ता था। तो ये तो इनके अपोजिट में ही रहेंगे हमेशा, ठीक है। तो पुअर पीजेंट्स ने लेकिन लोअर रेवेन्यू डिमांड्स के चलते कि हाँ रेवेन्यू कम हो, एक तो ये उनकी डिमांड कॉमन में हो गई, लेकिन उसी के साथ साथ में जो टीनेंट्स थे,
Wanted land rent paid to the landlords to be reduced और रेमिटेड। क्या होता है कि जिस टीनेंट के पास में, जिस किसान के पास में खुद की जमीन नहीं होती है, तो वो रिच पीजेंट्स के लैंडलॉर्ड्स के खेतों में काम करता था और लैंडलॉर्ड्स के खेतों में काम करके इन्हें रेंट देता था। अब मैंने बताया क्रॉप्स की कीमत ही नहीं मिल रही थी इकोनॉमिक डिप्रेशन के चलते, तो पुअर पीजेंट्स की ये डिमांड थी कि रिच पीजेंट्स को हम टैक्स ना दें, तो दोनों की डिमांड्स कंफ्लिक्टिंग हो गई। इन्हें तो पैसा चाहिए रहेगा, ये बोल रहे हैं हम इन्हें पैसा ना दें, तो टीनेंट्स की ये डिमांड रहती थी एक, और इस डिमांड के साथ उन्होंने सोचा कि चलो पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। ऑफन ज्वाइंट रेडिकल मूवमेंट्स। एक दिक्कत ये भी होती थी कि सोशलिज्म और कम्युनिज्म के आइडियाज के इन्फ्लुएंस में आके कभी कभी रेडिकल मूवमेंट्स को भी ज्वाइन कर लेते थे पुअर पीजेंट्स, ठीक है। हिंसा में उतर आते थे, लड़ने भिड़ने में उतर आते थे, क्योंकि हम 9th class में आपने रशिया वाला जो चैप्टर पढ़ा है उससे रिलेट करो, यहाँ पे हमने देखा था कि पुअर स्ट्रेटा जो था सोसाइटी का, उसके बीच में सोशलिज्म के आइडिया, ठीक है, उसके बीच में कम्युनिज्म के आइडिया जो है बहुत पॉपुलर हुए थे, तो इन लोगों ने पार्टिसिपेट किया और वो रिच पीजेंट्स के ऊपर हमले वगैरह कर देते थे। तो ये थोड़ी सी क्या थी, लिमिटेशन थी जो जब पुअर पीजेंट्स ने पार्टिसिपेट किया, ठीक है। तो one of the participant group of civil disobedience movement was against the another participant group, clear है। Congress was unwilling to support no rent campaign, और ये जो बोल रहे थे कि हम रिच पीजेंट्स को टैक्स ना दें, हमारी ये land rent paid to be landlords to be reduced और रेमिटेड, तो इस डिमांड को नो रेंट कैंपेन कहा गया। और कांग्रेस इस नो रेंट कैंपेन को सपोर्ट नहीं करना चाहती थी। क्यों? क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि अगर नो रेंट कैंपेन को सपोर्ट करेंगे तो रिच पीजेंट्स का सपोर्ट हट जाएगा हमसे। वही कांग्रेस विडंबना में फंस गई, यहाँ पे डिलेमा में फंस गई है। और यही चीज यहाँ पे भी आएगी क्या कि यहाँ पे डिलेमा अगर देखा जाएगा, ठीक है, तो पीजेंट्स और इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं, तो पीजेंट्स और इंडस्ट्रियलिस्ट और वर्कर्स दोनों के अगेंस्ट में क्या है, दोनों के अगेंस्ट में भी कंफ्लिक्टिंग आपको आइडियाज देखने को मिलेंगे। जैसे कंफ्लिक्टिंग आइडियाज यहां थे, तो कांग्रेस बेचारी क्या होती है, हर बार फंस जाती है ऐसा कि किसको सपोर्ट करें। वही टाउन्स और सिटीज में भी उसी सिचुएशन में फंसेगी अभी, ठीक। अब विमेन को हम पढ़ेंगे, विमेन के पहले ये वाला सेक्शन पढ़ते हैं। देखो तो टाउन्स और सिटीज में एक ग्रुप जो पार्टिसिपेंट का था वो कौन सा था, मर्चेंट एंड इंडस्ट्रियलिस्ट। मर्चेंट्स ने और इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों ने भी क्या किया, पार्टिसिपेट किया। For expanding their business they reacted against colonial policies that restricted business, ठीक है। अब मर्चेंट्स और इंडस्ट्रियलिस्ट चाहते थे कि वो अपने बिजनेस को बड़ा करें, लेकिन वो अपने बिजनेस को बड़ा नहीं कर पा रहे थे। क्यों? क्योंकि उन्हें दिख रहा था कि ब्रिटिशर्स की जो पॉलिसी है वो पॉलिसी बिजनेस को रिस्ट्रिक्ट करती है, इंडियन बिजनेसमैन बड़ा नहीं हो पा रहा था। तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम कांग्रेस को सपोर्ट करें, कांग्रेस को सपोर्ट करेंगे तो अपने आप हमारा बिजनेस एक्सपैंड होगा, ठीक है। तो इसी के लिए उन्होंने formation of industrialist and commercial Congress, ये बॉडी बनाई गई, ग्रुप बनाया 1920 में। उसी के साथ में FICCI, homework देता हूं, चलो अभी डालोगे कमेंट सेक्शन में क्या कि FICCI का फुल फॉर्म क्या है। एक और ऑर्गेनाइजेशन बनाई सारे इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों ने ताकि वो ब्रिटिशर्स को क्या कर सके, कलेक्टिवली अपोज कर सके, ठीक। तो ये उनका पार्टिसिपेशन था। ये बता रहा हूं how and why, ठीक है। वाई तो वो ब्रिटिशर्स की जो पॉलिसी थी इंडस्ट्रियल पॉलिसी उसके अगेंस्ट में, और उन्होंने ऐसी ऑर्गेनाइजेशन वगैरह बना के पार्टिसिपेट करा। Participation was led by Industrialist, prominent industrialist such as Purushottam Das Thakurdas, GD Birla, तो ये कुछ बड़े नाम है जिन लोगों ने क्या किया, जिन लोगों ने पार्टिसिपेशन को लीड किया था, इंडस्ट्रियलिस्ट और बिजनेसमैन का जो, मर्चेंट्स का जो पार्टिसिपेशन था उसको लीड किया था। यहां पर देखो इनकी एस्पिरेशंस और कंसर्न्स को समझते हैं। क्या होता है, इन्होंने पार्टिसिपेट किया और बहुत ज्यादा पैसे भी देते थे ये, मतलब एक तरह से देखा जाए तो फाइनेंशियली क्या होता था, कांग्रेस पार्टी को सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन इनका कंसर्न ये था कि कांग्रेस अगर वर्कर्स की डिमांड को इंक्लूड करेगी, वर्कर्स की क्या डिमांड रहती थी, वर्कर्स पहली बात तो लार्ज नंबर में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, ठीक है, और जैसे इंडस्ट्रियलिस्ट जब पास में आ रहे थे तो वर्कर्स अलूफ हो रहे थे। अधिकतर यह रहता था कि वर्कर्स क्या रहते थे, इनको ये कंसर्न रहता था कि जो कांग्रेस पार्टी है तो सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जो बाद के लीडर्स हैं, तो वो लोग सोशलिज्म आइडिया को सपोर्ट कर रहे हैं, सोशलिज्म की जो आइडियोलॉजी उसे सपोर्ट कर रहे हैं। तो इंडस्ट्रियलिस्ट को ऐसा लगता था कि यार ये वर्कर्स की तरफ ज्यादा झुक रहे हैं कांग्रेस वाले, तो उनको ये डर लगा रहता था कि ऐसा ना हो कि कांग्रेस हमारी डिमांड्स को उतनी इंपॉर्टेंस ना दे। आया ना समझ में? तो वही लैक ऑफ ट्रस्ट कह लीजिए या फिर कह सकते हैं मिस इंटरप्रिटेशन हो रहा था जो पार्टिसिपेंट ग्रुप्स थे। तो ये की लिमिटेशन है। आगे लिमिट्स में और स्पेसिफिकली पढ़ेंगे हम ग्रुप के साथ में। बाकी आपको ध्यान रखना है कि अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया कि merchants and industrialist participated in civil disobedience movement and what were the limitations, तो ध्यान रखना कि इनका कंसर्न ये था कि कांग्रेस वर्कर्स की तरफ ज्यादा रुझान दिखा रही है अपना, ठीक है। वर्कर्स ने कैसे पार्टिसिपेट किया, not participated in large number. पहली बात तो वर्कर्स ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं करे, क्यों? क्योंकि उनका वर्कर्स का जो ऑब्जेक्टिव था तो वो सोशलिज्म आइडियोलॉजी के साथ था, और कांग्रेस जो थी तो कांग्रेस उनको इतना कह सकते हैं कि वेटेज नहीं देती थी, ठीक है। फिर क्या होता है, industrialist came closer, workers stayed aloof. और जैसे जैसे इंडस्ट्रियलिस्ट ज्यादा डोमिनेट करेंगे कांग्रेस में, वर्कर्स ने बोल दिया कि नहीं हमें तो लेना ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वर्कर्स की लड़ाई इंडस्ट्रियलिस्ट के अगेंस्ट होती थी हमेशा, टैक्स क्या बोलते हैं, सैलरी बढ़ाओ और ये प्रोटेस्ट वो प्रोटेस्ट, तो इन दोनों का आपस में नहीं जमता था। उसका उस बीच में फंस कौन जाती थी, उस बीच में फंस जाती थी कांग्रेस, ठीक है। Still Gandhian ideas dominated among some workers. तो कभी कभी लेकिन जैसे महाराष्ट्र वाला जो कुछ एरिया था तो वहां पे गांधीयन आइडिया डोमिनेट करता था वर्कर्स के बीच में, लेकिन कि गांधी जी के आइडियाज के हिसाब से वो कभी कभार पार्टिसिपेट कर लिया करते थे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। Reluctance of Congress to support worker, लेकिन इसी के साथ साथ में कांग्रेस भी वर्कर्स को सपोर्ट नहीं करती थी ज्यादा। कांग्रेस क्यों सपोर्ट नहीं करती थी वर्कर्स को? तो सिंपल सी चीज है, कांग्रेस को ऐसा लगता था कि इंडस्ट्रियलिस्ट ज्यादा काम के हैं, ये फंड देते हैं, वर्कर्स किसी काम के नहीं है। तो कांग्रेस जो मैंने बताया आपको कि हमेशा डिलेमा में रहती थी, ठीक। अब वुमेन का अगर पार्टिसिपेशन देखोगे तो this was unique in civil disobedience movement. Non cooperation movement में वुमेन ने पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन सिविल डिसोबीडियंस में किया है, ठीक है। तो लार्ज स्केल पार्टिसिपेशन देखने को मिला दोनों जगह, कंट्री साइड में भी और टाउन्स एंड सिटीज में भी। Participated in protest marches, manufactured salt and picketed foreign clothes and liquor shops. तो रोड पे उतर के आई महिलाओं और बराबर महिलाओं ने क्या किया, सहयोग किया, ठीक है। Service to the nation was a sacred duty of women. अब देखो यहाँ पे क्या है, महात्मा गांधी ने बताया ऐसा कि क्या वुमेन जो पार्टिसिपेट कर रही है बहुत अच्छी बात है, उनका ये क्या है, उनका एक धर्म हो गया एक तरह से, सेक्रेड
ड्यूटी बता दी कि ये तुम्हारा क्या है, तुम्हारे लिए पूजा तुल्य होगा अगर तुम क्या करो, पार्टिसिपेट करोगी देश की सेवा में। तो इस तरह से बहुत बड़ा चढ़ा दिया गया विमेन को। लेकिन सवाल ये आता है कि क्या इससे विमेन का अपलिफ्टमेंट हो गया? अपलिफ्टमेंट लेकिन नहीं हुआ। लोगों की जो सोच थी ना, सोच यही थी कि वुमेन को सेकंड फ्रंट पे रखा जाए डिस्पाइट their active participation. उन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया लेकिन उतना ज्यादा उनका कह सकते हैं कि सोसाइटल पोजीशन में चेंज नहीं आया, ठीक है। तो ये एक लिमिटेशन थी कि पार्टिसिपेशन हुआ लेकिन उस तरह से रिकग्निशन नहीं मिला वुमेन को। ये सारी चीजें हो गई है। अब हमने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट भी देख लिया, ठीक है, सॉरी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी देख लिया। अच्छा एक चीज मैं बताता हूं आपको, एक क्वेश्चन ऐसा बनता है, नॉन कॉपरेशन सिविल डिसोबीडियंस दोनों अलग अलग टॉपिक हैं। क्वेश्चन लेकिन ऐसा आ जाएगा कि compare and contrast non cooperation movement with civil disobedience movement. ध्यान रखना है आपको, एक तो क्या लिख दो, ईयर लिख दो कि एक दूसरे ईयर में चालू हुआ, ये कब किस ईयर में चालू हुआ, 21 22 इधर आप फिर दूसरा जो ले जाओगे तो सिविल डिसोबीडियंस में क्या ले जाना कि अप्रैल 32 मार्च 31, ठीक है। फिर अगली चीज क्या कर सकते हो आप और कंपेयर कंट्रास्ट में कि विमेन ने पहली बार पार्टिसिपेट किया सिविल डिसोबीडियंस में, नॉन कॉपरेशन में विमेन ने पार्टिसिपेट नहीं किया, ठीक है। वहां पे हिंदू मुस्लिम यूनिटी देखने को मिल रही थी नॉन कॉपरेशन में, यहां पे हिंदू मुस्लिम यूनिटी देखने को नहीं मिल रही है। वो कॉल ऑफ क्यों किया गया था? वो कॉल ऑफ किया गया था चौरी चौरा इंसिडेंस के बाद में। ये कॉल ऑफ क्यों किया गया था? तो गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ था। तो इस तरह से आपको इंटर रिलेटेड स्टडी करना सीखना है, ठीक है। ये हो गया एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब अगर बात करें जाए लिमिटेशन की, the limits of civil disobedience, इस हेडिंग में क्या बताया गया है? जिस तरह से हमने देखा क्या कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की लिमिटेशन क्या थी, सबके अलग अलग नोशंस थे। यहां पे भी हमें ध्यान रखना है कि 1, 2, 3 और 4, ये चार मेजर हेडिंग्स ध्यान रखो कि ये चार मेजर हेडिंग्स में आपको समझ में आएगा कि क्या लिमिटेशन थी। पहली लिमिटेशन थी कास्ट इश्यूज। क्या होता था कि अनटचेबल्स या फिर लोअर कास्ट जो थे, तो लोअर कास्ट ग्रुप ने एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं किया क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि Congress was a party dominated by upper caste, Sanatanis वगैरह जो थे वो डोमिनेट करते थे, और इसीलिए कांग्रेस पार्टी भी क्या करती थी, कांग्रेस पार्टी ये सोचती थी कि अनटचेबल्स को ज्यादा इंक्लूड नहीं किया जाए, क्यों उन्हें इंक्लूड करेंगे तो जो सनातनीज हैं अपर कास्ट के लोग हैं वो क्या हो जाएंगे, अपने आप को एलिनिएटेड फील करने लगेंगे कि हमारे साथ में अनटचेबल्स कैसे बैठ सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये कांग्रेस का व्यू पॉइंट था कि इन्हें खुश रखना है तो इन्हें इंक्लूड नहीं किया जाए। लेकिन वहीं पे बात क्या होती है, गांधी जी क्या कहते हैं, गांधी जी का आइडिया दूसरा था। गांधी जी ने बोला कि सोसाइटी का अपलिफ्टमेंट चाहते हो तो एक ग्रेटर इंटीग्रेशन की जरूरत होगी ही होगी, ग्रेटर इंटीग्रेशन की जरूरत है, और उन्होंने अनटचेबल्स को हरिजन की तरह कंसीडर किया, ठीक है। तो वो पूरी तरह से चाहते थे, लेकिन कांग्रेस के कुछ लीडर्स अपर कास्ट मेंबर्स को ज्यादा सपोर्ट करते थे as compare to the so called untouchables, ठीक है। अब इसी के चलते जब अनटचेबल्स को ऐसा लग रहा है कि यार हमारे को नेग्लेक्ट किया जा रहा है, तो they began demanding रिजर्व सीट्स, ठीक है, reserve seats, separate electorate. Reserve seats तो समझ में आ गया आपको कि 100 सीट्स हैं, तो उन्होंने बोल दिया कि 100 में से क्या रहेगा, 100 में से 50 सीट्स आप दे दो किसके लिए, अनटचेबल्स के लिए, एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो वो रिजर्वेशन हो गया। वहीं पे सेपरेट इलेक्टोरेट की भी बात करने लगे, क्या कि कंट्री का एक पार्ट जो रहेगा, जैसे पाकिस्तान एक सेपरेट इलेक्टोरेट है जो मुस्लिम्स के लिए बनाया, तो अनटचेबल्स ने भी सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड करना स्टार्ट कर दी। क्यों? क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि क्या हो रहा है यहां पे, हमारे साथ में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। और एक ये बड़ी लिमिटेशन रही सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की कि कास्ट इनइक्वालिटीज जो थी उस कारण से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में अनटचेबल्स ने एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं किया। ये कास्ट इनइक्वालिटीज हो गई, तो ये तो कास्ट एक बड़ा ग्रुप बता दिया मैंने आपको। वैसे ही कास्ट के ऊपर से क्या था, या फिर कह सकते हैं कि कास्ट इश्यूज के ऊपर दो इंडिविजुअल्स के बीच में भी कंफ्लिक्ट थे। Doctor B R Ambedkar इस सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड को क्या कर रहे थे और बढ़ावा दे रहे थे। महात्मा गांधी इनके अगेंस्ट में थे सीधे। महात्मा गांधी ने बोल दिया कि इस समय ऐसा नहीं है कि आपके इस अंग में, जैसे मान लो ये हाथ है हमारा, इस हाथ में प्रॉब्लम है तो ऐसा है कि हाथ को काट के फेंक दो अलग, उसका इलाज करोगे ना आप। महात्मा गांधी बोलते हैं कि सेपरेट इलेक्टोरेट क्यों मांग रहे हो तुम, इसी देश में रहो, हम तुम्हें रिजर्वेशन दे देते हैं, ठीक है। लेकिन बी आर अंबेडकर शुरुआत में मान ही नहीं रहे थे, बोले थे नहीं नहीं हमें तो एक अलग देश चाहिए अपलिफ्टमेंट के लिए अनटचेबल्स के, ठीक है। तो उन्होंने ही organise Dalit into depressed class association, ध्यान रखना ये एक और ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म है doctor B R Ambedkar, depressed class association, ठीक है। फिर क्या होता है, he started demanding separate electorates for Dalit and Mahatma Gandhi was against this. जब महात्मा गांधी इसके अगेंस्ट में थे तो गांधी जी का पोजीशन के चलते गांधी जी ने बोल दिया कि मैं क्या करता हूं, भूख हड़ताल पे बैठता हूं, ठीक है, फास्ट अनटू डेथ, जब तक मतलब अगर तुम इस अपनी डिमांड को नहीं डालोगे तो मैं खाना नहीं खाऊंगा, ठीक है। तो उस तरह से महात्मा गांधी क्या करते हैं, प्रोटेस्ट पे बैठते हैं और फिर बी आर अंबेडकर को बात मानना पड़ती है और जो सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड थी उसे ड्रॉप करके रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी ला दी जाती है कि हाँ अनटचेबल्स को रिजर्वेशन दिया जाएगा। और ये जब होता है तो जो पैक्ट साइन होता है बी आर अंबेडकर और डॉक्टर बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में, उस पैक्ट को कहा गया है पूना पैक्ट, ठीक है, पूना पैक्ट हो गया। कब होता है ये? सितंबर 1932, सितंबर 1932 में पैक्ट को साइन किया जाता है। आगे अगर आते हैं हम तो देखो ये तो मैंने आपको दो लिमिटेशन बता दी, कास्ट इश्यूज या फिर और फिर कह लो पूना पैक्ट एक्सप्लेन कर देना, या फिर इंडिविजुअल्स में ये समझने के लिए लिखा है इंडिविजुअल्स में जो कंट्रोवर्सी थी या फिर जो कंफ्लिक्ट थे among the ideology of doctor B R Ambedkar और महात्मा गांधी। वैसे ही रिलीजियस इशू भी थे। क्या होता है कि हिंदू मुस्लिम के बीच में जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में यूनिटी देखी थी वो यहां पे क्या है, उतनी यूनिटी देखने को नहीं मिल रही थी। क्यों? क्योंकि Congress came to be visibly associated openly with Hindu religious nationalist Hindu Mahasabha. तो ऐसा देखा जा रहा था कांग्रेस में डोमिनेट कौन करने लगे, हिंदू रिलीजन के लीडर, ठीक है। तो मुस्लिम रिलीजन के जो लीडर्स थे वो अपने आप को अलग थलग पाने लगे। मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन हो गया, उस समय पे और भी दूसरी अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस बन गई, ठीक है। तो हिंदू और मुस्लिम के बीच में जो डिवाइड था वो बढ़ता चले गया, ठीक है। अब क्या होता था, religious processions with militant fervour, ठीक है, provoking Hindu Muslim communal clashes. तो अधिकतर ऐसे इंसिडेंट्स देखने को मिल रहे थे 1930 31 तक आते आते, क्या कि हिंदू मुस्लिम क्लैशेस होते थे। तो उसके चलते क्या है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की एक लिमिटेशन ये रही कि हिंदूज और जैसे हिंदूज डोमिनेट कर रहे थे तो मुस्लिम्स ने फिर बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट नहीं किया। मुस्लिम लीग वगैरह इस तरह से जो ऑर्गेनाइजेशन बन गई थी तो ये क्या कर रही थी, ये कम्युनल डिवाइड को और बढ़ा रही थी। क्लियर है। अगली चीज क्या है कि यही रिलीजियस इशू का अगर इंडिविजुअल एग्जांपल देखो कि इंडिविजुअल लिमिटेशन क्या रही, तो मोहम्मद अली जिन्ना भी क्या बोल रहे थे, मोहम्मद अली जिन्ना डिमांड लेके बैठ गए अपनी क्या कि हम तो सेपरेट इलेक्टोरेट रहेंगे, ठीक है, सेपरेट इलेक्टोरेट लेके रहेंगे। तो फिर उनको कैसे भी बहला फुसला के इस चीज पर रेडी किया गया कि नहीं नहीं सेपरेट इलेक्टोरेट जो पाकिस्तान की डिमांड थी। एक बार एक ऐसा सिचुएशन आता है जब उनको मना लिया जाता है कि तुम रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी ले लो, लेकिन फिर क्या होता है तो कुछ हिंदू लीडर्स जैसे हिंदू महासभा के MR Jayakar, तो उन्होंने साफ मना बोल दिया कि नहीं रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी भी नहीं देंगे। तो they failed negotiation over the demand of reserve seat in central assembly and representation in Bengal and Punjab province, ठीक है, जहां पे मुस्लिम डोमिनेटेड प्रोविंस थी, तो उन्होंने बोला था कि वहां पर रिजर्वेशन दे देंगे आपको, लेकिन जब ये नेगोशिएशन फेल हो जाते हैं, ठीक है, तो मेन नेगोशिएशन फेलियर का कारण ये रहता है अपोजिशन बाय MR Jayakar, ठीक है, और मोहम्मद अली जिन्ना भी जो थे तो वो अपनी डिमांड पे एग्री नहीं हो रहे थे। तो इस तरह से क्या ये इंडिविजुअल लेवल पे भी कंफ्लिक्ट्स थे हिंदू मुस्लिम के बीच में, ठीक है। तो these all points prove to be the limitation of civil disobedience movement, ठीक है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की ये लिमिटेशन हमने देखी यहाँ पे। तो अब मुझे ऐसा लगता है कि आपको आइडियाज क्लियर हो गए, नॉन कॉपरेशन, कारण, बैकग्राउंड, ठीक है, ये सारी चीजें, फिर उसमें किस किस ने पार्टिसिपेट किया वो सारी चीजें, ट्रूस पीरियड जो था तो उसमें क्या क्या हुआ वो सारी चीजें, चैप्टर रिकॉल कर रहे हैं हम पूरा, तो उसमें स्वराज पार्टी हो गया, इकोनॉमिक डिप्रेशन हो गया, साइमन कमीशन हो गया, ये सारी चीजें, सॉल्ट मार्च और फिर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च किया जाता है। सिविल डिसोबीडियंस और नॉन कॉपरेशन में फर्क, ठीक है, वो हो गया। उसके बाद में पार्टिसिपेंट्स कौन कौन थे, तो पार्टिसिपेंट्स में आपको गांव और शहर ध्यान रखना है। गांव में से कौन कौन से पार्टिसिपेंट, रिच पीजेंट्स और पुअर पीजेंट्स, शहर में थे इंडस्ट्रियलिस्ट और वर्कर्स, और वुमेन एक नया पार्टिसिपेंट ग्रुप आ गया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का, ठीक है। अब लिमिटेशन में हमने आपको कास्ट और रिलीजन, तो कास्ट में इंडिविजुअल्स, रिलीजन में इंडिविजुअल्स, हो गया चैप्टर 20 सेकंड में रिवाइज। चलो अब देखो लास्ट टॉपिक जो है आपका, the sense of collective belonging, nation to nationalism. आपने देश तो बना लिया, आजाद करवा लिया, लेकिन लोगों को भी तो ऐसा लगना चाहिए कि वो एक ही देश के लोग हैं। फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म कैसे लाओगे, ठीक है। तो सवाल ये आता है कि ये नेशनलिज्म की फीलिंग को कैसे अचीव करोगे आप? ये कोई ऐसा इंजेक्शन में भर के थोड़ी ना डाली जा सकती कि तुम्हारे को इंजेक्शन लगा देते लाओ नेशनलिज्म का। बच्चा जब पैदा होता पोलियो की, मतलब थोड़े समय के बाद में ड्रॉप्स पिलाते हैं ना, तो पोलियो की ड्रॉप्स पिलाते हैं हम, दूसरे दूसरे इंजेक्शन लगते हैं, ठीक है। तो उस तरह से नेशनलिज्म का कोई ऐसा नहीं लगता कि तुम्हारे अंदर क्या है कि इंडिया के प्रति, अब छोटा बच्चा होगा वो 10 साल का होगा जैसे, ठीक है, तो वो क्या होगा, इंडिया की टीम जब जीतेगी तो उसके अंदर भी क्या होगा, उसके अंदर भी जोश आएगा। तो वो कोई इंजेक्शन नहीं लगाया जाता उसे नेशनलिज्म का, वो तो क्या होती है धीरे धीरे फोर्ज होती है, धीरे धीरे बनती है अपने आप। तो वही चीज की कैसे बनाओगे वो नेशनलिज्म को, कैसे अचीव करोगे, ठीक है। तो Achieved partly through the united struggle. तो ये नेशनलिज्म की फीलिंग एक तो क्या है कि साथ में स्ट्रगल कर रहे हैं, वही चीज जो हमने चैप्टर के स्टार्टिंग में पढ़ी, साथ में जब लड़ाई लड़ोगे किसी चीज की तो आप एक साथ ही बन जाओगे ना। तो एक तो यूनाइटेड स्ट्रगल के कारण हमारे अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग आ रही थी, और दूसरा partly through the cultural processes, हमने कल्चर के थ्रू भी क्या करने की कोशिश करी है, हमने कल्चर के थ्रू भी इस मूवमेंट को फोर्ज करने की कोशिश करी है, ठीक है। तो history, friction, folklores and songs, देखो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अलग ही, how the sense of collective belongingness was forged during national movement, या फिर नेशनल मूवमेंट में नेशनलिज्म की फीलिंग को स्ट्रॉन्ग करने के लिए किन किन कह सकते हैं किन किन वेज का सहारा लिया गया था, या फिर how cultural processes helped in the formation of nationalism in India. आया ना में क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है, हमें ध्यान रखना है कि ये सारे पॉइंट्स डालना है। तो क्या है, हिस्ट्री जो थी, तो हिस्ट्री, फ्रिक्शन, फोकलोर, सॉन्ग्स, इन सारी चीजों की मदद ली जाती थी, पॉपुलर प्रिंट्स, सिंबल्स, ये सारी चीजों की मदद ली जाती थी। वन बाय वन अब समझते हैं सारी चीजों को। तो India came to be visualised with the image of Bharat Mata, ठीक है। मैंने जैसे क्या कहा आपको कि विजुअलाइजेशन स्टार्ट होता था, हमने कहां पढ़ा है ये नेशनलिज्म इन यूरोप में, कि वो क्या करते हैं, एलेगरी बना देते हैं ताकि लोग, देश के लोग उस फीमेल फिगर, उस एलेगरी की तरफ क्या करें, अपने अपने सेंटिमेंट्स को एक्सप्रेस कर सके। तो वैसे ही भारत माता बना दी गई है। आज कहीं आरती चलेगी भारत माता की तो आपको क्या लगेगा कि यार ये मेरे देश से जुड़ा हुआ नेशनलिज्म की फीलिंग आपके अंदर क्या होने लगेगी, इन्फ्यूज होने लगेगी ना, वही चीज रहती है। तो इमेज बनाई गई भारत माता की, ठीक है, भारत माता की इमेज बनाई गई तो अलग अलग पेंटर्स ने, जैसे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने पहली बार इमेज बनाई। पेंटिंग देखोगे तो अभिनेन्द्रनाथ टैगोर ने ये पेंटिंग बनाई है, ठीक है, ये ध्यान रखना है, अभिनेन्द्रनाथ टैगोर ने ये एस्ट्रिक फिगर वाली पेंटिंग बनाई है और बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने पहली इमेज कंस्ट्रक्ट करी थी। फिर क्या होता है कि वो वंदे मातरम भी लिखते हैं, वंदे मातरम लिखा जाता है, ठीक है, as a hymn to the motherland by Bankim Chandra Chattopadhyay. Chatterjee भी आता है, अगर ऑप्शन में कंफ्यूज नहीं होना, एक ही चीज है, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी, ठीक। ये हो गया एक तो कि इमेज के थ्रू इन्फ्यूज करने की कोशिश करी नेशनलिज्म की फीलिंग को। दूसरा, movement to review Indian folklore. Indian folklore को रिव्यू करने के लिए क्या चलाए गए, मूवमेंट्स वगैरह चलाए। इंडियन फोकलोर में मतलब क्या जाएगा, इंडियन फोकलोर में जो हमारी जातक कथाएं हैं, ठीक है, या फिर कह सकते हैं कि इंडिया के जो कल्चरल अलग अलग स्टोरीज वगैरह हैं, वो सारी चीजें। तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या किया, पर्सनली बहुत सारी स्टोरीज ऐसी कलेक्ट करी। फिर उसके बाद में नीतिशा शास्त्री, ये 1 मार्क्स में ध्यान रखना, इन्होंने क्या किया, the folklore of southern India, तो एक वॉल्यूम 4 वॉल्यूम की एक बुक कंपाइल करी जिसमें उन्होंने क्या सदर्न इंडिया के जितने भी अलग अलग कहानी थी जो ये बताती कि देश है हमारा, ठीक है, हम सब एक ही हैं, उस तरह की कहानियों को कंपाइल करा ताकि लोग पढ़ें और देश से जुड़े, ठीक है, देश भावना से जुड़े, ये सारी चीजें हो गई। फिर अब क्या है, use of icons and symbols to unify people. Icon symbols को यूज किया जाने लगा, जैसे फ्लैग, फ्लैग का यूज किया गया ताकि क्या किया जा सके, लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग डाली जा सके। तो स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पे जैसे ये फ्लैग क्या किया गया, कंस्ट्रक्ट किया गया। अब देखो 3 नंबर में क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं, explain the
Flag which was used during the Swadeshi movement. तो तीन कलर थे उसमें, 8 लोटस का यूज किया गया ताकि वो 8 प्रोविंस को क्या कर रहे थे, एक्सप्लेन कर रहे थे। क्रिसेंट मून और सन तो हिंदू मुस्लिम को एक्सप्रेस कर रहे हैं ये, ठीक है, with a slogan Vande Mataram within it. तो ये सारी चीजें, ये फ्लैग जो था स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पे। और फिर क्या होता है बाद में एक और फ्लैग जो रहता है, तो जो स्वराज फ्लैग है, तो explain the essence of Swaraj flag. तो ये गांधी जी ने इसे मॉडिफाई करवाया था। तीन कलर मतलब क्या है, तो ये तीनों रिलीजियस कम्युनिटी को दिखाता है, saffron, white, green, Muslim, Christians या फिर अदर्स कह लीजिए, और ये हिंदूज को दिखाता है। उसी के साथ साथ में क्या है, उसमें चरखा लगाया गया है बीच में, जो सेल्फ रिलायंस को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है। तो फ्लैग पे भी क्वेश्चन आ सकता है कि explain the idea which the flags are trying to explain, Swaraj flag, Swadeshi flag और स्वराज फ्लैग। तो आइकन्स को यूज किया गया। साथ ही साथ साथ में क्या है, अब देखो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, री इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री। समझ आ रहा था कि ब्रिटिशर्स ने इंडियंस को अगर अपना गुलाम बनाया है तो उसके पीछे क्या है, उन्होंने पूरा माइंडसेट चेंज कर दिया इंडियंस का। इंडियंस को ऐसा माना जा रहा था कि वो प्रिमिटिव हैं, ओल्ड हैं, ठीक है, उन्हें कुछ नहीं पता है, बहुत पीछे रह गए, इंडिया को डेवलपमेंट की जरूरत है और वो ब्रिटिशर्स ही ला सकते हैं ये सारी चीजें। तो हमने क्या, उन्होंने क्या किया, हमारी हिस्ट्री के साथ खेला, हमारी हिस्ट्री को बहुत डार्क पीरियड बता दिया उन्होंने। और फिर जब आपको किसी के अंदर जोश लाना है तो आप उसको यही बोलोगे ना कि तुम्हारी हिस्ट्री गलत बताई गई है और वास्तविकता भी वही है। तो हमारे नेशनलिस्ट लीडर्स ने हमारी हिस्ट्री को रीइंटरप्रेट करना स्टार्ट किया, लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग को इन्फ्यूज करना स्टार्ट किया, बताया कि नहीं नहीं हमारी हिस्ट्री जो है तो वो क्या है, कॉन्फिडेंस डालने के लिए लोगों के अंदर बताया कि कितनी ग्लोरियस टाइम था और कितना ग्लोरियस डेवलपमेंट हुआ हमारी हिस्ट्री में। हमारे यहाँ जब ये लोगों को खाने पीने के लिए मसाले नहीं मिलते थे तब हमारे यहाँ से ट्रेड करके ले जाते थे ब्रिटिशर्स, ठीक है, और हमें आज गुलाम बना के बैठे हैं तो हम कमजोर नहीं है, बस हम क्या कह सकते हैं वक्त के मारे हुए कि उस समय पे सिचुएशन ऐसी थी कि इन लोगों के हाथ में पावर चढ़ गई ब्रिटिशर्स के। तो इस तरह से हिस्ट्री को रीइंटरप्रेट किया जाता था। तो these were some of the tools used to force the sense of collective belongingness, ठीक है, सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस जाने के लिए इन सारे माध्यमों का इस्तेमाल किया गया। ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अब देखो क्या है, आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में भी पूछा था ये कि क्विट इंडिया मूवमेंट, तो इसी साल मतलब जो नई बुक है उसमें आया ये, ठीक है, बॉक्स है तो उसे आप समझ लेते हैं। ये तीन मेजर मूवमेंट थे, नॉन कॉपरेशन, सिविल डिसोबीडियंस। अब एक और जो मूवमेंट है वो है क्विट इंडिया मूवमेंट 1942। तो ये लास्ट मूवमेंट था, लास्ट मेजर मूवमेंट था, मतलब बड़ा मूवमेंट कोई देश में आजादी के लिए चलाया गया होगा, ठीक है। तो call for the complete withdrawal of British from India, और इस मूवमेंट में बोल दिया कि अब या तो ब्रिटिश रहेंगे या हम रहेंगे, ठीक है। तो डू और डाई, महात्मा गांधी ने यही स्लोगन दिया था, कब, क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पे, कि या तो अब ये आर पार की लड़ाई है, क्लियर है उस तरह से। तो 14 जुलाई 1942 Congress working committee in
Wardha Gujarat, ठीक है, पास क्विट इंडिया मूवमेंट। तो वर्धा में quit India movement resolution pass होता है और उसमें महात्मा गांधी एड्रेस करते हैं, तो वहां की मीटिंग को डू और डाई स्पीच के साथ करते हैं कि बस बहुत हो गया, अब क्या, अब ब्रिटिशर्स को जाना होगा, ठीक है। This is the last call for complete withdrawal. The call almost brought the whole state machinery to a standstill. State machinery मतलब पूरे ब्रिटिशर्स की नाक में दम हो गया था क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम। बहुत सारे लीडर्स को अरेस्ट किया गया, जवाहरलाल नेहरू वगैरह। हाँ, इसका एक अगर वो भी देखो कि इसका इंपैक्ट क्या रहा, तो इसका इंपैक्ट ये रहा कि नए लीडर्स जैसे जयप्रकाश नारायण, ठीक है, राम मनोहर लोहिया, तो नए स्टूडेंट लीडर्स और ये सारे लोग भी क्या करने लगे, पार्टिसिपेट करने लगे एक्टिवली। किसमें, ये सारे लोग भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करने लगे नेशनलिस्ट मूवमेंट में। तो नेशनलिस्ट मूवमेंट को, खैर क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में आया, तो आजादी तभी नहीं मिल गई थी, और टाइम लगा, 5 साल और लग गए, लेकिन ये लास्ट मेजर मूवमेंट था। तो ये क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में अगर आपसे कुछ पूछा जाए तो आप एक बेसिक डिटेल, पॉसिबिलिटी कम है लेकिन हमने फिर भी पढ़ लिया। क्लियर है? समअप करते हैं देखो चैप्टर को जरा जल्दी से अब, ठीक। मुझे पता है लेंदी हो गया है, लेकिन हमने इन डिटेल पढ़ा है, तो जिस इंसान ने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है ना, उसको भी पूरी चीजें एक साथ अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव ये रहता है हमारा कि बोर्ड्स में तैयारी पक्की करके जाएं। और मुझे ऐसा लगता है, मैंने अधिकतर देखा है कि कुछ लोग क्या करते हैं कि हाँ ये हो गया चैप्टर, लेकिन नहीं, हर कॉर्नर जो है, ठीक है, चैप्टर का वो इंपॉर्टेंट है, उसे हमें रिलेट करना रहता है ना। तो हर कहानी को जोड़ के हमने पूरी पिक्चर हमारे सामने है, अब पूरी पिक्चर हमारे सामने है और हमने हर चीज को कवर कर लिया है। अब इसी तरह से आप रिवाइज करते रहिएगा चीजों को, बोर्ड्स के पहले भी आप इससे पढ़ सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ में क्या होता है कि ये थोड़ा सा शॉर्ट रिकैप भी मिल जाएगा आपको कि 5 दिन का गैप है ना हमारा, तो वहां पे हम क्या कर लेंगे कि डे डिवाइड कर लेंगे और हिस्ट्री के चैप्टर एक दिन में सारे खत्म कर सकते हैं, 4-5 घंटे में एक सारे चैप्टर एक साथ खत्म हो सकते हैं ना। तो उससे क्या रहेगा कि जल्दी चीजों को एक बार रिवाइज कर पाओगे आप। क्लियर है? ठीक। तो क्वेश्चन ध्यान रखना है आपको, कहां से स्टार्ट करते हैं हम कहानी। कहानी अगर स्टार्ट करें तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से, ये तो पूरा एक नंबर चार्ट बना है, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। रॉलेट एक्ट कैसे नेशनलिज्म बढ़ता है, नॉन कॉपरेशन कैसे स्टार्ट होता है। पार्टिसिपेंट्स पे आप ध्यान देना है हमें, तो ये पार्टिसिपेंट्स कौन कौन थे, टाउन्स में, कंट्री साइड में, प्लांटेशन में, ठीक है। कंट्री साइड में पीजेंट्स और ट्राइबल्स, ये 1 मार्क्स में फैक्चुअल डिटेल ध्यान रखना है, सीताराम अलूरी। क्लियर। फिर अगर देखें तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के लिए रास्ता क्या था, ये रास्ता था, ठीक। फिर रास्ते के बाद में और क्या क्या हुआ, तो उस बीच में सॉल्ट मार्च जो रहती तो वो स्टार्ट करती है, किसको, मतलब स्टार्टिंग किक लगती है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, स्टार्ट सॉल्ट मार्च के बाद में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हो गया। फिर पार्टिसिपेंट्स कौन कौन थे, तो ये कंट्री साइड में, टाउन्स में, विमेन और अपोजिट अपोजिट ग्रुप है, ठीक है। ये हो गया पार्टिसिपेशन। इसमें लिमिटेशन भी थी कुछ कुछ। फिर अगर बेसिकली लिमिटेशन पूछी जाए तो कास्ट इश्यूज पे हिंदू मुस्लिम, कास्ट इश्यूज पे अगर देखें अनटचेबल्स और अपर कास्ट, इंडिविजुअल्स में आप डॉक्टर BR Ambedkar और महात्मा गांधी के बीच की कंट्रोवर्सी, पूना पैक्ट ध्यान रखना है 1932, किस किस के बीच में साइन हुआ था वो भी पूछा जा सकता है। रिलीजियस इशू में हिंदू मुस्लिम और इंडिविजुअल पे मोहम्मद अली जिन्ना और
MR Jayakar. इतने नाम ध्यान रखना है। तो मतलब ये मसाला जो बोलते हैं ना सब्जी बनाते समय, तो ये मसाला है आपके पास, इससे आप क्या कर सकते हैं, आंसर को और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। और लास्ट में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस कैसे फोर्ज की गई है। अब इसी के साथ में होता है चैप्टर कंप्लीट। किसी प्रकार के डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। और उसी के साथ साथ में रिवाइज भी करते रहिए, ncert पढ़ते रहिए। सबसे इंपॉर्टेंट अपना ध्यान भी रखना है बोर्ड्स में, ठीक है। पढ़ाई में ऐसे भी नहीं लगना है कि आप हेल्थ पे ध्यान ना दो, अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना है। और क्लियर है। अब नेक्स्ट किसी सेशन में मिलेंगे एक और नए चैप्टर के साथ में, जिसे हम इसी तरह से रिवाइज कर लेंगे। Stay connected, keep learning, all the best for your exams. Thank you, thank you very much.